तो चलिए गाइस, कैसे हो सब? आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ एक और धुआंधार मुकाबले में जुड़े रहने के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज का जो मैच हम कवर करने वाले हैं वो है द India legends बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड। और आपको बता दूं, इंडिया लीजेंड्स के जो कप्तान है वो यहाँ पे है हमारे मास्टर ब्लास्टर Sachin Tendulkar, जो कि इंडिया लीजेंड्स की कप्तानी कर रहे हैं। वहीं पे अगर आप देखें तो वेस्ट इंडीज लीजेंड की जो कप्तानी है ना वो यहाँ पे ब्रायन लारा ही खेल कर, कर रहे हैं। तो बढ़िया दोनों ही कप्तान यहाँ पे आपको मैदान में आते हुए भी नजर आएंगे टॉस के लिए। और बात करें टॉस की तो टॉस सबसे कुछ देर बाद आपको होता हुआ यहाँ पे नजर आने वाला है। और अगर हम सबसे पहले बातचीत कर लेते हैं दोनों टीमों के प्लेइंग इलेवन के बारे में, क्या कुछ प्लेइंग इलेवन यहाँ पे हो सकती है। सबसे पहले अगर हम बात करें वेस्ट इंडीज लेजेंड की प्लेइंग इलेवन के बारे में तो आपको बता दूं वेस्ट इंडीज लेजेंड के जो कप्तान है वो यहाँ पे ब्रेन लारा है और कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा इनकी एज हो चुकी है। काफ़ी बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स हालांकि वेस्ट इंडीज़ की टीम में मौजूद है। अगर आप देखें तो वेस्ट इंडीज़ की टीम की तरफ से आपको सलामी बल्लेबाज में Kirk Edwards और Sulieman Benn नजर आएंगे, जो कि पारी की शुरुआत करेंगे। वहीं पे नंबर तीन पे आपको खेलते हुए Danza Hyatt नजर आएंगे। नंबर चार पे खेलेंगे Devendra Bishoo और नंबर पांच पे आपको वेस्ट इंडीज लेजेंड की टीम की तरफ से कप्तान ब्रायन लारा खुद खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि आज के इस मुकाबले के अंदर खेलेंगे नंबर पांच पे। वहीं पे अगर आप नंबर छह पे देखें तो नंबर छह पे आपको विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पे William Perkins नजर आएंगे, जो कि वेस्ट इंडीज लेजेंड की टीम की तरफ से खेलेंगे नंबर छह पे। वहीं पे अगर आप नंबर सात पे देखें तो नंबर सात पे आपको Narsingh Deonarine नजर आएंगे। नंबर आठ पे रहेंगे Dwayne Smith, नौ पे रहेंगे Krishmar Santokie, नंबर दस पे Dave Mohammed और नंबर ग्यारह पे खेलेंगे Daren Powell. तो ये जो है ना वेस्ट इंडीज लेजेंड की यहाँ पे प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। अब बात करते हैं भारतीय लीजेंड्स की टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में। भारतीय लीजेंड्स भाई यहाँ पे सबके सब जो है ना लीजेंड्स है। इस टीम में आपको Yusuf Pathan, Irfan Pathan, Yuvraj Singh और Yuvraj Singh के तो छह बॉल पे छह छक्के तो कोई बोल ही नहीं सकता। और साथ ही में आपको मिस्टर आईपीएल Suresh Raina भी देखने को मिलेंगे। तो अभी मैं आपको डिटेल में भारतीय लीजेंड्स टीम की प्लेइंग इलेवन बता देता हूँ, क्योंकि उसके देर कुछ ही देर बाद जो है ना यहाँ पे टॉस भी होने वाला है। और आप सभी तमाम लोगों का जो है ना बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस मुकाबले में जुड़े रहने के लिए, जो कि है इंडिया लीजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड। ये मैच नहीं है, आग का दरिया है। अब कौन जीतेगा इस मुकाबले को, क्या वेस्ट इंडीज लेजेंड की टीम जीतेगी या फिर भारतीय लीजेंड्स की टीम जीतेगी, देखना दिलचस्प रहेगा। रोहन प्लेस भाई हमारे साथ जुड़ चुके हैं, तो गाइस आप लोग भी जो है ना अपने अपने कमेंट्स नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर लिख दीजिएगा।
अगर आप देखें तो भारतीय टीम की तरफ से आपको नंबर एक पे खेलते हुए आज के इस मुकाबले के अंदर Sachin Tendulkar नजर आएंगे। जी हाँ, मास्टर ब्लास्टर Sachin Tendulkar, जिनके नाम पे काफी सारे रिकॉर्ड है, वो यहाँ पे खेलते हुए नजर आएंगे भारतीय टीम की तरफ से और कप्तानी भी करेंगे। वहीं पे अगर आप नंबर दो पे देखें तो नंबर दो पे आपको Naman Ojha नजर आएंगे। तो पारी की शुरुआत करने के लिए भारतीय लेजेंड्स की टीम की तरफ से Sachin Tendulkar और Naman Ojha आपको नजर आएंगे। वहीं पे अगर आप नंबर तीन पे देखें तो नंबर तीन पे आपको मिस्टर आईपीएल Suresh Raina, हाल ही में Suresh Raina ने पूरे फॉर्मेट से क्रिकेट संन्यास ले चुके हैं, लेकिन आज यहाँ पे आपको मिस्टर आईपीएल खेलते हुए नजर आएंगे जो कि खेलेंगे नंबर तीन पे। और Suresh Raina को हम सब जानते हैं, इन्होंने इनको ऐसे ही मिस्टर आईपीएल नहीं कहते हैं, आईपीएल में इन्होंने काफी रन बनाए हैं। हालांकि इनको पिछले सीजन आईपीएल के किसी ने खरीदा नहीं था, अनसोल्ड रह गए थे, लेकिन आज के इस मुकाबले के अंदर जितने भी Suresh Raina के फैंस हैं ना, वो यहाँ पे खुश हो जाइए, क्योंकि Suresh Raina आपको नंबर तीन पे बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे। वहीं पे अगर आप नंबर चार पे देखें तो नंबर चार पे बेताज बादशाह, जो कि छक्के लगाने में माहिर है, हम सबके चहीते बल्लेबाज Yuvraj Singh आज के इस मुकाबले के अंदर नजर आएंगे। Yuvraj Singh के तो भाई छह गेंदों पे छह छक्के हम भूल ही नहीं सकते। आपको याद होगा स्टुअर्ट ब्रॉड की गेंद पे Yuvraj Singh ने छह गेंदों में छह छक्के लगाए थे और आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर चार पे खेलते हुए Yuvraj Singh नजर आने वाले। Yuvraj Singh ऐसे गेंदबाज हैं और बल्लेबाज है कि बीच में जो है ना थोड़ी बहुत गेंदबाजी भी कर सकते हैं। और वहीं पे अगर आप नंबर पांच पे देखें तो नंबर पांच पे आपको Yusuf Pathan नजर आएंगे। जी हाँ, Yusuf Pathan कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए आईपीएल में खेलते थे और भारतीय टीम के लिए भी खेल चुके हैं Yusuf Pathan. जी हाँ, आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर पांच पे खेलते हुए आपको Yusuf Pathan नजर आने वाले हैं। आ, युवराज भाई ने सिक्स बॉल पे छह छक्के कौन सी ने बनाए थे, अब तो ये तो मैं भूल गया हूँ। प्रवीण जाधव जी जुड़े हुए हैं, मानस रंजन महांता जी जुड़े हुए कि दो हज़ार सात में लगाए थे। भाई दो हज़ार सात में तो मैं बहुत छोटा था। और वहीं पे अगर आप नंबर पांच पे देखें ना तो नंबर पांच पे आपको Yusuf Pathan नजर आएंगे और आप सब जानते हैं Yusuf Pathan को कितनी बढ़िया बल्लेबाजी करते हैं। वहीं पे देखा जाए तो Yusuf Pathan के बाद आपको Irfan Pathan नजर आएंगे। तो दो दो पठान आज के इस मुकाबले के अंदर खेलेंगे। हालांकि Irfan Pathan जो है ना आजकल Commentary बहुत अच्छी करते हैं और साथ ही में बल्लेबाजी भी करते हैं, गेंदबाजी भी करते हैं, ऑलराउंडर है, सारे चीज में एक्सपर्ट है Irfan Pathan. और नंबर छह पे खेलते हुए आपको नजर आने वाले हैं आज के इस मुकाबले के अंदर Irfan Pathan. वहीं पे अगर आप नंबर सात पे देखें तो नंबर सात पे ऑलराउंडर Stuart Binny, जी हाँ Stuart Binny भी टीम का हिस्सा है और नंबर सात पे खेलते हुए नजर आएंगे Stuart Binny. और Stuart Binny एक ऐसे खिलाड़ी है जो कि गेंदबाजी भी करते हैं और बल्लेबाजी भी करते हैं। पिछले मैच के अंदर Stuart Binny ने काफी बढ़िया खेल खेला था। और वहीं पे अगर आप नंबर आठ पे देखें तो नंबर आठ पे आपको Manpreet Gony नजर आएंगे और Manpreet Gony ने जो है ना आईपीएल के अंदर चेन्नई के लिए भी खेल चुके हैं, काफी अनुभवी बल्लेबाज हैं और ये जो है ना दाएं हाथ के गेंदबाज और बल्लेबाज है, अच्छी खासी गेंदबाजी भी करते हैं और बल्लेबाजी भी करते हैं।
आ, Yuvraj Singh कैप्टन कैसे रहेंगे भाई? ड्रीम इलेवन की टीम में आपको बताऊंगा, वो भी ग्रैंड लीग की टीम। आप सभी के सभी जो लोग हैं ना बिल्कुल सही चैनल पे आए हो। यहाँ पे आपको इस चैनल पे लाइव मैच भी दिखाया जाएगा, साथ ही में यहाँ पे आपके साथ जो है ना ड्रीम इलेवन की भी टीम शेयर की जाएगी, तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लीजिएगा। और नंबर सात पे आपको Manpreet Gony खेलते हुए नजर आएंगे। नंबर आठ पे अगर आप देखें, सॉरी नंबर नौ पे अगर आप देखें ना, तो नंबर नौ पे आपको Munaf Patel नजर आएंगे। और Munaf Patel ने जो है ना यहाँ पे अगर आप देखें तो Munaf Patel आईपीएल के अंदर मुंबई इंडियंस के लिए खेलते थे। अभी तो उन्होंने रिटायर ले लिया, लेकिन काफी बढ़िया बल्लेबाज है Munaf Patel, बड़े बड़े शॉट्स और चौके छक्के लगाने में माहिर है। और आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर नौ पे खेलते हुए आपको Munaf Patel नजर आने वाले हैं। वहीं पे अगर आप नंबर दस पे देखें तो नंबर दस पे आपको Rahul Sharma नजर आएंगे। और मैं आपको बता दूं Rahul Sharma के बारे में अगर आप लोग नहीं जानते हो तो Rahul Sharma वो गेंदबाज है जिनको जब Rahul Sharma आईपीएल में खेलते थे तो ये पुणे वॉरियर्स इंडिया के लिए खेलते थे और जो क्रिस गेल है वो आरसीबी के लिए खेलते थे। और क्रिस गेल ने जो है ना पांच गेंदों में पांच छक्के लगाए थे Rahul Sharma को, और उसी के बाद से जो है ना Rahul Sharma का करियर यहाँ पे खत्म हो गया था आईपीएल के अंदर। तो पांच गेंदों में पांच छक्के खा चुके हैं Rahul Sharma आईपीएल के अंदर, और उसी के बाद से जो है ना इनका करियर खत्म हो गया था आईपीएल के अंदर। और वहीं पे अगर आप नंबर ग्यारह पे देखें तो नंबर ग्यारह पे आपको जो है ना Pragyan Ojha आज के इस मुकाबले के अंदर नजर आएंगे। Pragyan Ojha भी जो है ना आईपीएल के अंदर खेल चुके हैं मुंबई इंडियंस के लिए। और अब बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट की और टॉस की। तो गाइस अब से कुछ ही देर बाद आपको टॉस होता हुआ नजर आएगा। आप देखना यहाँ पे दिलचस्प रहेगा, क्या यहाँ पे भारतीय टीम के मास्टर ब्लास्टर Sachin Tendulkar यहाँ पे टॉस को जीतेंगे या फिर ब्रायन लारा जो कि West Indies legend के कप्तान है वो यहाँ पे टॉस को जीतेंगे। आपको क्या लगता है गाइस, क्या यहाँ पे भारतीय लीजेंड्स की टीम टॉस को जीतेंगे या फिर West Indies Legends की टीम यहाँ पे टॉस को जीतेगी? ये तो हालांकि आने वाला वक्त ही बताएगा। और बातचीत कर लेते हैं यहाँ पे मैच के प्रेडिक्शन की। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दूं आज का जो मुकाबला है वो खेला जा रहा है क्वीन पार्क स्टेडियम में, जो कि कानपुर में मौजूद है। और अगर यहाँ पे आप पिच देखें ना तो यहाँ की पिच जो है ना आपने जितने भी मुकाबले अभी तक के देखे होंगे इस लीजेंड्स लीग में, तो वहां पे जो है ना लो स्कोरिंग मैचेस आपको देखने को मिल रहा है। और मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, पिच भी आपको दिखाता हूँ। तो ये रही है पिच जहाँ पे आज का मुकाबला खेला जाएगा और कहीं ना कहीं बारिश आने के चांसेस काफी कम है, मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले बातचीत कर लेते हैं मुकाबले के बारे में। तो गाइस देखिए आज का मुकाबला जो यहाँ पे खेला जा रहा है कानपुर में, और यहाँ पे जो वेदर है ना यहाँ पे क्लाउडी नजर आ रहा है, मतलब बारिश आने की चांसेस यहाँ पे है लेकिन काफी कम है। आपको पूरे के पूरे बीस ओवर का एक घमासान मुकाबला देखने को मिल सकता है। मेरी तो यही चॉइस है कि अगर भारतीय टीम यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करती है तो तो फिर भाई मैच में मजा आएगा, लेकिन वहीं पे अगर West Indies की टीम पहले बल्लेबाजी करने के लिए आती है तो फिर भाई मैच में मजा नहीं आएगा, क्योंकि भारतीय गेंदबाजी बहुत मजबूत है। भारतीय टीम के पास Irfan Pathan है, बाएं हाथ के तेज गेंदबाज, Stuart Binny है, Manpreet Gony है, Munaf Patel है, Rahul Sharma है, साथ ही में Pragyan Ojha भी है। और अगर आप देखें तो Yuvraj Singh और Suresh Raina भी गेंदबाजी कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर भारतीय टीम की पहले बल्लेबाजी आती है तो मैच में काफी मजा आएगा। वहीं पे अगर हम बात करें एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर की, तो पिच का जो एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है ना वो यहाँ पे है 142 का। मतलब जो कोई भी टीम इस मैदान के ऊपर पहले पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 142 रन बनाती है, और जो कोई भी टीम दूसरे पारी के अंदर यहाँ पे बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 123 रन बनाती है। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखें ना तो इस पिच के ऊपर बल्लेबाजी करना पहली पारी के अंदर काफी आसान है। और मुझे ऐसा लगता है कि अगर भारतीय टीम यहाँ पे टॉस को जीतेगी तो यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया जाएगा। और बात करें पिच के हाईएस्ट टोटल की, तो पिच का जो हाईएस्ट टोटल है ना वो यहाँ पे है 218 रनों का, जो कि श्रीलंका लीजेंड्स ने बनाई थी ऑस्ट्रेलिया लीजेंड्स के सामने। और बात करें पिच के हाईएस्ट रन चेज की, तो पिच का जो हाईएस्ट रन चेज है वो है मात्र 100 रन। अभी तक गाइस इस पिच के ऊपर जो है ना 100 रनों से ज्यादा रन चेज नहीं हुए हैं। ये बात गाइस आप ध्यान से सुन लीजिए, अभी तक जो है ना इस मैदान के ऊपर 100 रनों से ज्यादा रन चेस नहीं हुए हैं। अगर आज यहाँ पे भारतीय टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए अगर 130 140 रन भी बना लेती है ना, तो भाई 80% चांसेस रहेंगे कि इस मुकाबले को भारतीय लीजेंड्स की टीम जीतेंगी। और ओम कुमार जी का कमेंट है कि Suresh Raina 50 बनाएंगे, बिल्कुल बनाएंगे Suresh Raina, मिस्टर आईपीएल उनको ऐसे ही नहीं कहते। और मानस रंजन जी कह रहे कि टी ट्वेंटी मैच, बिल्कुल ये टी ट्वेंटी मैच है, आपको दोनों ही छोरों से 120 120 गेंदें फेंकी जाएगी। और मैं तो यही प्रार्थना कर रहा हूँ, दुआई कर रहा हूँ कि यहाँ पे जो है ना भारतीय टीम आज के इस मुकाबले के अंदर पहले बल्लेबाजी करे। अगर आज यहाँ पे भारतीय टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो फिर यहाँ पे जो है ना बड़ा मजा आएगा। और साथ ही में अगर हम देखें तो अभी तक का सबसे ज्यादा रन जो है ना लीजेंड्स लीग के अंदर यहाँ पे बनाए गए हैं तिलक रत्न दिलशान के द्वारा। अभी तक लीजेंड्स लीग के अंदर जो है ना सबसे ज्यादा रन लगाने वाले कोई बल्लेबाज हैं तो वो यहाँ पे है तिलक रत्न दिलशान। तिलक रत्न दिलशान ने जो है ना दो पारियों के अंदर एक सौ बाईस रन बनाए हैं। वहीं पे अगर हम देखें तो आपको यहाँ पे दिलशान मुनावीरा नजर आएंगे, जिन्होंने दो इनिंग्स के अंदर एक सौ उन्नीस रन बनाए हैं और दोनों ही बल्लेबाज जिन्होंने सबसे ज्यादा रन बनाए हैं वो यहाँ पे श्रीलंका के ही है। और वहीं पे अगर आप नंबर तीन पे देखें तो नंबर तीन पे आपको भारतीय टीम की तरफ से Stuart Binny नजर आएंगे, जिन्होंने बयासी रन बनाए हैं। और बात करें सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज की, तो अभी तक का सबसे ज्यादा विकेट्स यहाँ पे लिए हैं लीजेंड्स लीग के अंदर, वो मैं आपको बता दूं। तो पूरा चार्ट जो है ना मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, तो उसकी जो है ना आप बिल्कुल भी टेंशन ना लीजिएगा। और आप सभी तमाम लोगों का जो है बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस धुआंधार मुकाबले में जुड़े रहने के लिए।
और अब यहाँ पे टॉस होने वाला है काफी जल्दी। सचिन का तो बल्ला चलेगा भाई, सचिन तो मास्टर ब्लास्टर है यार, सचिन तो भाई सचिन है, Sachin Tendulkar master blaster, master blaster नहीं मास्टर ब्लास्टर है वो। आप कुछ ही समय यहाँ पे बचा है टॉस के लिए और ओम कुमार जी भी जुड़ चुके हो। गाइस मेरे को तो भारतीय टीम यहाँ पे काफी मजबूत नजर आ रही है और साथ ही में गाइस अभी यहाँ पे टॉस भी होने वाला है जहाँ पे Sachin Tendulkar और जो कि भारतीय टीम के कप्तान है और वहीं पे वेस्ट इंडीज टीम के कप्तान ब्रायन लारा यहाँ पे आपको मैदान के अंदर नजर आने वाले। क्या लगता है गाइस, क्या यहाँ पे Sachin Tendulkar टॉस को जीतेंगे या फिर ब्रायन लारा जो है टॉस को जीतेंगे? और टॉस को जीतने के बाद क्या पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया जाएगा या फिर पहले बल्लेबाजी करने का? मेरी प्रेडिक्शन तो ये है कि अगर यहाँ पे भारतीय टीम टॉस को जीतती है तो 110% वो पहले बैटिंग ही करेंगी, क्योंकि पिछला मैच जो है ना भारतीय लीजेंड्स की टीम जीती है और भारतीय लीजेंड्स ने वहां पे पहले बल्लेबाजी ही करी थी। तो आज के इस मुकाबले के अंदर भी अगर भारतीय टीम टॉस को जीतती है तो कहीं ना कहीं पहले बल्लेबाजी करेंगे। इंडिया में सबसे छोटा कौन है भाई? कोई छोटा नहीं है, कोई बड़ा नहीं है, सब एक जैसे ही है। और अगर हम बात करें भारतीय टीम की ओपनिंग जोड़ी की, तो भारतीय टीम की तरफ से आपको ओपनिंग जोड़ी के तौर पे Sachin Tendulkar यहाँ पे नजर आने वाले हैं और Sachin Tendulkar के साथ साथ जो है ना यहाँ पे Naman Ojha नजर आएंगे। तो भाई ये तो कंफर्म है कि Sachin Tendulkar और Sachin Tendulkar के साथ साथ यहाँ पे Naman Ojha जो है ना आपको पारी की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे सलामी बल्लेबाज के तौर पे। वहीं पे अगर आप नंबर तीन पे देखें तो नंबर तीन पे आपको Suresh Raina नजर आएंगे। Suresh Raina जो कि मिस्टर आईपीएल है, काफी बढ़िया बल्लेबाजी करते हैं और आईपीएल के अंदर इनको पिछले साल के अंदर किसी ने नहीं खरीदा था, लेकिन अभी जो है ये खेल रहे हैं लेजेंड्स लीग और आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर तीन पे खेलते हुए आपको Suresh Raina नजर आएंगे। और आज एक भाई का कमेंट आया था कि Suresh Raina पचास रन बनाएंगे, शायद ओम भाई का कमेंट आया था आ, या फिर मानस भाई का आया था, याद नहीं है। एक भाई ने बोला था कि Suresh Raina पचास रन बनाएंगे। मैं जो है ना आपकी ग्रैंड लीग की टीम शेयर करूंगा, तब मैं बताऊंगा कि मैं किसको कैप्टन बना रहा हूं। वहीं पे अगर आप नंबर चार पे देखें तो नंबर चार पे आपको Yuvraj Singh नजर आएंगे। Yuvraj Singh जिसके नाम में ही सिंह है भाई, वो बल्लेबाज कैसा होगा। Yuvraj Singh ने आपको याद होगा स्टुअर्ट ब्रॉड के खिलाफ छह गेंदों में छह छक्के लगाए थे और आज के इस मुकाबले के अंदर भी आपको नंबर चार पे खेलते हुए Yuvraj Singh नजर आएंगे। और Yuvraj Singh जो है ना एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि गेंदबाजी भी कर सकते हैं और साथ ही में बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। हालांकि इनका मेन काम जो है ना बल्लेबाजी करना है, लेकिन बीच में अगर किसी की पिटाई हो जाती है तो एक छठे गेंदबाज के तौर पे Yuvraj Singh आपको नजर आएंगे जो कि नंबर चार पे बल्लेबाजी करेंगे आज के इस मुकाबले के अंदर।
वहीं पे अगर आप नंबर पांच पे देखें तो नंबर पांच पे आपको Yusuf Pathan, जी हाँ Yusuf Pathan यहाँ पे खेल रहा है। और आज के इस मुकाबले के अंदर Yusuf Pathan जो है ना आपको नंबर पांच पे खेलते हुए नजर आएंगे। और Yusuf Pathan आपको याद होगा आईपीएल के अंदर ये कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए खेलते थे और काफी सारे मुकाबले जो है ना कोलकाता नाइट राइडर्स को यहाँ पे जिताया है। और आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर पांच पे खेलेंगे Yusuf Pathan. और ओम कुमार जी का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बने रहने के लिए, काफी खास हमारे मित्र हैं। वहीं पे अगर आप नंबर छह पे देखें ना तो नंबर छह पे आपको Irfan Pathan नजर आने वाले हैं। और Irfan Pathan Yusuf Pathan दोनों ही भाई भाई हैं। और Irfan Pathan जो है ना नंबर छह पे बल्लेबाजी करेंगे और साथ ही में Irfan Pathan जो है ना बल्लेबाजी भी बहुत अच्छी करते हैं और साथ ही में जो है ना गेंदबाजी भी बहुत अच्छी करते हैं Irfan Pathan, और Commentary भी बहुत अच्छी करती है। तो ऑलराउंडर है सारी चीजों में Irfan Pathan. और नंबर छह पे खेलते हुए आपको Irfan Pathan नजर आने वाले हैं। और वहीं पे अगर आप नंबर सात पे देखें तो नंबर सात पे आपको Stuart Binny नजर आएंगे। पिछले मुकाबले में जो है ना भारतीय लीजेंड्स की टीम ने एक बहुत बड़ा टोटल लगाया था और उस मैच के अंदर Stuart Binny ने बहुत ही बढ़िया बल्लेबाजी करी थी। और आज के इस मुकाबले के अंदर भी जो है ना Stuart Binny नंबर सात पे खेलेंगे और इनके बल्ले से आज भी एक बड़ी पारी की उम्मीद रहेगी। वहीं पे अगर आप नंबर आठ पे देखेंगे तो नंबर आठ पे यहाँ पे आज के इस मुकाबले के अंदर Manpreet Gony यहाँ पे नजर आने वाले हैं, जो कि आज के इस मुकाबले के अंदर खेलेंगे नंबर आठ पे Manpreet Gony. और Manpreet Gony जो है ना आईपीएल के अंदर चेन्नई के लिए खेल चुके हैं। वहीं पे अगर आप नंबर नौ पे देखें तो नंबर नौ पे आपको Munaf Patel नजर आ गए। Munaf Patel ने भी आईपीएल के अंदर मुंबई इंडियंस के लिए खेल चुके हैं, काफी बढ़िया गेंदबाज है, तेज गति की गेंद डालते हैं और शुरू के ओवर में जो है ना इनको स्विंग भी काफी बढ़िया मिलती है। वहीं पे अगर आप नंबर दस पे देखें तो नंबर दस पे आपको Rahul Sharma नजर आएंगे। और Rahul Sharma के बारे में मैं आपको बता दूं, Rahul Sharma जो है ना आईपीएल के अंदर पुणे वॉरियर्स इंडिया के लिए खेलते थे और वो टाइम पे क्रिस गेल आरसीबी के लिए खेलते थे। और एक बार जब पुणे वॉरियर्स इंडिया और आरसीबी का मैच हुआ था ना, आपको याद होगा गेल ने एक सौ पचहत्तर रन बनाए थे आईपीएल के अंदर एक मैच में, और वो अभी तक का सबसे हाईएस्ट स्कोर है आईपीएल के अंदर किसी इंडिविजुअल बैट्समैन के तौर पे। और पांच गेंदों में पांच छक्के लगाए थे क्रिस गेल ने Rahul Sharma को। और उसी के बाद से जो है ना Rahul Sharma मुझे कहीं दिखे नहीं। Rahul Sharma का एक तरीके से जो है ना करियर यहाँ पे खत्म किया था क्रिस गेल ने, जब पांच गेंदों में पांच छक्के लगाए थे। और वहीं पे नंबर छह पे आपको Pragyan Ojha नजर आएंगे। तो ये जो है ना भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन रहने वाली है आज के इस मुकाबले के अंदर। और वहीं पे अगर आप देखें तो भाई भारतीय टीम के पास भाई बल्लेबाजी में बहुत गहराई है और साथ ही में गेंदबाजी तो भाई इतने गेंदबाजी की क्या बताऊं। देखो Stuart Binny भी गेंद डालेंगे, Manpreet Gony भी गेंद डालते हैं, Munaf Patel भी गेंद डालते हैं, Rahul Sharma भी गेंद डालते हैं, Pragyan Ojha भी गेंद डालते हैं, Irfan Pathan भी गेंदबाजी करते हैं, Yuvraj Singh भी गेंदबाजी करते हैं। तो लगभग अगर आप देखें ना तो लगभग सात गेंदबाज हैं इंडिया लीजेंड्स के पास। तो भाई साहब इंडिया लीजेंड्स की टीम जो है ना बहुत मजबूत है। इस वक्त देखा जाए तो इंडिया लीजेंड्स की टीम जो है ना यहाँ पे फेवरेट चल रही है। और ओम कुमार भाई का और रंजन जी का कमेंट आया है, कह रहे हैं कि भारतीय लेजेंड्स टीम इस मुकाबले को जीतेंगी। तो गाइज आप लोग भी जो है ना अपने अपने कमेंट्स यहाँ पे चैट बॉक्स के अंदर बता दीजिए, आप लोग इस धुआंधार मुकाबले के अंदर क्या भारतीय लीजेंड्स की टीम को सपोर्ट कर रहे हो या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम को सपोर्ट कर रहे हो, क्योंकि अभी ज्यादा समय यहाँ पे बचा नहीं है टॉस होने के लिए। कुछ ही मिनट्स के अंदर अंदर जो है ना यहाँ पे आपको टॉस देखने को मिलेगा, जहाँ पे भारतीय टीम की तरफ से आपको Sachin Tendulkar टॉस के अंदर नजर आने वाले हैं और वेस्ट इंडीज लीजेंड की टीम की तरफ से आपको ब्रायन लारा यहाँ पे नजर आएंगे। और अब यहाँ पे जो है ना सिक्का उछलने वाला है, कुछ ही समय बचा हुआ है टॉस के लिए। और वहीं पे अगर हम बात करें वेस्ट इंडीज लेजेंड की टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो वेस्ट इंडीज लेजेंड की टीम की प्लेइंग इलेवन कुछ ये रहेंगे, जहां पे ब्रायन लारा कप्तान रहेंगे, नंबर एक पे खेलेंगे Kirk Edwards, नंबर दो पे खेलेंगे Sulieman Benn, नंबर तीन पे Danza Hyatt, नंबर चार पे Devendra Bishoo, पांच पे ब्रेन लारा, छह पे William Perkins, सात पे Narsingh Deonarine, आठ पे ड्वेन स्मिथ, नौ पे Krishmar Santokie, दस पे Dave Mohammed और नंबर ग्यारह पे Daren Powell. तो ये जो है ना आपको वेस्ट इंडीज लेजेंड की प्लेइंग इलेवन यहाँ पे रहने वाली है। और साथ ही में दिलदार कॉमेडी जी का भी कमेंट आया कि भाई Stuart Binny कितने रन बनाएगा। भाई अब कितने रन बनाएंगे वो तो मुझे पता नहीं है, लेकिन अच्छा खेल लेते इन्होंने पिछले मैच के अंदर। और वहीं पे गाइस अगर मैं आपको बता दूं पिच के बारे में, तो आज का मुकाबला जो है ना यहाँ पे खेला जा रहा है कानपुर के मैदान में। और बात करें पिच के बारे में, तो यहाँ पे गाइस जो कोई भी टीम पहले पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है ना वो यहाँ पे 142 रन बनाती है, और जो कोई भी टीम दूसरे पारी के अंदर यहाँ पे बल्लेबाजी करती है वो 123 रन बनाती है। अगर आप देखें ना तो इस पिच के ऊपर पहले बल्लेबाजी करना आसान है, दूसरे पारी के अंदर जो गेंद है ना थोड़ा सा रुक करके आता है और थोड़ा सा फंस करके आता है। तो मेरे ख्याल से जो कोई भी टीम यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करेगी ना वो यहाँ पे काफी ज्यादा फायदे में रहेंगी। और इतना तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं, अगर यहाँ पे भारतीय टीम की कप्तान Sachin Tendulkar यहाँ पे टॉस को जीतेंगे तो वो 110% पहले बैटिंग ही करेंगे, क्योंकि पिछला मुकाबला जो है ना भारतीय लीजेंड्स की टीम जीती है और भारतीय लीजेंड्स की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही थी और आज के इस मुकाबले के अंदर भी पहले बल्लेबाजी करके जीतेंगी। लाइव मैच देखने को मिलेगा बिल्कुल। अर्श कुमार जी कहते हुए हेलो, टॉस यहाँ पे होने वाला है। आईसीसी वर्ल्ड कप टीम आ गई क्या? बिल्कुल आ गई, आ गई मुंबई बिल्कुल आ चुकी है वर्ल्ड कप की टीम। वहां पे संजू सैमसन मौजूद नहीं है और मोहम्मद शमी को स्टैंड बाय में रखा गया है। और वहीं पे गाइस पिच की अगर हम हाईएस्ट टोटल की बात करें तो पिच का जो हाईएस्ट टोटल है वो है 218 का। मैं आपको बता दूं अभी तक जो है ना इस पिच के ऊपर 218 रनों से ज्यादा रन नहीं बने हैं।
मैं आपको बता दूं जहां पे आज का मुकाबला खेला जा रहा है ना, अभी तक इस पिच के ऊपर 218 रन से ज्यादा रन नहीं बने हैं और पिच का जो हाईएस्ट रन चेस है वो है 100 रन। अभी तक ना इस पिच के ऊपर 218 रन से ज्यादा रन बने हैं और ना ही 100 रन से ज्यादा रन चेस हुए हैं। अगर यहाँ पे भारतीय लीजेंड्स की टीम जो है ना पहले बल्लेबाजी करते हुए 130-140 रन भी बना लेती है ना, तो भी भाई भारतीय लीजेंड्स की टीम इस मुकाबले को बड़े आसानी से जीत सकती है। और टॉस भाई टॉस यहाँ पे होने वाला है। दिलदार कॉमेडी जी वेलकम बैक जी हाँ, आपका भी वेलकम बैक है। मोमोज वोमोज खिलाया जाए भाई। आज के मैच में Harbhajan Singh होंगे कि नहीं? बिल्कुल अर्श कुमार जी Harbhajan Singh यहाँ पे नहीं रहने वाले हैं। अभी जो है ना यहाँ पे स्पेशल मैचेस होने वाले हैं जो कि संडे को है, जहाँ पे आपको सौरव गांगुली कप्तानी करते हुए नजर आने वाले हैं। और उस उस ये जो सीरीज चल रही है ना, इसका नाम है रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज। और अभी जो है ना आ, अगले संडे से, मतलब आने वाले संडे में लीजेंड्स लीग चालू होने वाली है, जहां पे आपको Harbhajan Singh भी खेलते हुए नजर आएंगे, वीरेंद्र सहवाग भी खेलते हुए नजर आएंगे और साथ ही में सौरव गांगुली कप्तानी करते हुए नजर आएंगे। और वो जो मुकाबले वो खेले जाएंगे 20 तारीख से, मतलब संडे से। और हमारे साथ निशांत जी भी जुड़ चुके हैं, कह रहे हैं कि टॉस कौन जीतेगा। भाई टॉस यहाँ पे होने वाला है, कुछ ही समय यहाँ पे बचा हुआ है टॉस के लिए। और गाइज आप सभी तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, जितने भी लोग हमारे स्ट्रीम पे जुड़ चुके हैं ना गाइज, सभी के सभी एक साथ यहाँ पे मिलके स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए, सभी के सभी मिलके एक साथ मिलके जो यहाँ पे लाइक कर दीजिए। और भारतीय टीम में गाइज देखो नंबर एक पे खेलेंगे मास्टर ब्लास्टर Sachin Tendulkar, जो भी जो कि खेलेंगे नंबर एक पे। और नंबर दो पे खेलते हुए आपको Naman Ojha नजर आएंगे। तो भैया देखो पारी की शुरुआत करते हुए आपको Sachin Tendulkar और साथ ही में Naman Ojha नजर आएंगे। और वहीं पे नंबर तीन पे खेलेंगे भारतीय टीम की तरफ से Suresh Raina. Suresh Raina हमारे मिस्टर आईपीएल, जो कि आईपीएल के अंदर जो है ना चेन्नई के लिए काफी रन बनाए हैं। और आज के इस मुकाबले के अंदर भी नंबर तीन पे खेलते हुए आपको Suresh Raina नजर आएंगे। वहीं पे अगर आप नंबर चार पे देखें तो नंबर चार पे आज के इस मुकाबले के अंदर आपको Yuvraj Singh नजर आएंगे। और Yuvraj Singh को आपको याद होगा इन्होंने छह गेंदों में छह छक्के लगाए थे। छह गेंदों में छह छक्के Yuvraj Singh ने लगाए थे स्टुअर्ट ब्रॉड को। और आज के इस मुकाबले के अंदर भी नंबर चार पे बल्लेबाजी करते हुए यहाँ पे Yuvraj Singh आपको नजर आने वाले हैं। वहीं पे अगर आप नंबर पांच पे देखें तो नंबर पांच पे आपको भारतीय टीम की तरफ से Yusuf Pathan नजर आएंगे। Yusuf Pathan आईपीएल के अंदर केकेआर के लिए खेल चुके हैं। और नंबर छह पे रहेंगे Irfan Pathan. तो जो टॉप ऑर्डर है और मिडल ऑर्डर है इंडिया लेजेंड्स की टीम का काफी मजबूत है। वहीं पे नंबर सात पे खेलते हुए आपको Stuart Binny नजर आएंगे, जो कि नंबर सात पे खेलेंगे। वहीं पे नंबर आठ पे खेलते हुए Manpreet Gony नजर आएंगे। Manpreet Gony एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि आईपीएल के अंदर चेन्नई के लिए खेलते हैं, बढ़िया बल्लेबाजी करते हैं और गेंदबाजी भी करते हैं।
और नंबर नौ पे आपको तेज गेंदबाज Munaf Patel नजर आएंगे। नंबर दस पे यहाँ पे Rahul Sharma नजर आएंगे। और वापिस से मैं आपको बता दूं, आईपीएल के अंदर जब बाहर आरसीबी और पुणे वॉरियर्स इंडिया का मैच चल रहा था तो क्रिस गेल ने जो है ना पांच गेंदों में पांच छक्के लगाए थे Rahul Sharma को। और आपको याद होगा 175 रन बनाए थे क्रिस गेल ने। तो वही गेंदबाज है Rahul Sharma जो कि नंबर दस पे खेलेंगे और नंबर ग्यारह पे खेलेंगे यहाँ पे Pragyan Ojha. और बात कर लेते हैं टॉस की, तो गाइस देखो यहाँ पे जो Sachin Tendulkar है और साथ ही में ब्रायन लारा है ना, दोनों ही यहाँ पे मैदान में निकल चुके हैं टॉस के लिए। दोनों ही कप्तान यहाँ पे मैदान में आते हुए नजर आ रहे हैं और अब से कुछ ही सेकंड्स के अंदर जो है ना यहाँ पे सिक्का उछाला जाएगा। अब देखने वाली बात है कि यहाँ पे भारतीय टीम के कप्तान Sachin Tendulkar यहाँ पे टॉस को जीतते हैं या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड के कप्तान ब्रायन लारा जो है टॉस को जीतते हैं। टॉस टाइम भाई, टॉस कुछ ही सेकंड्स के अंदर होने वाला है, कुछ ही सेकंड्स के अंदर टॉस होगा। यहाँ पे दोनों ही कप्तान निकल चुके हैं मैदान के लिए, मतलब टॉस के लिए। और अभी इन दोनों के हाथ में सिक्का दिया जाएगा। मेरे ख्याल से Sachin Tendulkar के हाथ में सिक्का रहेगा और ब्रायन लारा सर जो है ना कॉल देंगे। और यहाँ पे हर्षा भोगले जो है मैदान में आ चुके हैं। और संजय भैया कब आप मोमोस वोमोस खिला रहे हो यार, मोमोस वोमोस खिलाने का इंतजाम किया जाए। और आप देखते हैं कौन सी टीम यहाँ पे टॉस को जीते। आपको क्या लगता है गाइस, कौन जीतेगा टॉस को? क्या यहाँ पे भारतीय लेजेंड्स की टीम यहाँ पे टॉस को जीतेंगी या फिर ब्रायन लारा मतलब West Indies Legends की टीम जो है टॉस को जीतेंगी? क्या लगता है गाइस आपको, कौन सी टीम जो है यहाँ पे टॉस को जीतेंगी? आप जो है ना अपनी अपनी प्रेडिक्शन यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर बता दीजिए। टॉस टाइम भाई, टॉस यहाँ पे होने वाला है, दोनों ही कप्तान मैदान में आ चुके हैं। और बात कर लेते हैं भाव की, तो यहाँ पे फेवरेट जो है India Legends की टीम चल रही है। और देखते क्या होता है। अर्श कुमार भाई का कमेंट है कि भाई West Indies legend की टीम टॉस को जीतेंगी। और गाइज आप सभी तमाम लोगों का जो है बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। सभी के सभी गाइज एक साथ मिलके जो है ना यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। सभी के सभी एक साथ मिलके स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। दोनों ही कप्तान मैदान में आते हुए नजर आ रहे हैं। सिक्का यहाँ पे उछाला जाएगा। और यहाँ पे मिर्जान बॉस का कमेंट है कि West Indies legend की टीम टॉस को जीतेगी। तो चलिए guys, master blaster Sachin Tendulkar के हाथ में सिक्का है। सर जी हमारा कद्दू कब खेलेगा? कद्दू मतलब वीरेंद्र सहवाग को कद्दू खेल रहे हो क्या? और अब देखते क्या होता है टॉस के अंदर। मेरी की प्रेडिक्शन है कि भाई India Legends की टीम टॉस को जीतेंगी और पहले बल्लेबाजी करेगी। दोनों ही कप्तान मैदान में आ चुके हैं। सिक्का यहाँ पे उछाला जाएगा, सिक्का यहाँ पे उछलने वाला है गाइस। टॉस के पहले सभी के सभी एक साथ मिलके जो है ना यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। और यहाँ पे एक अपडेट आ चुकी है कि यहाँ पे जो है ना गाइस आ, बारिश हल्की हल्की आ रही है और बारिश के चलते जो है ना आपको टॉस थोड़ा सा डिले हो सकता है। यहाँ पे हल्की हल्की बारिश आना शुरू हो चुकी है। आ, शोभा सिंह ठाकुर जी कह रहे कि भाई भारतीय टीम यहाँ पे टॉस को जीतेगी। भाई जी हाँ, भारतीय टीम ही टॉस को जीतनी चाहिए, लेकिन जितना मैं देख पा रहा हूँ ना आ, मास्टर ब्लास्टर Sachin Tendulkar यहाँ पे मैदान में आए जरूर थे टॉस के लिए, लेकिन यहाँ पे जो है ना हल्की हल्की बारिश आ रही है और मेरे ख्याल से टॉस आपको जो है ना कुछ ही समय के अंदर होता हुआ नजर आएगा। एक बार मैं कंफर्म कर लेता हूँ कि टॉस कब होगा। टॉस वैसे अभी तक के हो जाना चाहिए था, सात बजे का टॉस का समय होता है और अभी तक तो वैसे बढ़िया मौसम था, हल्की हल्की बूंदाबांदी आ रही है। मेरे ख्याल से टॉस में डिले नहीं होगा, टॉस तो आपको जो समय दिया हुआ था उसी समय पे यहाँ पे टॉस होगा। एक बार कंफर्म कर लेते हैं, मैं आपको बाद उसकी सारी जानकारी दे दूंगा, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि बारिश के चलते आपको कुछ सेकंड्स का डिले देखने को मिल सकता है। और भले ही वेस्ट इंडीज टॉस जीते, लेकिन मैच तो हमारी इंडिया टीम में जीतेंगे। बिल्कुल अर्श कुमार जी भाई पिच रिपोर्ट बताओ। बिल्कुल पिच रिपोर्ट आपको मैं बता देता हूँ। पिच रिपोर्ट कुछ ये है, आपको स्क्रीन के ऊपर दिखेगी अभी। तो गाइस देखो ये रही है पिच रिपोर्ट। आ, सबसे पहले आपको बता दूं यहाँ पे आज का जो मुकाबला है वो यहाँ पे खेला जा रहा है कानपुर के मैदान में, और जो कोई भी टीम यहाँ पे इस मैदान के ऊपर पहले पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 142 रन बनाती है, और जो कोई भी टीम यहाँ पे दूसरे पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है ना वो यहाँ पे बनाती है 123 रन। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो पहले बल्लेबाजी करना इस पिच के ऊपर आसान है, और थोड़ी बहुत जो है ना यहाँ पे बूंदाबांदी भी आ रही है, तो मतलब गेंद जो है ना गीला होगा, और अगर गेंद गीला होगा तो बल्ले पे अच्छे से आएगा। तो इतना कंफर्म है कि जो कोई भी टीम इस मैदान के ऊपर पहले बल्लेबाजी करेंगी उनको बहुत ज्यादा बेनिफिट्स होने वाले हैं। तो मेरी प्रेडिक्शन तो यही कि जो कोई भी टीम यहाँ पे टॉस को जीतेंगी वो पहले बल्लेबाजी करेंगी, और जो कोई भी टीम यहाँ पे गाइस पहले बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करते हुए 142 रन बनाती है, और जो कोई भी टीम दूसरे पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है ना वो यहाँ पे 123 रन बनाती है। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो इस पिच के ऊपर पहले बल्लेबाजी करना काफी आसान है और गेंद भी जो है ना गीला होगा। और वहीं पे अगर आप देखें तो वहां पे आपको हाईएस्ट टोटल की बात करें तो पिच का जो हाईएस्ट टोटल है ना वो यहाँ पे 218 रनों का है। मैं आपको बता दूं अभी तक इस मैदान के ऊपर जो है ना 218 रनों से ज्यादा रन नहीं बने हैं। पिच का अभी तक का रिकॉर्ड है कि इस पिच के ऊपर जो है ना अभी तक दो 18 रनों से ज्यादा रन नहीं बने हैं। और साथ ही में बात करें पिच के हाईएस्ट रन चेस की, तो पिच का जो हाईएस्ट रन चेस है वो यहाँ पे 100 रनों का है। अभी तक गाइस इस मैदान के ऊपर जो है ना 100 रनों से ज्यादा रन चेस नहीं हुए हैं। अगर यहाँ पे भारतीय लीजेंड्स की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए 130 140 रन भी बना लेती है तो भाई वेस्ट इंडीज लीजेंड के लिए वो बहुत ज्यादा रन हो जाएंगे। और अब बातचीत करते हैं दोनों टीमों की प्लेइंग 11 के बारे में और टॉस की बात कर लेते हैं कि टॉस की क्या अपडेट आई है अभी तक। यहाँ पे हालांकि टॉस हो जाना चाहिए था लेकिन थोड़ा सा डिले हो चुका है टॉस। भाई टॉस भाई टॉस थोड़ा सा डिले हो चुका है। और भाई ICC men's T twenty world cup India की पूरी टीम बता दो प्लीज। भाई पूरी टीम तो मैं आपको अभी बता नहीं पाऊंगा क्योंकि अभी मैं ये वाला मैच कवर कर रहा हूं। और गाइस आपको क्या लगता है क्या यहाँ पे भारतीय लीजेंड्स की टीम इस मुकाबले को जीतेगी या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड की टीम? और वहीं पे अगर आप भारतीय लीजेंड्स टीम की प्लेइंग 11 देखें तो कुछ ये रहेंगी, जहां पे आपको भारतीय लीजेंड्स की टीम की तरफ से नंबर 1 पे मास्टर ब्लास्टर Sachin Tendulkar यहाँ पे नजर आएंगे, जो कि खेलेंगे नंबर 1 पे, और नंबर 2 पे खेलेंगे Naman Ojha. तो पारी की शुरुआत करने के लिए Sachin Tendulkar और Sachin Tendulkar के साथ साथ यहाँ पे Naman Ojha नजर आएंगे। और इसी के साथ यहाँ पे अगर आप देखें ना तो दोनों ही कप्तान यहाँ पे मैदान में आज जरूर झुके हैं टॉस के लिए, लेकिन कुछ टेक्निकल इशू की वजह से जो है ना टॉस को कुछ सेकंड्स का डिले कर दिया गया है, लेकिन आपको काफी जल्दी जो है ना टॉस की अपडेट यहाँ पे मिल जाएगी हमारे इस चैनल के अंदर। और गाइस जितने भी लोग हमारे स्ट्रीम को देख रहे हैं सभी से रिक्वेस्ट है, सभी के सभी गाइस एक साथ मिलके यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए, क्योंकि भारतीय लीजेंड्स बनाम West Indies Legends का ये मुकाबला आपको शुरू होता हुआ नजर आएगा, जहां पे भारतीय टीम की कप्तानी करेंगे Sachin Tendulkar और वहीं पे वेस्ट इंडीज लीजेंड की कप्तानी करते हुए आपको ब्रायन लारा नजर आने वाले। दोनों ही कप्तान यहाँ पे मैदान में आ चुके थे टॉस के लिए। आयुष सर रिप्लाई तो आपको बोल तो रहा हूं यार, मोमोस वोमोस खिलाओ। टॉस कब तक होगा? आ, संदीप जी टॉस वैसे जो है ना अभी तक हो जाना चाहिए था, लेकिन जितना मैं देख पा रहा हूं यहाँ पे जो है ना टॉस थोड़ा सा डिले हो चुका है। लगभग आपको सात बज के पांच मिनट को यहाँ पे टॉस होगा या फिर सात बज के दस मिनट को होगा। जय हिंद जय भारत। बिल्कुल प्रदीप भाई, मुकाबला तो भारत ही जीतेंगी। और अभी हाल ही में भारत और ऑस्ट्रेलिया की सीरीज भी होने वाली है। और जितने भी लोग इस हमारी स्ट्रीम पे जुड़ चुके हैं ना, सभी के सभी एक साथ मिलके यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। भारतीय लीजेंड्स बनाम और West Indies Legends का मुकाबला है। एक बार जब तक के टॉस हो जाए मैं आपको दोनों टीमों की प्लेइंग 11 दिखा देता हूं। तो वहीं पे अगर आप देखें तो गाइस आपको भारतीय टीम की तरफ से नंबर 1 पे बल्लेबाजी करते हुए आज के इस मुकाबले के अंदर Sachin Tendulkar नजर आएंगे, जो कि भारतीय टीम की तरफ से नंबर 1 पे खेलेंगे। और भाई बारिश बहुत आ चुकी है, भाई उतनी भी बारिश नहीं आई है कि मुकाबला नहीं होगा, थोड़ा सा डिले हो सकता है लेकिन मुकाबला होगा। सर हमारी केवी कब आएगी? क्या कह रहे हो विक्रम भाई, मैं बिल्कुल नहीं समझाऊं।
और वहीं पे अगर आप देखें तो गाइस भारतीय टीम की तरफ से आपको नंबर एक पे खेलते हुए आज के इस मुकाबले के अंदर Sachin Tendulkar नजर आएंगे, जो कि खेलेंगे नंबर एक पे। वहीं पे अगर आप नंबर दो पे देखें तो नंबर दो पे खेलते हुए आपको Naman Ojha नजर आएंगे। तो भारतीय टीम की तरफ से पारी की शुरुआत करते हुए Sachin Tendulkar और Sachin Tendulkar के साथ यहाँ पे आपको Naman Ojha नजर आने वाले हैं। वहीं पे अगर आप नंबर तीन पे देखें तो नंबर तीन पे भारतीय लीजेंड्स टीम की तरफ से आपको Suresh Raina खेलते हुए नजर आएंगे। Suresh Raina एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि भाई आईपीएल के आईपीएल के अंदर इन्होंने काफी रन बनाए हैं और बड़े-बड़े चौके और छक्के लगाने में माहिर हैं Suresh Raina. और आज के इस मुकाबले के अंदर आपको भारतीय लीजेंड्स की टीम की तरफ से Suresh Raina आपको नजर आने वाले हैं। वर्ल्ड भाई वर्ल्ड इंडिया का वर्ल्ड कप शुरू कब होगा? भाई देखो वर्ल्ड कप शुरू अभी कुछ दिनों बाद से शुरू होगा। पहले भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच मुकाबले खेले जाएंगे जो कि बीस तारीख से होंगे। और उसके बाद जो है ना यहाँ पे भारत और पाकिस्तान को जो मैच है वर्ल्ड कप के अंदर वो यहाँ पे अट्ठाईस अक्टूबर को खेला जाएगा। भारत और पाकिस्तान का जो मैच है वर्ल्ड कप के अंदर वो अट्ठाईस अक्टूबर को खेला जाएगा। और गाइस वहीं पे अगर आप नंबर चार पे देखें तो नंबर चार पे खेलते हुए आपको Yuvraj Singh नजर आने वाले। Yuvraj Singh आपको याद होगा इन्होंने स्टुअर्ट ब्रॉड को छह गेंदों में छह छक्के लगाए थे और आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर चार पे खेलते हुए आपको Yuvraj Singh नजर आने वाले हैं। आप देखते हैं Yuvraj Singh जो है ना आज के इस मुकाबले के अंदर कितने रन बनाते हैं। नंबर चार पे खेलेंगे यहाँ पे Yuvraj Singh. वहीं पे नंबर पांच पे देखा जाए तो नंबर पांच पे आपको Yusuf Pathan खेलते हुए नजर आएंगे। Yusuf Pathan भी एक ऐसे खिलाड़ी है जो कि बड़े बड़े शॉट्स और बड़े बड़े चौके और छक्के लगाने में माहिर है, बहुत बड़े हिटर है भाई ये। अगर इनके पाले में गेंद आ जाती है तो फिर गेंद चले जाओ भैया चौके और छक्के के लिए जाती है। वहीं पे अगर आप नंबर छह पे देखें तो नंबर छह पे आपको Yusuf Pathan के भाई Irfan Pathan नजर आने वाले जो कि नंबर छह पे खेलेंगे। और Irfan Pathan एक ऐसे खिलाड़ी है जो कि गेंदबाजी भी करते हैं और बल्लेबाजी भी करते हैं। आपको ऑलराउंडर के तौर पे Irfan Pathan नजर आने वाले हैं जो कि आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर छह पे खेलेंगे। वहीं पे अगर आप नंबर सात पे देखें तो नंबर सात पे खेलते हुए आपको Stuart Binny नजर आएंगे। पिछले मुकाबले के अंदर जो है ना Stuart Binny ने बहुत ही अच्छी बल्लेबाजी करी थी और आज के इस मुकाबले के अंदर भी Stuart Binny से एक बड़ी पारी की उम्मीद रहेगी जो कि खेलेंगे नंबर सात पे। और नंबर आठ पे अगर आप देखें तो नंबर आठ पे खेलते हुए Manpreet Gony नजर आने वाले। Manpreet Gony आपको याद होगा ये जो है चेन्नई के लिए खेल चुके हैं आईपीएल के अंदर।
और अब देखते हैं क्या कुछ यहाँ पे होता है, कौन सी टीम मुकाबले को जीतती। वहीं पे अगर आप नंबर आठ पे देखें तो नंबर आठ पे खेलते हुए आज के इस मुकाबले के अंदर Munaf Patel नजर आएंगे। और Munaf Patel एक ऐसे गेंदबाज है जो कि काफी बढ़िया तेज गति की गेंद डालते हैं और शुरू के ओवर में जो है ना Munaf Patel की गेंद यहाँ पे टर्न भी होती है। नंबर नौ पे देखें तो नंबर नौ पे आपको सॉरी नंबर नौ पे Munaf Patel खेलेंगे और नंबर दस पे खेलते हुए यहाँ पे आपको नजर आएंगे Rahul Sharma. Rahul Sharma जो है ना आईपीएल के अंदर पुणे वॉरियर्स इंडिया के लिए खेलते हैं, मतलब खेलते थे। और क्रिस गेल ने जो है ना आईपीएल के अंदर इनको छह गेंदों में छह छक्के भी पांच गेंदों में पांच छक्के लगाए थे क्रिस गेल ने Rahul Sharma को। और नंबर ग्यारह पे देखें तो नंबर ग्यारह पे आपको Pragyan Ojha नजर आने वाले हैं। तो ये जो है ना भारतीय लेजेंड्स टीम की प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। भाई टॉस भाई टॉस यहाँ पे कुछ देर के अंदर आपको देखने को मिलेगा। हालांकि जो है ना अभी तक यहाँ पे टॉस हो जाना चाहिए था, लेकिन कुछ टेक्निकल इश्यूज के चलते जो है ना टॉस को यहाँ पे थोड़ी देर के लिए रोक दिया गया है। शायद हल्की हल्की बारिश आ रही है, उसी के चलते टॉस थोड़ा सा डिले हो चुका है, लेकिन कुछ ही टाइम के अंदर आपको टॉस भी जल्दी ही देखने को मिलेगा। आपको क्या लगता है इस भारतीय टीम जीतेंगी या फिर वेस्ट इंडीज की टीम जीतेगी? और मैं आपको कुछ एक चीज और बता दूं, अगर आप देखें ना तो भारतीय टीम की बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों ही मजबूत हैं, क्योंकि अगर आप देखें तो Rahul Sharma स्पिनर हैं, Pragyan Ojha भी स्पिनर है, ये दो स्पिनर हैं, और Munaf Patel, Manpreet Gony, Stuart Binny और Irfan Pathan, ये जो चार प्लेयरों के मैंने नाम लिया हो ना, ये ऐसे गेंदबाज है जो कि तेज गति की गेंद डालते हैं। और Irfan Pathan तो ऐसे खिलाड़ी हैं और साथ ही में Stuart Binny ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि गेंदबाजी भी करते हैं और बल्लेबाजी भी करते हैं। वहीं पे अगर आप देखें अगर किसी एक हाथ गेंदबाज की पिटाई भी हो जाती है तो Yuvraj Singh भी वहां पे गेंदबाजी कर सकते हैं। तो भाई जो गेंदबाजी है ना भारतीय लेजेंड्स टीम की, वो बहुत ही अच्छी है, बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी क्रम मौजूद है भारतीय लेजेंड्स टीम के पास। आप देखते हैं क्या होता है। और गाइस मैं आपको एक चीज बता दूं, रॉबिन उथप्पा ने जो है ना रिटायरमेंट ले चुके हैं। रॉबिन उथप्पा ने पूरे फॉर्मेट से रिटायरमेंट ले चुके हैं। चेन्नई के लिए भी इस साल आपको रॉबिन उथप्पा खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। अर्श कुमार जी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं और टॉस का यहाँ पे इंतजार कर रहे हैं। मैं भी यहाँ पे टॉस का ही इंतजार कर रहा हूँ, लेकिन टॉस जो है ना यहाँ पे डिले हो चुका है क्योंकि हल्की हल्की जो है ना बूंदाबांदी आ रही है। दिलदार कॉमेडी जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, I am your नीलू जुड़े हुए हैं हमारे साथ। तो आप सभी तमाम लोगों का जो है बहुत बहुत शुक्रिया। गाइस सभी के सभी एक साथ मिलके जो है ना यहाँ पे स्ट्रीम को जो है लाइक कर दीजिए। जितने भी लोग हमारी स्ट्रीम को देख रहे हैं, लगभग अगर हम देखें तो तीन सौ से ज्यादा लोग हमारी स्ट्रीम पे जुड़े हुए हैं। सभी के सभी गाइस एक साथ मिलके जो है ना यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। भारतीय लेजेंड्स बनाम West Indies Legends का ये मुकाबला यहाँ पे अभी तक का शुरू हो जाना चाहिए था, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ टेक्निकल इश्यूज के चलते जो है ना मुकाबले को थोड़ा सा डिले कर दिया गया है। और साथ ही मैं पिच के बारे में आपको बता देता हूँ क्या कुछ यहाँ पे पिच कहती है। और गाइस सबसे पहले बात करें तो वेदर कंडीशंस की, क्योंकि हल्की हल्की बूंदाबांदी आ रही है। अगर आप यहाँ पे वेदर कंडीशंस देखें ना तो टेम्परेचर जो है ना उनतीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर है। और मौसम की बात करें तो मौसम जो है ना क्लाउडी का है, मतलब बारिश आने के चांसेस यहाँ पे जताए गए थे। और बारिश यहाँ पे जो है ना हालांकि उतनी तेजी से नहीं आ रही है, धीमे धीमे बारिश आ रही है और उसी के चलते जो है टॉस को डिले कर दिया गया। और अब बात कर लेते हैं कानपुर की पिच कैसी है, क्या यहाँ पे बल्लेबाजी करना आसान है या फिर पहले गेंदबाजी करना आसान है। अगर आप कानपुर की पिच देखें तो जो कोई भी टीम इस मैदान के ऊपर पहले पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 142 रन बनाती है, और जो कोई भी टीम दूसरे पारी के अंदर यहाँ पे बल्लेबाजी करती है वो 123 रन बनाती है। अगर आप इस आंकड़ों को देखें ना तो पहले बल्लेबाजी करना बहुत आसान है इस पिच के ऊपर। और कहीं ना कहीं अगर यहाँ पे भारतीय लीजेंड्स की टीम टॉस को जीतेंगी तो वो 110% पहले बल्लेबाजी करेंगी, इतना तो कंफर्म है। अगर यहाँ पे भारतीय लीजेंड्स की टीम टॉस को जीतेंगी तो वो पहले बल्लेबाजी करेंगी। वहीं पे अगर आप देखें तो जो कोई भी टीम दूसरे पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो 123 रन बनाती है। मैंने अभी अभी कहा था कि पहले पारी के अंदर बल्लेबाजी करना आसान होता है। और साथ ही में बात करें पिच के हाईएस्ट टोटल की, तो पिच का जो हाईएस्ट टोटल है वो यहाँ पे 218 रनों का है। मैं आपको बता दूं अभी तक जो है ना इस पिच के ऊपर 218 रनों से ज्यादा रन नहीं बने हैं। अगर यहाँ पे आज पहले बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम जो है ना 218 रनों से ज्यादा रन बना लेती है तो एक नया रिकॉर्ड बन जाएगा इस पिच के ऊपर। और साथ ही में बात करें पिच के हाईएस्ट चेस की, तो इस पिच का जो हाईएस्ट रन चेस है ना वो यहाँ पे है 100 रनों का। अभी तक इस मैदान के ऊपर जो है ना 100 रनों से ज्यादा रन भी चेस नहीं हुए हैं। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो इस मैदान के ऊपर पहले बल्लेबाजी करना बहुत आसान रहने वाला है। और अब देखते हैं क्या कुछ यहाँ पे होता है, कौन से टीम इस मुकाबले को जीती है। और हमारे साथ आप सभी तमाम लोगों का जो है बहुत बहुत शुक्रिया जुड़े रहने के लिए। सभी के सभी गाइस एक साथ यहाँ पे मिलकर स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। भारतीय लीजेंड्स बनाम West Indies Legends के बीच ये मुकाबला है और मुकाबला जो है ना आपसे कुछ ही देर बाद आपको शुरू होता हुआ नजर आएगा। तो सभी के सभी एक साथ मिलकर यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। और वहीं पे बातचीत करें अगर हम West Indies Legends की प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो West Indies legend के जो कप्तान है वो यहाँ पे है ब्रायन लारा।
और West Indies Legends की टीम की तरफ से आपको नंबर एक पे खेलते हुए Kirk Edwards नजर आएंगे, जो कि नंबर एक पे खेलेंगे। नंबर दो पे खेलेंगे Sulieman Benn, नंबर तीन पे खेलेंगे Danza Hyatt, नंबर चार पे खेलेंगे Devendra Bishoo, नंबर पांच पे खेलेंगे ब्रायन लारा जो कि टीम के कप्तान भी है। नंबर छह पे खेलेंगे William Perkins, सात पे खेलेंगे यहाँ पे Narsingh Deonarine, आठ पे खेलेंगे Dwayne Smith, नौ पे खेलेंगे Krishmar Santokie, दस पे खेलेंगे Dave Mohammed और नंबर ग्यारह पे खेलेंगे Daren Powell. तो ये जो है ना West Indies Legends की यहाँ पे प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। और एमडी इम्तियाज जी का कमेंट है कि टॉस हो गया क्या? बिल्कुल नहीं हुआ है टॉस, टॉस यहाँ पे नहीं हुआ है, बिल्कुल आप टेंशन ना लीजिए इम्तियाज जी। जैसे ही यहाँ पे टॉस होगा तो सबसे पहले इसी चैनल पे मैं आपको बताऊंगा कि टॉस कौन सी टीम जीती है। और अभी तक हालांकि टॉस यहाँ पे हो जाना चाहिए था, लेकिन कहीं ना कहीं जो है ना टॉस यहाँ पे डिले होता हुआ नजर आ रहा है। और वहीं पे अगर हम भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करें तो ये रही भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन। आ, किस चैनल में दिखाएगा भाई ये मैच जो है ना आपको आ, हमारे चैनल पे देखने को मिलेगा लाइव हिंदी Commentary के साथ। और रोज और साथ ही में अरमान खान जी का कमेंट है कि भाई मैच क्या, मैच कौन जीतेगा? अरमान भाई देखो मैच जो है ना मुझे ऐसा लगता है कि भारतीय टीम जीतेगी। और चलेगा यहाँ पे टॉस की अपडेट आ चुकी है कि टॉस जो है ना अभी बारिश जो पहले आ रही थी बारिश यहाँ पे रुक चुकी है और अब जो है ना कुछ ही देर के अंदर आपको Sachin Tendulkar जो कि टीम के कप्तान है और साथ ही में ब्रायन लारा, ये दोनों ही जो कप्तान है ना आपको मैदान में आते हुए नजर आएंगे। और अब जो है ना यहाँ पे सिक्का उछलते हुए नजर आने वाला है। आप देखना यहाँ पे दिलचस्प रहेगा, क्या भारतीय लीजेंड्स की टीम यहाँ पे टॉस को जीतती है या फिर West Indies Legends की टीम यहाँ पे टॉस को जीतती है। और यहाँ पे टॉस को जीतने के बाद क्या पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया जाता है या फिर पहले गेंदबाजी करने का। और ओके टर्न टॉस हो गया भाई कि नहीं बता दीजिए। बारिश आ रही है, बिल्कुल विकास यादव जी बारिश यहाँ पे उतनी नहीं आ रही है, पहले बहुत तेजी से आ रही थी, अभी बारिश बहुत कम हो चुकी है। और मेरे ख्याल से आपको टॉस जो है ना लगभग साढ़े सात भी नहीं, कुछ ही सेकंड्स के अंदर या फिर कुछ ही मिनटों के अंदर आपको टॉस होता हुआ नजर आएगा। Sachin Tendulkar जो कि भारतीय लीजेंड्स के कप्तान है वो यहाँ पे मैदान में आ चुके हैं और साथ ही में ब्रायन लारा के साथ बातचीत करते हुए नजर आ रहे हैं। और कुछ ही पलों के अंदर यहाँ पे सिक्का यहाँ पे उछलेगा। और इतना तो कंफर्म है कि यहाँ पे अगर भारतीय लीजेंड्स की टीम टॉस को जीतती है तो पहले बल्लेबाजी ही करेंगी। अब देखना यहाँ पे दिलचस्प रहेगा क्या कुछ होता है टॉस के अंदर। गाइस आपको क्या लगता है कौन सी टीम जो है ना टॉस को यहाँ पे जीतेगी? क्या भारतीय लीजेंड्स की टीम यहाँ पे टॉस को जीतेंगी या फिर West Indies Legends की टीम टॉस को जीतेंगी? और वहीं पे अगर आप बात करें तो गाइस भारतीय लीजेंड्स की टीम बहुत मजबूत है। पिच रिपोर्ट कैसा होगा, पिच रिपोर्ट के बारे में भी आपको बता देता हूं। अगर गाइस मैं आपको पिच रिपोर्ट बताऊं तो आज का मुकाबला जो है ना यहाँ पे खेला जा रहा है कानपुर के मैदान पे।
और अभी जो है ना हल्की हल्की बारिश आई है मैदान में, तो पिच भी जो है ना थोड़ी सी गीले हो चुकी है। और जो कोई भी टीम इस मैदान के ऊपर पहले बल्लेबाजी करेंगी उनको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो मेरी प्रेडिक्शन यही है कि जो कोई भी टीम यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करेगी वो यहाँ पे मुकाबले को जीतेंगी, क्योंकि पहले पारी के अंदर जो है ना गेंद बल्ले पे ठीक से आएगा, दूसरे पारी के अंदर गेंद और भी ज़्यादा गीला हो जाएगा और गेंदबाजों को जो है ना दिक्कत होने वाली है। तो जो कोई भी टीम यहाँ पे टॉस को जीतेंगी वो पहले बल्लेबाजी करेंगी। और इंडिया टॉस जीतेगा दिलदार कॉमेडी जी। देखते हैं जी दिलदार जी क्या होता है। सर बॉलिंग की है या बॉल बैटिंग की है? भाई पीछे मैंने आपको बताया हो कि गेंद मतलब मैदान जो है ना गीला है, तो कहीं ना कहीं बल्लेबाजों को बहुत मदद मिलेगी, क्योंकि जब गेंद गीला होता है ना तो बल्ले पे बहुत अच्छे से आता है और आपको कहीं ना कहीं एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता है। और साथ ही में आज का मुकाबला जो है वो खेला जा रहा है कानपुर के मैदान में। और साथ ही में अगर आप देखें तो गाइज अभी तक जो है ना आ, पिच का जो हाईएस्ट रन चेस है, मतलब देखा जाए तो जो कोई भी टीम इस मैदान के ऊपर 140 रनों से ज्यादा रन बनाई है वो मुकाबले को जीत चुकी है। 140 रन अभी तक जिस भी की टीम ने भी पहले बल्लेबाजी करते हुए बनाई है वो मुकाबले को जीती है। और पिच का जो हाईएस्ट रन चेस है वो है मात्र 100 रन। अभी तक इस मैदान के ऊपर जो है ना 100 रनों से भी ज्यादा रन चेस नहीं हुए हैं। तो वही वही मैं कह रहा हूँ लगातार कि अगर भारतीय टीम यहाँ पे टॉस को जीतती है और पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लेती है तो समझ जाओ कि भाई भारतीय लेजेंड्स की टीम जीत चुकी है। और अब देखते हैं यहाँ पे टॉस की क्या कुछ अपडेट्स आई है। और गाइस आप सभी तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, जितने भी लोग हमारे स्ट्रीम पे जुड़ चुके हैं ना, सभी के सभी एक साथ मिलकर यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। आप सभी तमाम लोगों का और सभी तमाम दर्शकों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस धुआंधार मुकाबले में जुड़े रहने के लिए, जो कि है भारतीय लेजेंड्स बनाम West Indies Legends. और जय हिंद जय भारत। बिल्कुल दिलदार कॉमेडी जी। और लगभग देखा जाए तो 250 लोग हमारी स्ट्रीम पे बन चुके हैं। तो गाइस सभी के सभी जो है ना एक साथ मिलके यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। आप सभी तमाम लोगों का जो है बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस धुआंधार मुकाबले में जुड़े रहने के लिए। सभी के सभी गाइस, सभी के सभी अगर आप देखें तो 300 लोग हमारे स्ट्रीम को पे जुड़ चुके हैं। सभी के सभी एक साथ मिलके जो है ना यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को यहाँ पे दबा दीजिए। Okay, oh my god, oh my god, यहाँ पे गाइस एक बड़ी अपडेट निकल के आ चुकी है। यहाँ पे बड़ी अपडेट आ चुकी है। यहाँ पे जो गाइस मैच है ना, ओ my God, ये मैं खबर आपको बताऊं या ना बताऊं ये मैं सोच रहा हूं बहुत ज्यादा, क्योंकि भाई यहाँ पे ये एक बहुत ही खराब चीज निकल के आई है।
मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ खराब चीज है और शायद अगर आप भी वो सुनोगे तो भाई आप भी बोलोगे ओ नो, ये क्या हो गया। यहाँ पे जो मैच है उसको जो है ना अबॉन्डेड घोषित किया गया है। एक बार मैं इसको रीचेक कर लेता हूँ कि भाई ये अपडेट है सही है या फिर गलत है, क्योंकि जितना मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ यहाँ पे मैच को जो है ना कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि अबॉन्डेड किया गया है, मतलब मैच को रद्द किया गया है। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, उसके बाद ही मैं आपको बताऊंगा क्या यहाँ पे वाकई में मैच को रद्द किया गया है। अभी तक के यहाँ पे रद्द तो नहीं किया गया है। ओके तो गाइस चलिए मेरी अपडेट सही हो चुकी है, मेरी अपडेट्स यहाँ पे सच हो चुकी है और रीचेक मैं कर रहा हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि मैच को यहाँ पे अपॉइंटेड किया जा सकता है। और गाइस अगर आप देखें तो भारतीय लीजेंड्स टीम की प्लेइंग इलेवन आज के इस मुकाबले के अंदर कुछ इस प्रकार से रहेंगी, जहाँ पे नंबर एक पे खेलते हुए आज के इस मुकाबले के अंदर आपको Sachin Tendulkar यहाँ पे नजर आएंगे, जो कि भारतीय टीम की तरफ से नंबर एक पे खेलेंगे Sachin Tendulkar. वहीं पे अगर आप नंबर दो पे देखें तो नंबर दो पे आपको Naman Ojha नजर आएंगे। तो भारतीय टीम की जो है ना यहाँ पे अगर आप देखें तो जो सलामी बल्लेबाज की जोड़ी है ना वो बहुत ही घातक है। अगर आप देखें तो नंबर एक पे खेलेंगे यहाँ पे Sachin Tendulkar और वहीं पे खेलेंगे नंबर दो पे Naman Ojha. जो बल्लेबाजी क्रम है, जो सलामी बल्लेबाजों का क्रम है ना भारतीय टीम का, वो बेहद मजबूत है। वहीं पे अगर आप नंबर तीन पे देखें तो नंबर तीन पे खेलते हुए आज के इस मुकाबले के अंदर आपको Suresh Raina नजर आएंगे। Suresh Raina जो कि यहाँ पे मिस्टर आईपीएल है, Suresh Raina ने आईपीएल के अंदर बहुत ही बढ़िया बल्लेबाजी करी है और आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर तीन पे खेलते हुए आपको Suresh Raina नजर आने वाले हैं। तो नंबर तीन पे खेलेंगे आज के इस मुकाबले के अंदर Suresh Raina, जो कि आज के इस मुकाबले के अंदर खेलते हुए आपको नजर आएंगे नंबर तीन पे। वहीं पे अगर आप नंबर चार पे देखें तो नंबर चार पे खेलते हुए आपको आज के इस मुकाबले के अंदर Yuvraj Singh खेलेंगे। और आपको पता होगा कि गाइस यहाँ पे Yuvraj Singh ने जो है ना स्टुअर्ट ब्रॉड को छह गेंदों में छह छक्के लगाए थे। और आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर चार पे खेलते हुए आपको Suresh Raina सॉरी Yuvraj Singh नजर आने वाले हैं। टॉस कौन जीता भाई? टॉस यहाँ पे हुआ नहीं अभी तक के। और अरमान खान जी कह रहे कि भाई भारत जीतेगा इस मुकाबले को। भाई अब देखो सात मिनट तक के जो है ना मैं यहाँ पे वेट करता हूँ। अभी जो है ना एक अपडेट आई है कि मुकाबले को यहाँ पे रद्द किया गया है और अब ये अपडेट है कितनी सही है कितनी गलत है ये तो पता चलेगा। और वहीं पे अगर आप नंबर पांच पे देखें तो नंबर पांच पे आज के इस मुकाबले के अंदर खेलते हुए आपको Yusuf Pathan नजर आने वाले हैं, जो कि आपको नंबर पांच पे खेलते हुए नजर आएंगे Yusuf Pathan. अब यहाँ पे आज के इस मुकाबले के अंदर Yusuf Pathan कितने रन बना पाते हैं ना ये देखना दिलचस्प रहेगा, क्योंकि नंबर चार पे तो Yuvraj Singh खेलेंगे और Yuvraj Singh तो भाई बहुत ही धाकड़ बल्लेबाज है। और नंबर पांच पे यहाँ पे खेलते हुए आज के इस मुकाबले के अंदर आपको Yusuf Pathan नजर आएंगे। वहीं पे अगर आप नंबर छह पे देखें तो नंबर छह पे खेलते हुए Irfan Pathan यहाँ पे नजर आएंगे। और Irfan Pathan एक ऐसे खिलाड़ी है जो कि गेंदबाजी भी कर सकते हैं, बल्लेबाजी भी कर सकते हैं और साथ ही में Commentary भी कर सकते हैं। तो नंबर छह पे खेलेंगे आज के इस मुकाबले के अंदर Irfan Pathan. वहीं पे अगर आप नंबर सात पे देखें ना तो नंबर सात पे खेलते हुए आपको Stuart Binny नजर आएंगे। और Stuart Binny भी एक ऐसे खिलाड़ी है जो कि गेंदबाजी भी करते हैं और यहाँ पे बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। Stuart Binny जो कि आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर सात पे खेलेंगे। और सॉरी नंबर जी हाँ नंबर सात पे खेलेंगे Stuart Binny. अगर आप नंबर आठ पे देखा जाए तो नंबर आठ पे खेलते हुए आपको Manpreet Gony नजर आएंगे। और Manpreet Gony भी चेन्नई के लिए खेल चुके हैं, बड़े बड़े शॉट्स और चौके छक्के लगाने में माहिर है Manpreet Gony, जो कि आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर आठ पे खेलेंगे। और वहीं पे नंबर नौ पे देखा जाए तो नंबर नंबर नौ पे आपको Munaf Patel नजर आएंगे, जो कि बाएं हाथ के तेज गेंदबाज हैं। और नंबर नौ पे यहाँ पे आपको Munaf Patel नजर आने वाले, जो कि नंबर नौ पे खेलेंगे। वहीं पे अगर आप नंबर दस पे देखें तो नंबर दस पे आपको Rahul Sharma नजर आने वाले हैं। आपको याद होगा क्रिस गेल ने जो है ना Rahul Sharma को पांच गेंदों में पांच छक्के लगाए थे आईपीएल के अंदर। और आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर दस पे आपको Rahul Sharma नजर आएंगे। और वहीं पे नंबर ग्यारह पे अगर आप देखें तो नंबर ग्यारह पे आपको Pragyan Ojha नजर आएंगे। तो ये जो है ना गाइस प्लेइंग इलेवन यहाँ पे रहने वाली है आज के इस मुकाबले के अंदर। और वहीं पे गाइस अगर आप देखें ना तो भारतीय टीम के पास भाई बहुत सारे विकल्प हैं। अगर आप देखें तो भाई ऑलराउंडर की भी कमी नहीं है, Sachin Tendulkar, Naman Ojha और Suresh Raina, ये जो तीन बल्लेबाज हैं वो टॉप ऑर्डर संभालेंगे। मिडल ऑर्डर में अगर आप देखें तो मिडल ऑर्डर में यहाँ पे Yuvraj Singh, Yusuf Pathan और Irfan Pathan रहेंगे, जो कि मिडल ऑर्डर को संभालेंगे। वहीं पे अगर आप लोअर ऑर्डर की बात करें तो लोअर ऑर्डर में Stuart Binny और Manpreet Gony यहाँ पे रहेंगे। अगर आप देखें तो भाई भारतीय लेजेंड्स की जो टीम है ना यहाँ पे बल्लेबाजी में भी बहुत मजबूत है और साथ ही में जो है ना गेंदबाजी में भी बहुत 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 मजबूत है। अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि यहाँ पे भारतीय लीजेंड्स की टीम इस मुकाबले को जीतेंगी या फिर West Indies Legends की टीम मुकाबले को जीतेंगी। सर फर्स्ट में वेटिंग कौन कर रहा है? आ, फर्स्ट में वेटिंग कौन कर रहा है मतलब समझा नहीं विक्रम भाई आप क्या कह रहे हो। और आप अपना कमेंट सही से लिख पाओगे तो मैं आपको जवाब दे दूंगा।
आप देखते हैं क्या कुछ यहाँ पे होता है और मुकाबला यहाँ पे जो है ना अभी शुरू हो सकता है या फिर नहीं होगा, ये देखने वाली बात है। मैं यहाँ पे और दो से तीन मिनट का वेट करूंगा। अगर यहाँ पे मुकाबला शुरू नहीं होगा तो इतना कंफर्म हो जाएगा कि ये मुकाबला जो है ना रद्द हो जाएगा और काफी ज्यादा चांसेस मुझे यहाँ पे लग रही है कि खेल को यहाँ पे कैंसिल किया जाएगा और यहाँ पे रद्द किया जाएगा, क्योंकि बारिश यहाँ पे काफी आ चुकी है और बारिश के चलते जो है ना यहाँ पे मुकाबले को रद्द किया जा सकता है। आप देखने वाली बात है कि यहाँ पे बारिश कितनी आ रही है, थोड़ी बहुत बारिश आ रही है या फिर झमाझम बारिश आ रही है। अगर झमाझम बारिश आ रही है तो मुकाबला जो है ना यहाँ पे रद्द हो जाएगा। और आज का मुकाबला जो है ना कानपुर में खेला जा रहा है, रद्द हो गया। ओम कुमार जी कुछ मिनट वेट कर लेते, टॉस हुआ क्या? निरंजन जी टॉस नहीं हुआ है। और टॉस क्या हुआ भाई? टॉस यहाँ पे हुआ ही नहीं है अभी तक के। टॉस यहाँ पे जो है ना अभी तक हो जाना चाहिए था, लेकिन टॉस यहाँ पे अभी तक के हुआ नहीं है और मुझे लगता भी नहीं कि यहाँ पे टॉस होगा। कुछ सेकंड्स यहाँ पे हम सब भाई लोग मिलके वेट कर लेते हैं टॉस के बारे में, और अगर यहाँ पे कुछ समय के बाद मुकाबले को रद्द किया जा सकता है और मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं मुकाबले को रद्द ऑलरेडी किया भी जा चुका है। और टॉस कौन जीता है भाई? प्रिंस कुमार जी। मुकाबला का टॉस अभी तक के हुआ नहीं है। टॉस यहाँ पे जो है ना अभी तक के हुआ नहीं है। जैसे ही टॉस होगा तो मैं जो है ना आपको इस चैनल के माध्यम से बता दूंगा, लेकिन अभी तक के जो है टॉस की कुछ भी अपडेट नहीं आई है। टॉस की अपडेट अभी तक के कुछ भी नहीं आई है। टॉस की अपडेट यहाँ पे नहीं आई है और यहाँ पे टॉस होगा कि नहीं होगा ये भी एक बड़ा सवाल है। और गाइज आप लोग क्या सीपीएल का मैच देखना पसंद करोगे? अभी सीपीएल का भी मैच चल रहा है, अगर आप लोग सीपीएल का मैच देखना पसंद करोगे तो अपन सीपीएल का मैच भी कवर कर सकते हैं। आप देखते हैं क्या होता है। और अगर आप देखें तो भाई भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन कुछ ये रहेंगी आज के इस मुकाबले के अंदर। और बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट की, क्या यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करना आसान होगा या फिर पहले गेंदबाजी करना आसान होगा? अगर आप देखें तो गाइस जो कोई भी टीम आज के इस मुकाबले के अंदर पहले बल्लेबाजी करेगी उनको काफी फायदा होने वाला है। पिच के अगर हम एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर की बात करें तो जो कोई भी टीम यहाँ पे पहले पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 142 रन बनाती है, और जो कोई भी टीम यहाँ पे दूसरे पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 123 रन बनाती है। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखें ना तो इस मैदान के ऊपर पहले बल्लेबाजी करना बहुत आसान है। इस मैदान के ऊपर जो है ना पहले बल्लेबाजी करना बेहद ही आसान है।
और साथ ही में अगर हम पिच के हाईएस्ट टोटल की बात करें तो पिच का जो हाईएस्ट टोटल है वो है 218 का। मैं आपको बताता चलो, अभी तक इस मैदान के ऊपर, इस पिच के ऊपर जो है ना 218 रनों से ज़्यादा रन नहीं बने हैं। अभी तक इस मैदान के ऊपर 218 रनों से ज़्यादा रन नहीं बने हैं। और साथ ही में अगर हम पिच के हाईएस्ट रन चेस की बात करें तो पिच का जो हाईएस्ट रन चेस है वो है 100 रन। और गाइस मैं आपको बता दूं, इस मैदान के ऊपर जो है ना अभी तक का 100 रनों से ज़्यादा रन चेस नहीं हुए हैं। अगर यहाँ पे आज भारतीय लीजेंड्स की टीम या फिर West Indies Legends की टीम 100 रनों से ज़्यादा रन बना लेती है तो कहीं ना कहीं यहाँ पे मैच विनिंग टोटल रहेगा। और साथ ही में गाइस आप सभी लोग जो स्ट्रीम को यहाँ पे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। भाई मैच नहीं होगा क्या? स्विच ब्लेड जी, कुछ सेकंड यहाँ पे वेट करो, सात बज के तीस मिनट का। और अगर आप सात बज के तीस मिनट को यहाँ पे मुकाबला शुरू नहीं होता है, इसका मतलब ये कंफर्म है कि मुकाबले को यहाँ पे रद्द किया गया है और अब मुकाबला जो है ना आपको शुरू होता हुआ नजर नहीं आएगा। कुछ सेकंड्स यहाँ पे वेट कर ले तो उसके बाद देखते हैं क्या होता है और कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को जीती है। और गाइज आप सभी तमाम लोगों का जो है बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। और गाइज आप सभी लोग जो है स्ट्रीम को भी यहाँ पे लाइक कर दीजिए। लगभग 200 से ज़्यादा लोग हमारे स्ट्रीम पे जुड़ चुके हैं, तो सभी के सभी भाई लोग मिलके जो है ना एक साथ मिलके यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। भारतीय लीजेंड्स बनाम West Indies Legends का मुकाबला शुरू होता हुआ जो है ना नजर बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। और अगर आप देखें तो यहाँ पे सीपीएल का मैच शुरू हो चुका है। गाइस क्या कहते हो, सीपीएल का मैच क्या आप देखना पसंद करोगे? क्या आप यहाँ पे सीपीएल का मैच देखना पसंद करोगे? गुड इवनिंग। अरे विशाल सोलंकी जी कैसे हो? काफी टाइम बाद आपसे मुलाकात हो रही है। और ये रही भारतीय टीम की प्लेइंग 11 जो कि आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएंगी। और क्या बोलते हो विशाल जी, काफी टाइम बाद आपसे मुलाकात हो रही है। और गाइस आप सभी से रिक्वेस्ट है, जितने भी लोग हमारे स्ट्रीम पे आ चुके हैं ना, सभी के सभी गाइस एक साथ मिलकर यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। और साथ ही में जो है ना यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को यहाँ पे आप दबा दीजिए, ताकि जब भी मैं लाइव आऊँ तो आपको जो है ना नोटिफिकेशन आ जाए। और अगर आप देखें तो भारतीय टीम की प्लेइंग 11 आज के इस मुकाबले के अंदर कुछ इस प्रकार से रहेंगी, जहां पे नंबर एक पे खेलेंगे आज के इस मुकाबले के अंदर Sachin Tendulkar, जो कि आज के इस मुकाबले के अंदर आपको नंबर एक पे खेलते हुए नजर आएंगे। वहीं पे अगर आप नंबर दो पे देखा जाए तो नंबर दो पे खेलेंगे Naman Ojha. और गाइस अगर आप देखें ना तो Sachin Tendulkar और Sachin Tendulkar के साथ जो Naman Ojha जो है ना आपको पारी की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे। सलामी बल्लेबाज के तौर पे आपको Sachin Tendulkar के साथ साथ यहाँ पे Naman Ojha नजर आएंगे। वहीं पे अगर आप नंबर तीन पे देखें तो नंबर तीन पे आपको Suresh Raina यहाँ पे नजर आएंगे। और Suresh Raina जो है ना यहाँ पे नंबर तीन पे बल्लेबाजी करेंगे। और Suresh Raina जो है ना ऐसे खिलाड़ी हैं, इन्होंने आईपीएल के अंदर बढ़िया बल्लेबाजी करिए और Suresh Raina को जो है ना मिस्टर आईपीएल के नाम से भी जाना जाता है। और आज के इस मुकाबले के अंदर आपको नंबर तीन पे खेलते हुए Suresh Raina नजर आएंगे। वहीं पे अगर आप नंबर चार पे देखें ना तो नंबर चार पे खेलते हुए आपको Yuvraj Singh नजर आएंगे। और Yuvraj Singh के बारे में आपको बता दूं तो इन्होंने जो है ना छह गेंदों में छह छक्के लगाए थे स्टुअर्ट ब्रॉड को। और आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर चार पे खेलते हुए Yuvraj Singh नजर आएंगे। और Yuvraj Singh जो है ना गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। वहीं पे अगर आप नंबर पांच पे देखें ना तो नंबर पांच पे यहाँ पे आपको Yusuf Pathan नजर आएंगे। और Yusuf Pathan भी जो है ना बड़े बड़े शॉट्स और चौके छक्के लगाने में माहिर है, जो कि खेलेंगे नंबर पांच पे। और वहीं पे अगर आप नंबर छह पे देखें तो नंबर छह पे आज के इस मुकाबले के अंदर खेलते हुए आपको नजर आएंगे Irfan Pathan. Yusuf Pathan खेलेंगे नंबर पांच पे और नंबर छह पे खेलेंगे यहाँ पे Irfan Pathan. और Irfan Pathan तो भाई गेंदबाजी भी करते हैं और बल्लेबाजी भी करते हैं। प्रवी तो भी हमारे साथ जुड़े हुए, लगा दो लगा दो, क्या लगा दो मुंबई, अच्छा सीपी लगा दो, ऐसा कह रहे हो क्या? और वहीं पे अगर आप नंबर सात पे देखें तो नंबर सात पे खेलते हुए आपको Stuart Binny यहाँ पे नजर आएंगे। और Stuart Binny भी एक ऐसे खिलाड़ी है जो कि गेंदबाजी और बल्लेबाजी बढ़िया करते हैं। पिछले मैच के अंदर जो है ना इंडिया लीजेंड्स के लिए Stuart Binny ने काफी बढ़िया बल्लेबाजी करी थी और मैच विनिंग यहाँ पे पारी खेली थी। और आज भी जो है ना उसी प्रकार की यहाँ पे पारी की उम्मीद रहेंगी Stuart Binny के बल्ले से, जो भी खेलेंगे यहाँ पे नंबर सात पे। नंबर आठ पे अगर आप देखें तो नंबर आठ पे खेलते हुए आज के इस मुकाबले के अंदर आपको Manpreet Gony नजर आएंगे, जो कि खेलेंगे नंबर आठ पे। और Manpreet Gony भी जो है ना यहाँ पे गेंदबाजी कर सकते हैं और साथ ही में बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। आपको जो है ना ऑलराउंडर के तौर पे यहाँ पे Manpreet Gony नजर आएंगे, जो कि खेलेंगे नंबर आठ पे। वहीं पे अगर आप नंबर नौ पे देखें तो नंबर नौ पे आपको Munaf Patel नजर आएंगे। Munaf Patel जो कि बाएं हाथ के तेज गेंदबाज है और नंबर नौ पे खेलते हुए आपको Munaf Patel नजर आएंगे, जो कि बड़े बड़े शॉट्स और चौके छक्के लगाने माहिर है। वहीं पे नंबर दस पे खेलेंगे Rahul Sharma. आपको याद होगा क्रिस गेल ने जो है ना पांच गेंदों में पांच छक्के लगाए थे Rahul Sharma को। और जब पांच गेंदों में पांच छक्के लगाए थे ना क्रिस गेल ने Rahul Sharma को, उसी के बाद से जो है ना Rahul Sharma का यहाँ पे करियर खत्म हो गया था। उसके बाद से जो है ना मुझे कभी खेलते हुए नजर नहीं आए थे Rahul Sharma. और आज के इस मुकाबले के अंदर आपको नंबर ग्यारह पे खेलते हुए नजर आएंगे Pragyan Ojha. तो ये जो है ना भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन यहाँ पे रहेंगी। अगर आप देखें तो भारतीय टीम की जो बल्लेबाजी है वो भी बहुत मजबूत है और साथ ही में जो गेंदबाजी है ना वो भी यहाँ पे बहुत मजबूत है। और खास करके अगर आप देखें तो Sachin Tendulkar, मास्टर ब्लास्टर सचिन, वो भी टीम में शामिल है।
और एक भाई का कमेंट आया यहाँ पे, भाई सीपी लगा दो, सीपी लगा देंगे मैच कम होगा। भाई देखो मैच कब होगा ये आपका सवाल तो बहुत अच्छा है, लेकिन मैच यहाँ पे होगा नहीं होगा ये क्वेश्चन मार्क है और बहुत ही कम चांस है कि मैच यहाँ पे शुरू होता हुआ भी आपको नजर आए। और अब देखते हैं क्या कुछ यहाँ पे होता है। हालांकि टॉस भी जो है ना हो जाना चाहिए था, लेकिन टॉस भी नहीं हुआ है। भाई मैच नहीं होगा क्या? राजवर किंग जी मैं आपको बता दूं गाइस, सबसे पहले मैं आपको बता दूं आप सभी तमाम लोगों का और सभी तमाम दर्शकों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस स्ट्रीम में जुड़े रहने के लिए। तो गाइस सभी के सभी जो है ना एक साथ मिलके यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। 400 लोग हमारे स्ट्रीम पे जुड़ चुके हैं। सभी के सभी गाइस एक साथ मिलके यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। साथ ही में यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को यहाँ पे दबा दीजिए ताकि जब भी मैं अगले लाइव मैच में स्ट्रीम करूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो सभी के सभी गाइस एक साथ मिलकर यहाँ पे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही में जो है ना यहाँ पे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जब भी मैं लाइव आऊँ तो आपको जो है ना नोटिफिकेशन आ जाए। और देखते हैं क्या कुछ यहाँ पे होता है और मैच होगा कि नहीं। भाई देखो मैच के बारे में आपको बता देता हूं मैं, तो आपको बता दूंगा देखो टॉस जो है ना आपको मैच का सात बजे शुरू हो जाना चाहिए था भारतीय समय के अनुसार, लेकिन यहाँ पे जो है ना हल्की हल्की पहले बूंदाबांदी आ गई, उसी के चलते जो है यहाँ पे मैच को थोड़ा सा डिले कर दिया गया, टॉस को थोड़ा सा डिले कर दिया गया। और उसके बाद जो है ना एक और अपडेट आई कि बारिश तेज हो चुकी है और ग्राउंड में का काफी ज्यादा पानी जमा हो चुका है, इसी के चलते जो है ना अब ये मैच आपको शुरू होता हुआ नजर नहीं आएगा। बारिश कितनी है भाई? बारिश तो बहुत है। मैच होगा कि नहीं भाई? बहुत कम चांसेस है कि मैच होगा। मैच एक तरीके से रद्द हो चुका है। और नरपत राम जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। ओम कुमार जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। रमेश राजपूत जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। तो गाइज आप सभी तमाम लोग भी जो है ना चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद यहाँ पे जो है ना आप बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जब भी मैं अगले लाइव मैच में स्ट्रीम करूँ तो आप सभी लोगों को नोटिफिकेशन आ जाए। मुकेश ठाकुर जी भी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब करने के लिए। तो गाइज आप सभी लोग भी जो है ना यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद यहाँ पे बेल आइकन को जरूर से दबाएं ताकि जब भी मैं लाइव आऊं तो नोटिफिकेशन आ जाए। राम राम भाई, अगला मैच कब है? मोहन सिंह जी अगला मैच कब है? कब कब है? तो अगला मैच कल है। India women versus England women का मैच कब है? आ, मैं आपको बता देता हूँ इंडिया वुमेन्स और इंग्लैंड वुमेन का मैच कब है। एक मिनट बने रहिए हमारे साथ। इंडिया वुमेन्स और इंग्लैंड वुमेन का जो मैच है वो खेला जाएगा पंद्रह सितंबर को, मतलब कल।
कल यहाँ पे जो है ना इंडिया वुमेन और इंग्लैंड वुमेन का मैच खेला जाएगा, कल खेला जाएगा। ओम कुमार जी, अंशु सिंह जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बने रहने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। Big shout out to you guys. मैं अभी भी कह रहा हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद यहाँ पे आप सभी लोग जो है बेल आइकन को अवश्य दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं लाइव आऊँ तो नोटिफिकेशन आ जाए। और ओम कुमार जी को बहुत बड़ा वाला धन्यवाद और शॉर्ट आउट ओम कुमार जी को, क्योंकि वो लगातार हमारे साथ बने हुए हैं और चैनल को भी उन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है। और अगर आप देखें तो भाई देखो Munaf Patel जो है ना बढ़िया गेंदबाज है। Munaf Patel ने आईपीएल के अंदर मुंबई के लिए खेल चुके हैं। वहीं पे अगर हम बात करें Rahul Sharma की तो Rahul Sharma भी जो है ना आईपीएल के अंदर पुणे वॉरियर्स इंडिया के लिए खेल चुके हैं। और वहीं पे अगर हम बात करें Pragyan Ojha की तो Pragyan Ojha ने भी जो है ना आईपीएल के अंदर मुंबई इंडियंस के लिए खेला है। और बात करें Stuart Binny की तो Stuart Binny ने भी जो है ना आईपीएल के अंदर आरसीबी के लिए भी खेला है और साथ ही में राजस्थान रॉयल्स के लिए भी खेला है। और Suresh Raina की बात करें तो Suresh Raina भी यहाँ पे चेन्नई के लिए खेल चुके हैं। Yuvraj Singh ने तो भाई काफी सारी फ्रेंचाइजी के लिए खेली है, पंजाब के लिए भी खेल चुके हैं Yuvraj Singh, आरसीबी के लिए भी खेल चुके हैं। Irfan Pathan ने हैदराबाद के लिए खेल चुके हैं। आ, मैच कब तक होगा भाई? मैच यहाँ पे शुरू नहीं होगा। ड्रीम इलेवन पे है क्या हकीकत, समझा नहीं। टॉस कब होगा भाई? टॉस यहाँ पे नहीं होगा मेरे भाई, मैं आपको उससे झूठ क्यों बोलूं, टॉस भी नहीं होगा यहाँ पे और मैच भी नहीं होगा। मैच को यहाँ पे जो है ना कहीं ना कहीं अबॉन्डेड किया गया है। और गाइस आप लोगों से बहुत बहुत शुक्रिया जुड़े रहने के लिए। चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब करने के बाद आप सभी लोग जो है बेल आइकन को दबा दीजिएगा। और साथ ही में बात करेगा इस एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर की, तो जो कोई भी टीम गाइस इस मैदान के ऊपर पहले पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 142 रन बनाती है। और जो कोई भी टीम यहाँ पे दूसरे पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 123 रन बनाती है। तो कहीं ना कहीं जो कोई भी टीम यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करती उनको बहुत ज्यादा बेनिफिट होता। और पिछला मुकाबला जो है ना इंडिया लीजेंड्स की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए जीती थी। और वहीं पे देखा जाए तो प्रिया दुबे जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और बेल आइकन को दबाने के लिए। तो गाइस आप लोग भी जो है चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। वहीं पे अगर हम बात करें जो कोई भी टीम दूसरे पारी के अंदर यहाँ पे बल्लेबाजी करती है वो 123 रन बनाती है। तो कहीं ना कहीं जो कोई भी टीम यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करती है उसको काफी ज्यादा फायदा होता। और साथ ही में अगर हम बात करें पिच के हाईएस्ट टोटल की, तो पिच का जो यहाँ पे हाईएस्ट टोटल है वो है 218 का। मैं आपको बता दूं अभी तक इस मुकाबले के अंदर जो है ना अभी तक अभी तक इस मैदान के ऊपर जो है ना 218 रनों से ज्यादा रन नहीं बचते हैं। अगला मैच कब होगा इंडिया का, अगला मैच कब होगा मैं आपको बता देता हूँ कुछ ही देर के अंदर। और गाइस इस पिच के ऊपर जो हाईएस्ट टोटल है वो यहाँ पे 218 का है। मैं आपको बता दूं अभी तक इस मुकाबले के अंदर इस मैदान के ऊपर जो है ना 218 रनों से ज्यादा रन नहीं बने हैं। और पिच का जो लोवेस्ट टोटल है वो है 78 रनों का।
और पिच का जो हाईएस्ट रन चेस है वो है सौ रनों का। अभी तक गाइस इस मुकाबले के अंदर इस मैदान के ऊपर जो है ना सौ रनों से ज्यादा रन चेस नहीं हुए हैं। सीपीएल ही दिखा दो, चलिए सीपीएल ही दिखा देते हैं, सीपीएल ही दिखा देते हैं क्योंकि काफी सारे लोग बने हुए हैं हमारे साथ। और एक बार मैं पहले बता देता हूँ ओम भाई सभी लोगों की, आप हमारे बहुत अच्छे दोस्त हो, लगातार सपोर्ट करते हो हर एक मुकाबले में, तो big shout out to Om Kumar ji. और कल अगर हम देखें तो कल जो है ना यहाँ पे खेला जाएगा, आ, कल यहाँ पे खेला जाएगा बैंग, आ, बांग्लादेश लीजेंड और न्यूजीलैंड लीजेंड्स का मैच है, जो कि कल का मैच भी कानपुर में ही है। और उसके बाद यहाँ पे आपको खेला जाएगा, आ, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, ठीक है। लेजेंड्स लीग के बारे में आपको मैं सारी जानकारी दिखा देता हूँ कि कब यहाँ पे आ, खेला जाएगा भारत का अगला मुकाबला। भारत का जो अगला मुकाबला जो है ना यहाँ पे है न्यूजीलैंड लीजेंड्स के साथ, जो कि खेला जाएगा 18 सितंबर को। भारत का जो अगला मुकाबला है वो यहाँ पे खेला जाएगा 18 सितंबर को। 18 सितंबर को मैच है ओम कुमार जी। और गाइस बताओ सीपीएल की अपडेट्स आपको जाननी है क्या? सीपीएल के बारे में भी आपको मैं बता सकता हूं। अगर आप देखें तो गाइस ये मुकाबला जो है ना काफी खराब रहा है भाई। कुछ पेमेंट वापस आएगा या फिर सुपर ओवर मैच खेला जाएगा? आ, रिजवान YT जी, पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया रिजवान YT जी, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए भी बहुत बहुत शुक्रिया। भाई मैं आपको बता दूं, अगर आपने ऑनलाइन बैटिंग करी होगी ना तो आपने जितना भी अमाउंट लगाया होगा वो सारा अमाउंट जो है ना आपको रिटर्न हो गया होगा। अगर आपने चाहे फिर सेशन खेला होगा या फिर कुछ भी खेला होगा, मैच में खेला होगा या फिर सेशन खेला होगा, तो आपका जो अमाउंट है ना वो यहाँ पे रिटर्न हो जाएगा। उसकी आप बिल्कुल भी टेंशन ना लीजिए रिजवान YT जी, आपका जो अमाउंट है वो आपको रिटर्न हो जाएगा। और बाय the way आपको बता दूं गाइस, अगर आपको जो है ना सारे मुकाबले यहाँ पे लाइव देखने हैं तो गाइस मैं आप लोगों के लिए सबसे बढ़िया एप्लीकेशन लेके आया हूँ जिसका नाम है Deltin 7। यहाँ पे जो है ना आप सीपीएल के मैचेस भी देख सकते हो, साथ ही में सारे मुकाबले यहाँ पे लाइव देख सकते हो। लिंक जो है मैंने चैट बॉक्स के अंदर डाल दिया है, साथ ही में मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर भी चैट का लिंक मतलब लिंक डाल दिया है। आप जो है ना यहाँ पे सारे मुकाबले देख सकते हो बिल्कुल फ्री में। और साथ ही में गाइस आप मुकाबले को देखते देखते पैसे भी लगा सकते हो। तो one of the best application है यहाँ पे Deltin 7। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन के अंदर है और चैट बॉक्स के अंदर है। सीपीएल का स्कोर क्या है? सीपीएल का स्कोर यहाँ पे है लगभग देखा जाए तो सीपीएल का स्कोर हो चुका है 3.4 गेंदों के बाद 39 रन। ब्रांडन किंग ने खेली है 11 गेंदे और बना है 12 रन। और साथ ही में गाइस अगर आपको लाइव मैच बिल्कुल फ्री में देखना है तो गाइस मैं आपको चैट के अंदर लिंक डाल रहा हूँ Deltin 7 ऐप का, फटाफट से जाके ऐप को डाउनलोड कीजिए। जैसे ही आप ऐप को डाउनलोड करोगे तो आप सारे मुकाबले बिल्कुल फ्री में देख सकते हो, फिर चाहे वो लीजेंड लीग हो, चाहे वो सीपीएल हो, चाहे कोई भी मैच हो, आप सारे मुकाबले जो है ना बिल्कुल फ्री में यहाँ पे देख सकते हो। और अब बात कर लेते हैं यहाँ पे भाई मुकाबले के बारे में। आज महंगा की होगा नहीं बोलो जुबा के स्त्री अनिकेत गणवीर जी, मुकाबला यहाँ पे नहीं होगा, मुकाबला यहाँ पे नहीं होगा, आपको बता दूं। और बाकी अपडेट्स भी मैं आपके साथ लगातार शेयर करते हुए चले जा रहा हूँ। तो गाइस अगर आप देखें तो भारतीय लेजेंड्स टीम की प्लेइंग 11 कुछ ये रहेंगी, जहाँ पे Sachin Tendulkar और Naman Ojha पारी की शुरुआत करेंगे। वीडियो में बिल्कुल ओम कुमार जी, आप जो है ना Deltin 7 पे पूरा वीडियो देख सकते हो, डाउनलोड करो Deltin 7 को, लिंक चैट के अंदर डाल दो। जैसे ही आप डाउनलोड करोगे और साइन अप करोगे तो आप मुकाबले को बिल्कुल फ्री में देख पाओगे। और वहीं पे अगर आप देखें भारतीय टीम की प्लेइंग 11 को चाहिए रहेंगे, जहाँ पे नंबर 1 पे खेलते हुए आपको Sachin Tendulkar नजर आएंगे। Sachin Tendulkar के साथ साथ यहाँ पे आपको जो है ना Naman Ojha पारी की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे। वहीं पे अगर आप नंबर 3 पे देखें ना तो नंबर 3 पे आपको मिस्टर आईपीएल Suresh Raina आज के इस मुकाबले के अंदर खेलते हुए नजर आने वाले हैं, जो कि यहाँ पे खेलेंगे नंबर 3 पे। और Suresh Raina एक ऐसे खिलाड़ी है जो कि यहाँ पे गेंदबाजी भी कर सकते हैं, बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। Suresh Raina खेलेंगे नंबर 3 पे। वहीं पे अगर आप नंबर 4 पे देखें ना तो नंबर 4 पे यहाँ पे आपको Yuvraj Singh नजर आएंगे। और Yuvraj Singh ऐसे खिलाड़ी है जो कि बढ़िया बल्लेबाजी करते। Yuvraj Singh ने याद होगा आपको 6 गेंदों में 6 छक्के लगाए तो Yuvraj Singh ने स्टुअर्ट ब्रॉड को। और आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर 4 पे खेलते हुए आपको Yuvraj Singh नजर आएंगे, जो कि यहाँ पे खेलेंगे नंबर 4 पे। वहीं पे अगर आप नंबर 5 पे देखें तो नंबर 5 पे खेलते हुए आपको Yusuf Pathan नजर आएंगे। Yusuf Pathan जो है ना आईपीएल के अंदर केकेआर के लिए खेलते थे और आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर 5 पे खेलते हुए नजर आने वाले हैं Yusuf Pathan, जो कि खेलेंगे नंबर 5 पे। वहीं पे अगर आप नंबर 6 पे देखें तो नंबर 6 पे खेलते हुए आपको Irfan Pathan यहाँ पे नजर आएंगे। Irfan Pathan जो कि गेंदबाजी भी करते हैं, बल्लेबाजी भी करते हैं, आपको ऑलराउंडर के तौर पे यहाँ पे Irfan Pathan यहाँ पे नजर आएंगे। और Irfan Pathan तो आजकल Commentary बहुत अच्छी करते हैं, हमारे साथ रहते हैं। और वहीं पे अगर आप नंबर 7 पे देखें तो नंबर 7 पे खेलते हुए आपको Stuart Binny यहाँ पे नजर आएंगे। पिछला मैच जो है भारतीय लेजेंड्स की टीम जीती थी, वहां पे जो है ना बहुत ही बढ़िया बल्लेबाजी करे थी Stuart Binny ने। और आज भी जो है ना Stuart Binny के बल्ले से एक बड़ी पारी की उम्मीद रहेंगी, जो कि खेलेंगे नंबर 7 पे। भाई लेजेंड लीग आ रही है, गौतम गंभीर कैप्टन है। भाई देखो लेजेंड लीग के अंदर जो कैप्टन है ना वो यहाँ पे है सौरव गांगुली।
सौरव गांगुली कैप्टन है, जो कि स्पेशल मैच खेला जाने वाला है बीस तारीख को, और लीजेंड लीग के कैप्टन शायद से गौतम गंभीर या फिर वीरेंद्र सहवाग रह सकते हैं। कृष्णा प्रताप जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जयदीप सिंघा हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सूरज कुमार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, भाव्य जैन हमारे साथ लगातार बने हुए हैं और साथ ही में आरजे भाई भी हमारे साथ बने हुए हैं। तो गाइस जितने भी लोग हमारे स्ट्रीम को देख रहे हैं ना, सभी के सभी गाइस स्ट्रीम को मिलकर यहाँ पे जो है ना लाइक कर दीजिए और चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जब भी मैं अगले मुकाबले में लाइव आऊँ तो आपको जो है ना नोटिफिकेशन आ जाए। सभी के सभी गाइस एक साथ मिलके जो है ना यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद यहाँ पे जो है ना बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि जब भी मैं लाइव आऊँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। वहीं पे नंबर आठ पे खेलते हुए आपको भारतीय लीजेंड्स की टीम की तरफ से Manpreet Gony नजर आएंगे, जो कि खेलेंगे नंबर आठ पे। वहीं पे अगर आप नंबर नौ पे देखें तो नंबर नौ पे खेलते हुए आपको Munaf Patel नजर आएंगे और Munaf Patel भी एक ऐसे खिलाड़ी जो कि बाएं हाथ के तेज गेंदबाज है। नंबर दस पे खेलेंगे Rahul Sharma और नंबर ग्यारह पे खेलेंगे Pragyan Ojha. तो ये जो है ना भारतीय लेजेंड्स टीम की प्लेइंग इलेवन रहेंगी आज के इस मुकाबले के अंदर। भाई स्टार्ट कब होगा वो बताओ। भाई स्टार्ट यहाँ पे नहीं होगा गेम। हर्ष कुमार जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तो जितने लोग भी गाइस हमारी स्ट्रीम को देख रहे हैं ना, सभी के सभी एक साथ मिलकर जो है यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए, साथ ही में जो है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन यहाँ पे दबा दीजिए, ताकि जब भी मैं अगले लाइव मैच में जुड़ूं तो आपको जो है ना नोटिफिकेशन यहाँ पे आ जाए। और गाइस अगर आप लोगों के मन में कुछ भी सवाल है तो आप लोग पूछ सकते हो, मैं आप लोगों के सारे सवालों का जो है ना यहाँ पे जवाब देने वाला। तो कुछ भी अगर आपको पूछना है तो आप यहाँ पे पूछ सकते हो। You best channel, अरे ओम भाई love you love you love you. आज हमारे साथ गोहिल भाई ने जुड़े यार, वरना गोहिल भाई जुड़ते तो मजा और आता, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, ऊंच नीच होती रहती है। और गाइस आप देखते हैं क्या कुछ यहाँ पे होता है और किस प्रकार से यहाँ पे खेल होगा। और भारतीय टीम की तरफ से आपको देखा जाए तो कप्तानी करते हुए जो है ना Sachin Tendulkar नजर आएंगे और वहीं पे West Indies Legends की टीम की तरफ से कप्तानी करते हुए यहाँ पे ब्रायन लारा नजर आएंगे। और भाई मास्टर ब्लास्टर तो Sachin Tendulkar है, जो कि भारतीय लेजेंड्स की यहाँ पे करने वाले हैं कप्तानी, और उनके बल्ले से कप्तानी पारी की भी यहाँ पे उम्मीद रहेगी। मैच कब शुरू होगा भाई? मैच शुरू नहीं होगा भाई, आज मैच स्टार्ट नहीं होगा, बिल्कुल सही कहा आपने। साकिब मोमिन कौन है पता नहीं, आ, बता तो क्यों नहीं होगा, बताओ तो क्यों नहीं होगा। अच्छा मैच क्यों नहीं होगा ये पूछ रहे हो क्या? चलो मैं आपको बता देता हूँ, एक मिनट। हाँ एक मिनट मैं आपको बता रहा हूँ, एक मिनट एक मिनट एक मिनट मैं आपको बता रहा हूँ कि मैच शुरू क्यों नहीं होगा। ये आपने अच्छा सवाल पूछा है, लेकिन गाइस आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो तो ये गलत बात है। तो गाइस देखो, ये आज का मैच जो है ना कानपुर में खेला जा रहा था और कानपुर में जो है ना बहुत ज्यादा बारिश आ रही है, साथ ही में हवा तूफान भी चल रही है। पहले जो है ना मैच रेफरी ने कहा था कि मुकाबला जो है थोड़ी देर के बाद शुरू होगा, लेकिन सात बजे अपडेट आ गई कि मैदान में जो है ना बहुत सारा पानी भर चुका है और मुकाबला यहाँ पे नहीं होगा, ऐसी अपडेट आई है क्योंकि बारिश जो है ना कानपुर में बहुत आ रही है इस वक्त और मैदान में पूरा पानी पानी जमा हो चुका है, उसी के चलते जो है मुकाबला यहाँ पे नहीं होगा। और पिच की अगर हम बात करें तो पिच भी यहाँ पे गीली हो चुकी है और मैदान में बारिश इतनी ज़्यादा, मतलब पानी इतना ज़्यादा हुआ है कि यहाँ पे मुझे लगा था कि शायद आठ ओवर का या फिर दस ओवर का भी मैच हो सकता है, लेकिन बारिश इतनी ज़्यादा थी कि भाई आठ ओवर का, दो ओवर का भी मैच नहीं हो पाएगा। और अगर हम देखें तो गाइस कानपुर की जो पिच है कुछ इस प्रकार से है, जहाँ पे जो कोई भी टीम पहले बल्लेबाजी करती है वो पहले बल्लेबाजी करते हुए 142 रन बनाती है और जो कोई भी टीम यहाँ पे दूसरे पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 123 रन बनाती है। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो पहले बल्लेबाजी करना इस पिच के ऊपर आसान रहता है। और बात करें पिच के हाईएस्ट टोटल की, तो पिच का जो हाईएस्ट टोटल है वो यहाँ पे 218 का है। मैं आपको बता दूं इस पिच के ऊपर जो है ना अभी तक 218 रनों से ज्यादा रन नहीं बने हैं। अगर यहाँ पे भारतीय लेजेंड्स की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए 218 रनों से ज्यादा रन बना लेती तो एक नया रिकॉर्ड जो है ना इस पिच के ऊपर बन जाता। साथ ही में बात करें पिच के हाईएस्ट रन चेस की, तो पिच का जो हाईएस्ट रन चेस है ना वो यहाँ पे 100 रनों का है। अभी तक इस मैदान के ऊपर जो है ना 100 रनों से ज्यादा रन चेस नहीं हुए हैं। भाई मैं बताता हूँ कि मैच क्यों नहीं स्टार्ट होगा। अच्छा बताओ अर्श भाई, अच्छा अर्श भाई आप कहाँ से हो? और प्रियंजन कुमार भैया आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ लगातार बने रहने के लिए। तो जितने लोग भी गाइस हमारी स्ट्रीम पे जुड़ चुके हैं सभी के सभी एक साथ मिलकर जो है ना यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिएगा। अर्श कुमार जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और बेल आइकन को दबाने के लिए। और बिलवारा किंग का कैप्टन है Gautam, okay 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 Om Kumar ji बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे ओम कुमार जी को तो भाई सारी जानकारी क्रिकेट की, जितनी जानकारी मेरे पास नहीं उससे ज्यादा जानकारी है। और भारतीय लेजेंड्स की जो कप्तान थे वो था यहाँ पे Sachin Tendulkar, और साथ ही में वेस्ट इंडीज लेजेंड के जो कप्तान है वो यहाँ पे है ब्रेन लारा।
ब्रेन लारा भी भाई बहुत अच्छा खेलते थे अपने जमाने में, अभी तो भाई इन शक्ल से देखते तो कितने बूढ़े से हो चुके हैं। और भारतीय टीम की जो प्लेइंग इलेवन है वो भी बहुत मजबूत मुझे लग रही है। और दिलीप यादव जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। ग्रेशन दोस्कोटा जुड़े हुए, ये मैच होगा कि नहीं? जी नहीं। आ, वीरेंद्र सहवाग कह रहे हैं कि नहीं, बिल्कुल प्रोमिला देवी जी हमारे साथ बनी हुई है। और साथ ही में देखा जाए तो रुद्राक्ष त्रिवेदी जी बने हुए हमारे साथ। तो अब कब होगा भाई फनी शॉर्ट्स वीडियो जी? अब ये मुकाबला जो है ना दोनों टीमों को आधा आधा पॉइंट मिलेगा या तो फिर एक एक पॉइंट मिलेगा। और महिमा वसावे जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो गाइस मैं आपको बता दूं गाइस जितने लोग भी हमारे साथ बने हुए हैं ना, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे आप सभी लोग जो है चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर दीजिए। और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद यहाँ पे जो है ना आप बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि जब भी मैं अगले अगले मुकाबले में लाइव जुड़ूं तो आपको जो है ना नोटिफिकेशन आ जाए। इसलिए गाइस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना जरूरी है। मेरा नाम राघव, ओके राघव जी। और भारतीय टीम की अगर हम प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करें तो काफी मजबूत है, जहां पे आपको Sachin Tendulkar टीम की कप्तानी करते हुए नजर आएंगे, जो कि खेलेंगे Sachin Tendulkar आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर एक पे। वहीं पे अगर आप नंबर दो पे देखें तो नंबर दो पे आपको Naman Ojha नजर आएंगे। तो भैया जो Sachin Tendulkar और ये जो Naman Ojha ना, ये भारतीय टीम की तरफ से सलामी बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे आज के इस मुकाबले के अंदर। कर दिया सब्सक्राइब, थैंक यू. और वहीं पे अगर आप नंबर तीन पे देखें तो नंबर तीन पे आपको Suresh Raina बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे। Suresh Raina जो है ना मिस्टर आईपीएल है, इन्होंने चेन्नई को काफी बार मुकाबले जीताए हैं और आज के इस मुकाबले के अंदर भी आपको Suresh Raina जो है ना नंबर तीन पे बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे। और Suresh Raina जो है ना बड़े बड़े चौके और छक्के लगाने में माहिर है, जो कि आज के इस मुकाबले के अंदर खेले गए नंबर तीन पे। वहीं पे अगर आप नंबर चार पे देखें तो नंबर चार पे खेलते हुए आपको Yuvraj Singh नजर आएंगे। और Yuvraj Singh जो है ना गेंदबाजी भी कर लेते हैं, बल्लेबाजी भी कर लेते हैं और आपको ऑलराउंडर की भूमिका में Yuvraj Singh नजर आएंगे। और Yuvraj Singh ने जो है छह गेंदों में छह छक्के भी लगाए थे स्टुअर्ट ब्रॉड को, जो कि खेलेंगे नंबर चार पे। और वहीं पे अगर आप नंबर पांच पे देखें तो नंबर पांच पे खेलते हुए आपको Yusuf Pathan नजर आएंगे। Yusuf Pathan ने जो है ना आईपीएल के अंदर केकेआर के लिए खेला था और इस वक्त भारतीय लीजेंड्स टीम का हिस्सा है। वहीं पे अगर आप नंबर छह पे देखें तो नंबर छह पे आपको Irfan Pathan खेलते हुए नजर आएंगे। Irfan Pathan जो है ना आजकल Commentary बहुत ही बढ़िया करते हैं, हमारे साथ बने रहते हैं। और अब हमने इनको भेज दिया है लीजेंड्स लीग खेलने के लिए। और नंबर छह पे खेलते हैं Irfan Pathan. और Irfan Pathan गेंदबाजी भी बहुत ही अच्छी करते हैं और बल्लेबाजी भी बहुत बढ़िया करते हैं। और वहीं पे अगर आप नंबर सात पे देखें ना तो नंबर सात पे आज के इस मुकाबले के अंदर खेलते हुए आपको Stuart Binny नजर आएंगे। Stuart Binny एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों ही बहुत अच्छी करते हैं।
आपने देखा होगा पिछला मुकाबला जो है ना भारतीय लेजेंड्स की टीम जीती थी, वहां पे Stuart Binny ने बहुत ही बढ़िया बल्लेबाजी करी थी और आज भी इनके बल्ले से एक बड़ी पारी की उम्मीद है। और नंबर आठ पे अगर आप देखें तो नंबर आठ पे आपको Manpreet Gony नजर आ गई और Manpreet Gony जो है ना यहाँ पे आईपीएल के अंदर चेन्नई के लिए खेलते थे। वहीं पे अगर आप देखा जाए तो नंबर नौ पे खेलते हुए आपको Munaf Patel नजर आएंगे। Munaf Patel जो है ना तेज गति के गेंदबाज है, दाएं हाथ से गेंदबाजी करते हैं और काफी बढ़िया गेंदबाजी इनकी रहती है। वहीं पे अगर आप नंबर दस पे देखें तो नंबर दस पे खेलते हुए आपको Rahul Sharma नजर आएंगे। Rahul Sharma जो है ना बाएं हाथ के गेंदबाज है, स्पिनर है। और आपको याद होगा जब रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और साथ ही में पुणे वॉरियर्स इंडिया का मुकाबला चल रहा था और उस मुकाबले के अंदर जो है ना क्रिस गेल ने पांच गेंदों में पांच छक्के लगाए थे Rahul Sharma को और उस मुकाबले के बाद से जो है ना Rahul Sharma का करियर खत्म हो गया था टी ट्वेंटी के अंदर। और नंबर दस पे खेलेंगे Rahul Sharma और नंबर ग्यारह पे खेलेंगे Pragyan Ojha. तो ये जो है ना भारतीय लेजेंड्स टीम की प्लेइंग इलेवन यहाँ पे रहने वाली है। अगर देखा जाए तो भारतीय टीम के पास दो बाएं हाथ के स्पिनर है, जहां पे Rahul Sharma और Pragyan Ojha जो है स्पिनर का डिपार्टमेंट संभालेंगे। और वहीं पे तेज गति के गेंदबाज मौजूद है Munaf Patel, Manpreet Gony, Stuart Binny, ये तीन हैं। और साथ ही में अगर किसी की पिटाई हो जाती है तो Irfan Pathan भी गेंदबाजी कर सकते हैं। साथ ही में Yusuf Pathan भी स्पिनर हैं, Yuvraj Singh भी गेंदबाजी कर सकते हैं और Suresh Raina भी यहाँ पे गेंदबाजी कर सकते हैं। कहीं ना कहीं अगर आप देखें ना तो भारतीय टीम के पास गेंदबाजी में बहुत सारे विकल्प है, बहुत गेंदबाज है, लगभग सात गेंदबाजों मौजूद हैं भारतीय लेजेंड्स की टीम के पास। कितने बजे मैच होगा सर प्लीज बताओ। भाई मैं आपको बता चुका हूं कि मैच जो है ना यहाँ पे कानपुर में खेला जा रहा था और बारिश आ रही है। और गाइज आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, लगभग तीन सौ लोग हमारे साथ स्ट्रीम पे जुड़े हुए हैं, तो सभी के सभी गाइज एक साथ मिलकर जो है यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। और साथ ही में स्ट्रीम को लाइक करने के बाद यहाँ पे आप सभी लोग जो है ना चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर दीजिए। और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आप सभी लोग जो है ना यहाँ पे बेल आइकन को भी दबा दीजिए, ताकि जब भी जो है ना मैं अगले मुकाबले में लाइव आऊँ तो आपको जो है ना नोटिफिकेशन आ जाए। तो सभी के सभी गाइस एक साथ मिलके जो है ना यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। और स्ट्रीम को लाइक करने के बाद यहाँ पे आप सभी लोग जो है ना चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जब भी मैं लाइव आऊँ तो नोटिफिकेशन आ जाए। आ, भाई मैच ही नहीं हो, भाई मैच ही नहीं हो तो आज कैसे खेलेंगे। भी ये बात तो बिल्कुल सही बात करी है आपने, फनी शॉर्ट्स वीडियो जी।
और आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। और साथ ही में अगर हम बात करें तो आपको भारतीय टीम की तरफ से कप्तानी करते हुए आपको Sachin Tendulkar नजर आएंगे। और वहीं पे अगर आप देखें तो वेस्ट इंडीज लेजेंड की टीम की तरफ से कप्तानी करते हुए ब्रायन लारा नजर आने वाले हैं। और बात करें गाइस तो आज का मुकाबला खेला जा रहा है कानपुर के मैदान में। और बात करें पिच रिपोर्ट की तो यहाँ पे जो है ना, जो कोई भी टीम पहले बल्लेबाजी करती है वो पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम 142 रन बनाती है और जो कोई भी टीम दूसरे पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो 123 रन बनाती है। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो जो कोई भी टीम पहले बल्लेबाजी करती है उनको काफी ज्यादा फायदा होता है। और पिच की अगर हम हाईएस्ट टोटल की बात करें तो पिच का जो हाईएस्ट टोटल है वो है 218 का। अभी तक गाइस इस मुकाबले के अंदर जो है ना, इस मैदान के ऊपर 218 रनों से ज्यादा रन नहीं बने हैं। यह मैच कब खेला जाएगा बाद में भाई, बाद में भी नहीं होगा ये मैच, तो शायद आखिरी में हो जाए तो पता नहीं। और बात करें पिच के हाईएस्ट रन चेस की तो पिच का जो हाईएस्ट रन चेस है वो है 100 का। अभी तक गाइस इस मुकाबले के अंदर जो है ना 100 रनों से ज्यादा रन चेस नहीं हुए हैं। अभी तक यहाँ पे 100 रनों से ज्यादा रन जो है ना चेस यहाँ पे नहीं हुए हैं, जो कि एक बड़ा आंकड़ा है। और यहाँ पे अब बात करें तो गाइस सबसे ज्यादा रन लगाने वाले बल्लेबाज के बारे में अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा रन जो है ना अभी तक यहाँ पे अगर किसी बल्लेबाज ने लगाया है तो वो है दिलशान। दिलशान ने जो है ना अभी तक बहुत ही बढ़िया बल्लेबाजी करी है। और अगर हम बात करें दिलशान की तो पिछले मैच के अंदर दिलशान जो कि श्रीलंका लेजेंड्स की कप्तान है, और अगर हम देखें तो दिलशान ने जो है अभी तक दो मुकाबलों के अंदर सबसे ज्यादा रन बनाए, जहां पे इन्होंने एक सौ बाईस रन बनाए हैं। और वहीं पे अगर देखा जाए तो दूसरे जो बल्लेबाज हैं वो है दिलशान मनावीरा, और इन्होंने जो है ना एक सौ उन्नीस रन बनाए। अगर इसी के साथ देखें तो ऑरेंज कैप जो है दिलशान के पास है। और वहीं पे देखा जाए तो सबसे ज्यादा रन बनाने वाली लिस्ट में Stuart Binny भी मौजूद है, जिन्होंने एक ही इनिंग के अंदर 82 रन बनाए। और अब बात करें सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज की तो वो है कुलासेकरा। कुलासेकरा ने जो है ना दो गेंद दो मुकाबलों के अंदर छह विकेटें इनको मिली है। और साथ ही में बात करें सनत जयसूर्या की तो उन्होंने पिछले मुकाबले के अंदर चार विकेट ली थी। और वहीं पे अगर हम बात करें चरुंदका सिल्वा के तो इन्होंने जो है ना दो इनिंग्स के अंदर चार विकेट लिए। तो अगर आपने एक चीज नोटिस करी होगी तो सबसे ज्यादा रन लगाने वाले बल्लेबाज भी श्रीलंका के ही हैं और सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज भी श्रीलंका के ही हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे श्रीलंका लेजेंड्स की टीम जो है ना पूरे तरीके से यहाँ पे डोमिनेट कर रही है। अर्श कुमार जी हमारे साथ वापिस से बन चुके हैं। कल होगा मैच ही भाई, मुश्किल है, मुश्किल है, मुश्किल है, मुश्किल है। कल अगर देखें तो कल यहाँ पे दूसरा मुकाबला है। कल यहाँ पे बांग्लादेश लेजेंड और न्यूजीलैंड लेजेंड का मुकाबला है।
और अब देखते हैं क्या कुछ होता है। गाइस आप सभी तमाम लोगों का जो है बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस मुकाबले में जुड़े रहने के लिए। सभी के सभी गाइस एक साथ मिलके जो है ना यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा। आप सभी तमाम लोगों का और सभी तमाम दर्शकों का जो है बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस धुआंधार मुकाबले में जुड़े रहने के लिए। और गाइस अगर आप लोगों के मन में कुछ भी सवाल है तो आप पूछ सकते हो। और गाइस सभी के सभी जो एक साथ मिलकर यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। जिन्होंने भी गाइस अभी तक स्ट्रीम को लाइक नहीं किया, सभी के सभी एक साथ मिलकर जो है ना स्ट्रीम को यहाँ पे लाइक कर दीजिए। साथ ही में यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो है ना बेल आइकन को दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं लाइव हूँ अगले मुकाबले में तो आपको जो है ना नोटिफिकेशन आ जाए। भाई ये मैच तो रिजेक्ट हो गया, बिल्कुल बिल्कुल सही कहा। Sachin man of the series बनेगा। देखते सोनम जी कि मैन ऑफ द सीरीज कौन बनते, तेंदुलकर जी बनते हैं या फिर तिलक रत्न दिलशान बनते हैं। कितने बजे से होगा बता दो भाई, ये मैच नहीं होगा, बता रहा हूं मैं। ये मैच हो चुका है पोस्टपोन्ड, बॉन्डेड, रद्द। और अर्श कुमार जी आप हमारी स्ट्रीम को कहां से देख रहे हो यार, ये, ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिए, जरा हमको भी पता चले कि हमारे सब्सक्राइबर कहाँ से हैं। सर इतना बता दीजिए कि वीरेंद्र सहवाग क्यों नहीं खेलते, खेलते हैं, खेल रहे हैं। पूर्मिला देवी जी अगर मैं आपको वीरेंद्र सहवाग जी के बारे में बताऊँ ना, तो वीरेंद्र सहवाग आपको खेलते हुए नजर आएंगे। ये जो सीरीज है ना इसका नाम है रोड सेफ्टी सीरीज, और वीरेंद्र सहवाग जो है आपको लीजेंड्स लीग में खेलते हुए नजर आएंगे। भाई दो सीरीज खेले जाने वाली, ये रोड सेफ्टी है और कुछ टाइम बाद यहाँ पे लीजेंड्स लीग होने वाली, जो कि शायद 18 सितंबर या फिर 20 सितंबर से होने वाली है। अच्छा तो हर्ष कुमार जी पंजाब से हमारे साथ बने हुए हैं और जितने भी लोग गाइस हमारे स्ट्रीम पे आ चुके हैं सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि सभी के सभी गाइस एक साथ मिलकर यहाँ पे जो है ना चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा दीजिएगा। हेलो गुड इवनिंग, अरे क्या हाल है पंकज भाई? पंकज जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं और सीपीएल का भी मैचेस चल रहे हैं। गाइस क्या आप लोग सीपीएल के मैचेस देखना पसंद करोगे? क्या आप यहाँ पे जो है सीपीएल के मैचेस देखना पसंद करोगे, बताओ। सोलह से भाई, चलो प्रिंस भाई ने बता दिया कि सोलह से मैं कंफ्यूज था। और भाई हमारे यहाँ भी बारिश हो रही है, भाई हमारे यहाँ पे भी हो रही है। शंकर मौर्य जी जुड़ चुके हैं और प्रिंस पनवाल जी, एक और एक अभी स्पेशल मैच होने वाले, मुझे पता नहीं उसके बारे में, मैं आपको बता देता हूँ। अभी जो ना स्पेशल मैचेस होने वाले जहाँ पे सौरव गांगुली आपको कप्तानी करते हुए नजर आएंगे और वो स्पेशल मैच कब से है, शायद वो स्पेशल मैच जो है ना बीस तारीख को है। एक बार मैं कंफर्म कर लेता हूँ कि वो स्पेशल मैच कब है। Okay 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 okay, स्पेशल मैच में सौरव गांगुली कैप्टन करने वाले हैं और शायद वो स्पेशल मैच 20 तारीख से मैंने कहीं तो देखा था। और अब 20 तारीख को तो इंडिया ऑस्ट्रेलिया, अभी अभी मैचेस बहुत है यार, बहुत मैचेस है, कंटिन्यू मैचेस है, इतने मैचेस है कि अपन देख नहीं पाएंगे। और गाइस देखा जाए तो भारतीय लीजेंड, भारतीय लीजेंड्स टीम की प्लेइंग 11 भी मुझे बहुत ही मजबूत लग रही है, जो कि रोड सेफ्टी सीरीज का खेल रही है। अगर आप देखें तो गाइस भारतीय टीम की तरफ से आपको नंबर 1 पे खेलते हुए Sachin Tendulkar यहाँ पे नजर आने वाले, जो कि भारतीय लीजेंड्स के कप्तान भी हैं। और Sachin Tendulkar जो है नंबर 1 पे खेलेंगे। वहीं पे अगर आप नंबर 2 पे देखा जाए तो नंबर 2 पे यहाँ पे आपको Naman Ojha खेलते हुए नजर आएंगे। तो अगर आप देखें तो Sachin Tendulkar और Sachin Tendulkar के साथ साथ यहाँ पे जो Naman Ojha जो है ना, आपको यहाँ पे सलामी बल्लेबाज के तौर पे नजर आने वाले हैं। सलामी बल्लेबाज के तौर पे आपको Sachin Tendulkar और Sachin Tendulkar के साथ साथ आपको Naman Ojha नजर आएंगे। वहीं पे अगर आप नंबर 3 पे देखें तो नंबर 3 पे आपको मिस्टर आईपीएल, जी हाँ, Suresh Raina, जो कि मिस्टर आईपीएल हैं, जो कि आपको नंबर 3 पे खेलते हुए यहाँ पे Suresh Raina नजर आएंगे। इन्होंने जो है ना आईपीएल के अंदर चेन्नई के लिए काफी रन बनाए हैं और नंबर 3 पे जो है ना आपको Suresh Raina खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि यहाँ पे खेलेंगे नंबर 3 पे। वहीं पे अगर आप नंबर 4 पे देखें ना तो नंबर 4 पे खेलते हुए यहाँ पे आज के इस मुकाबले के अंदर आपको Yuvraj Singh नजर आएंगे। और आपको याद होगा Yuvraj Singh ने जो है ना 6 गेंदों में 6 छक्के लगाए थे स्टुअर्ट ब्रॉड को, जो कि खेलेंगे नंबर 6 पे। और नंबर 4 पे कल मैच किसका, कल बांग्लादेश लीजेंड का मैच है और न्यूजीलैंड लीजेंड्स का मैच है। और वहीं पे अगर आप नंबर 5 पे देखें तो नंबर 5 पे आपको भारतीय लीजेंड्स की टीम की तरफ से Yusuf Pathan खेलते हुए नजर आने वाले हैं, जो कि नंबर 5 पे खेलेंगे यहाँ पे Yusuf Pathan. और Yusuf Pathan भी जो है ना बड़े बड़े शॉट्स और चौके छक्के लगाने में यहाँ पे माहिर है, जो कि आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर 5 पे खेलेंगे। वहीं पे अगर आप नंबर 6 पे देखें तो नंबर 6 पे आपको Irfan Pathan नजर आएंगे। Irfan Pathan आजकल जो है हमारे साथ Commentary बॉक्स में Commentary करते हैं और इनकी बहुत इच्छा थी लीजेंड्स लीग खेलने की, तो मैंने कहा चलिए आप चले जाइए लीजेंड्स लीग के अंदर, Commentary का जिम्मा हम संभालेंगे। और अभी आप Commentary मेरी इसलिए सुन रहे हो क्योंकि Irfan Pathan खेल रहे हैं। और नंबर 6 पे खेलते हुए आपको Irfan Pathan यहाँ पे नजर आएंगे। वहीं पे अगर आप नंबर 7 पे देखें ना तो नंबर 7 पे आपको खेलते हुए Stuart Binny नजर आएंगे। पिछला मुकाबला जो है ना भारतीय लीजेंड्स की टीम जो है जीती थी और उस मुकाबले के अंदर जो है ना Stuart Binny ने बहुत ही बढ़िया बल्लेबाजी करी थी।
और कहीं ना कहीं आज भी जो है ना Stuart Binny के बल्ले से एक बड़ी पारी की उम्मीद रहेंगी, जो कि खेलेंगे नंबर सात पे। वहीं पे अगर आप नंबर आठ पे देखें ना तो नंबर आठ पे आपको Manpreet Gony नजर आएंगे और Manpreet Gony ने जो है ना आईपीएल के अंदर चेन्नई के लिए खेल चुके हैं। नंबर नौ पे आपको Munaf Patel नजर आएंगे, नंबर दस पे Rahul Sharma और नंबर ग्यारह पे Pragyan Ojha. तो ये जो है ना भारतीय लीजेंड्स टीम की प्लेइंग इलेवन रहेंगी। और अगर आप देखें तो भारतीय टीम की जो प्लेइंग इलेवन है बहुत मजबूत है। अगर आप देखें तो यहाँ पे Sachin Tendulkar नंबर एक, नंबर दो पे Naman Ojha, नंबर तीन Suresh Raina, चार पे Yuvraj Singh, पांच पे Yusuf Pathan, छह पे Irfan Pathan, सात पे Stuart Binny, आठ पे Manpreet Gony, नौ पे Munaf Patel, दस पे Rahul Sharma और नंबर ग्यारह पे आपको नजर आएंगे Pragyan Ojha. और आप देखते हैं, और वहीं पे अगर आप देखें तो भाई भारतीय टीम के पास जो है ना गेंदबाजी में विकल्प बहुत है। और रोहन प्लेस कह रहे हैं कि भाई मेरा कैप्टन Sachin Tendulkar है। जी हाँ रोहन प्लेस जी, और रोहन प्लेस जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। तो गाइज आप सभी तमाम लोग भी जो है ना चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा दीजिएगा। और ए के फोर सेवन पंकज जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और बेल आइकन को दबाने के लिए। और लक्ष्मी प्रिया जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ लगातार बने रहने के लिए। अगर आप देखें तो भाई Suresh Raina के लिए मुझे थोड़ा सा बुरा लगता है यार, मतलब Suresh Raina ने चेन्नई को काफी बार मुकाबले जिताए हैं, लेकिन दो हज़ार के बाईस के आईपीएल में Suresh Raina को टीम में ही शामिल नहीं किया गया और भाई पैसों की जरूरत पड़ गई थी Suresh Raina को, इस वजह से वो लेजेंड्स लीग खेल रहे हैं। ये क्रिकेट कुछ भी करवा सकता है। आपका नाम बताओ। आ, शंकर जी मेरा नाम है यहाँ पे आयुष शर्मा जी, शर्मा जी। आ, आयान मौज मस्ती धमाका भी जुड़ चुके हैं हमारे साथ। सीपीएल, सीपीएल गए देखो मैं आपको बता दूं, अगर आप लोगों को सारे मुकाबले यहाँ पे लाइव देखने हैं ना तो गाइस आपको जो है मैं चैट के अंदर लिंक डाल दे रहा हूँ Deltin 7 ऐप का। ये एक ऐसी यहाँ पे जहाँ पे जो है ना आप सारे मुकाबले बिल्कुल लाइव देख सकते हो, बिल्कुल फ्री में, एक भी पैसा भी नहीं लगेगा। तो फटाफट से जो है Deltin 7 ऐप को डाउनलोड कीजिए, लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। फटाफट से जो है साइन अप कीजिएगा। साथ ही में जो है ना आप मुकाबले को फ्री में देख सकते हो और साथ ही में जो है ना आप यहाँ पे मुकाबले को देखते देखते पैसे भी कमा सकते हो। भाई टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप अगले महीने है क्या? अक्टूबर में है, मतलब अगले महीने। और भारत और पाकिस्तान का जो मुकाबला है वो यहाँ पे खेला जाएगा अट्ठाईस अक्टूबर को वर्ल्ड कप के अंदर। और अगर हम देखें तो भाई Yuvraj Singh, Yuvraj Singh को हम कैसे भूल सकते हो?
Excellent commentary, thank you Rajesh ji. और गाइस हाँ, हमको मैं आपको बता दूं हमारे इस चैनल पे sixty five thousand two hundred subscribers होने वाले, मात्र बारह सब्सक्राइबर्स हमें बचे हुए हैं। तो गाइस लगभग चार सौ लोग हमारे स्ट्रीम पे देख रहे हैं। चार सौ में से जो कोई भी बारह बंदे सबसे पहले यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे हम उनको देंगे शॉर्ट आउट। मैच होगा क्या आज भाई? मैच तो मुश्किल है। और शंकर मोरे जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और बेल आइकन को दबाने के लिए। और हुक्म राम जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, तो जितने लोग भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं आप सभी तमाम लोगों का और सभी तमाम दर्शकों का जो है बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। और देखते हैं क्या कुछ यहाँ पे होता है। और अभी वर्ल्ड कप के क्वालिफायर्स मैच भी होने वाले हैं और वो भी देखना होगा कि वर्ल्ड कप के क्वालिफायर्स मैच कौन जीतता है। क्या लगता है इस वर्ल्ड कप के क्वालिफायर्स मैच कौन जीतेगा? अभी क्वालिफायर्स मैच होने वाले हैं, जैसे एशिया कप में हांगकांग क्वालिफाई करके आई थी वैसे ही जो है ना होगी कुछ टीम जो क्वालिफाई करके आएगी। आप देखते हैं मैच कब होगा भाई, मैच को टाइम है अभी, मुश्किल है मैच होगा। When match will be start, Rajesh भैया जी मैच यहाँ पे स्टार्ट होने के चांसेस काफी कम है, बहुत ही कम चांसेस यहाँ पे लग रहा है कि मैच यहाँ पे वापस से शुरू होगा। एम एस धोनी नहीं खेलेगा भाई। देखो महेंद्र सिंह धोनी आपको लेजेंड्स लीग के अंदर तब खेलते हुए नजर आएंगे जब यहाँ पे महेंद्र सिंह धोनी जो है ना पूरे फॉर्मेट से रिटायरमेंट ले लेंगे। अगर यहाँ पे महेंद्र सिंह धोनी जो है ना रिटायरमेंट ले लेते हैं आईपीएल से, तो आपको जो है ना फिर वो लेजेंड्स लीग में खेलते हुए नजर आएंगे। आप सभी को हिंदी दिवस की बहुत बहुत शुक्रिया। सुनील दैया जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया जुड़े रहने के लिए। और जितने लोग भी इस चैनल पे जुड़ते जाते हैं चैनल को भी सब्सक्राइब करते जाइए और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। भाई कौन सा चैनल पे आता है मैच? गाइस देखो मैं आप लोगों को बता दूं लगभग चार सौ लोग हमारे स्ट्रीम पे जुड़ चुके हैं। अगर गाइस आप लोगों को सारे मैचेस बिल्कुल फ्री में देखने हैं ना तो गाइस आपको मैं चैट बॉक्स के अंदर एक लिंक डाल रहा हूं, साथ ही मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर भी चैट बॉक्स मतलब लिंक डाला हुआ है Deltin 7 ऐप का। ये एक ऐसी ऐप है जहां पे आप मुकाबले को फ्री में देख सकते हो, साथ ही में जो है ना आप मुकाबले को देखते देखते पैसे भी कमा सकते हो। तो one of the best application है Deltin 7। यहाँ पे आप सारे मुकाबले बिल्कुल लाइव देख सकते हो, साथ ही में पैसे भी कमा सकते हो। तो गाइस फटाफट से डाउनलोड कीजिए Deltin 7 ऐप को, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन के अंदर और साथ ही में चैट बॉक्स के अंदर। लेकिन आपको गाइस पहले Deltin 7 ऐप को डाउनलोड करना होगा, उसके बाद आपको साइन अप क्रिएट साइन अप करना होगा और आईडी क्रिएट करनी होगी, उसके बाद आप मुकाबले को फ्री में देख पाओगे। तो फटाफट से जाइए Deltin 7 ऐप पे।
और वहीं पे अगर हम बात करें पिच के बारे में, उसके पहले अगर हम देखें तो गाइस सबसे ज्यादा रन जो है ना अभी तक रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज के अंदर बना है तिलक रत्न दिलशान ने। दिलशान ने अभी तक के दो पारियों के अंदर एक सौ बाईस रन बनाए हैं। और दूसरे जो बल्लेबाज है वो है दुलशन मानवीरा, ये भी श्रीलंका के ही है, इन्होंने दो पारियों के अंदर एक सौ उन्नीस रन बनाए हैं। और तीसरे जो खिलाड़ी है वो है Stuart Binny, इन्होंने एक पारी के अंदर बयासी रन बनाए। और सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज की बात करें तो सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज है कुलासेकरा, इन्होंने दो पारियों के अंदर छह विकेट लिए हैं। और दूसरे जो खिलाड़ी है वो है सनत जयसूर्या, इन्होंने एक पारी के अंदर चार विकेट लिए हैं। और दूसरे तीसरे जो गेंदबाज है वो है चतुरंगा द सिल्वा। अगर आप देखें ना तो ऑरेंज कैप भी यहाँ पे श्रीलंका के पास है और साथ ही में जो पर्पल कैप है वो है श्रीलंका के पास, तो दोनों ही कैप जो है ना श्रीलंका के पास है। सर मैच होने के कितने परसेंट चांसेस है? भाई सेवन मतलब नब्बे प्रतिशत चांसेस है कि मैच नहीं होगा। Sir there is any facility for drive for cricket ground if rain stop, pray to God. Rajesh Shah no no मतलब नो, मैच यहाँ पे होने के चांसेस बहुत ही कम है। सचिन के साथ Irfan Pathan को ओपनिंग करना चाहिए। भाई देखो Irfan Pathan जो है ना, आपकी बहुत अच्छी है बात कही आपने सोनम जी, ये सवाल मुझसे अभी तक किसी ने भी नहीं पूछा, लेकिन देखो Sachin Tendulkar का तो समझ में आता है कि वो ओपनिंग पे खेलते हैं, लेकिन Irfan Pathan एक तरीके से जो है ना फिनिशर वाले बल्लेबाज हैं। अगर आप जैसे कि Irfan Pathan को आप पहले बल्लेबाजी करने के लिए भेजोगे तो फिर भाई वो टुचुक टाचुक खेलेंगे, और Irfan Pathan और Yusuf Pathan ऐसे खिलाड़ी है जो कि तेज गति से रन लगाने वाले बल्लेबाज हैं। तो भाई शुरुआत करने के लिए तो Sachin Tendulkar और Naman Ojha ही ठीक है। और प्रतीक जी भी हमारे साथ बन चुके हैं और सुनील दहिया जी भी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बने रहने के लिए। तो जितने भी लोग गए हमारे साथ बन चुके हैं सभी तमाम लोगों का जो है बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और बेल आइकन को दबाने के लिए। अगर आप देखें तो भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन कुछ ये रहेंगे। उसके पहले आपको मैं पिच रिपोर्ट भी यहाँ पे बता देता हूँ कि क्या कुछ पिच रिपोर्ट यहाँ पे रहेंगी, क्योंकि आज का मुकाबला जो है कानपुर पे खेला जाने वाला है। बहरहाल तो बारिश यहाँ पे आ रही है। India Legends बनाम West Indies Legend का मुकाबला है। अगर हम बात करें पिच के बारे में तो गाइस देख लेते हैं पिच रिपोर्ट क्या कहती है। तो गाइस अगर आप देखें ना तो जो कोई भी टीम पहले पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है इस मुकाबले के अंदर वो एक सौ बयालीस रन बनाती है, और जो कोई भी टीम दूसरे पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो जो है ना आपको एक सौ तेईस रन बनाती है। तो अगर आप देखें और गाइस अगर देखा जाए तो एवरेज फर्स्ट इनिंग जो स्कोर है वो यहाँ पे 142 का है और जो कोई भी टीम दूसरे पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 123 रन बनाती है। कहीं ना कहीं अगर आप देखें ना तो गाइस जो कोई भी टीम पहले बल्लेबाजी करती है वो 142 रन बनाती है और जो कोई भी टीम जो है दूसरे पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 123 रन बनाती है। और अगर हम बात करें पिच के हाईएस्ट टोटल की तो पिच का जो हाईएस्ट टोटल है वो यहाँ पे 218 का है। अभी तक गाइस इस मैदान के ऊपर, इस पिच के ऊपर जो ना 218 रनों से ज्यादा रन नहीं बने हैं। अगर आज यहाँ पे भारतीय लीजेंड्स की टीम या फिर श्रीलंका लेजेंड्स की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए 218 रन बना लेती है तो एक नया रिकॉर्ड बन जाएगा इस पिच के ऊपर। और बात करें हाईएस्ट रन चेस की तो पिच का जो हाईएस्ट रन चेस है वो यहाँ पे है 100 रन एक विक, एक विकेट के नुकसान पे। अभी तक गाइस इस मैदान के ऊपर जो है ना 100 रनों से भी ज्यादा रन चेस नहीं हुए हैं। और बात करें भारतीय टीम की प्लेइंग 11 के बारे में तो ये रही, कपिल देव नहीं खेलेंगे भाई, अब तो कपिल देव की उम्र हो चुकी है यार, कपिल देव का तो खेलने का सवाल ही नहीं पैदा होता। अगर आप देखें तो गाइस भारतीय टीम की तरफ से आपको नंबर एक पे खेलते हुए Sachin Tendulkar यहाँ पे नजर आने वाले हैं, जो कि आज के इस मुकाबले के अंदर खेलेंगे नंबर एक पे Sachin Tendulkar. वहीं पे अगर आप नंबर दो पे देखें तो नंबर दो पे आपको Naman Ojha नजर आएंगे। तो पारी की शुरुआत करते हुए आपको Sachin Tendulkar और Sachin Tendulkar के साथ साथ यहाँ पे Naman Ojha नजर आएंगे जो कि पारी की शुरुआत करेंगे। और नंबर तीन पे देखा जाए तो नंबर तीन पे Suresh Raina नजर आएंगे। Suresh Raina जो कि मिस्टर आईपीएल है, इन्होंने चेन्नई के लिए काफी बार मुकाबले जीता है चेन्नई को। और आज के इस मुकाबले के अंदर आपको जो है ना Suresh Raina नंबर तीन पे जो है बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे आज के इस मुकाबले के अंदर। वहीं पे अगर आप नंबर चार पे देखें ना तो नंबर चार पे आपको Yuvraj Singh नजर आएंगे। और Yuvraj Singh आपको याद होगा इन्होंने छह गेंदों पे छह छक्के लगाए थे। और नंबर चार पे खेलते हुए आपको Yuvraj Singh नजर आएंगे। रैना ओपनिंग करेगा जी नहीं राहुल भाई। और फ्रूट सप्लायर भैया का कमेंट आया कि ये टीम एशिया कप भी जीत लेती। भाई देखो मैं आपको बता दूं, देखो ये जो है ना लीजेंड्स लीग, ये एक तरीके से लीजेंड्स लोगों के लिए है। और यहाँ पे जितने भी लोग हैं, जितने भी प्लेयर्स हैं, इन्होंने इंटरनेशनल मैचों से, डोमेस्टिक मैचों से रिटायरमेंट ले चुके हैं। और साथ ही में यहाँ पे जो गेंद है ना वो भी बहुत धीमे धीमे आती है और बाउंड्री भी बहुत छोटी है। और जो एशिया कप के मैच थे ना वहाँ की बाउंड्री बहुत बड़ी है, यहाँ की बाउंड्री तो भाई पच-, पचास मीटर की बाउंड्री रहती है और एशिया कप में तो पैंसठ मीटर की बाउंड्री थी। तो बहुत सारी चीजें यार, ऐसे आप नहीं बोल सकते कि भाई ये टीम एशिया कप भी जीत लेती। अगर आप देखोगे तो एशिया कप में विराट कोहली ने अच्छा खेला, बड़े बड़े चौके छक्के लगाए। वैसे चौके छक्के भाई ना ही Suresh Raina लगा सकते इस उम्र में, ना ही Yuvraj Singh लगा सकते हैं।
जहीर खान की कमी खल गई। अरे सोनम जी, ये जहीर खान की याद दिला दी तुमने तो। पहले यार मैं एक बार प्लेइंग इलेवन बता देता हूँ, उसके बाद मैं आप लोगों के चैट्स पढ़ूंगा, वरना मैं सोनम जी के चैट पढ़ता हूँ फिर मैं सब कुछ भूल जाता हूँ। और गाइस मैं आपको बता दूं हमारे sixty five thousand two hundred subscribers पूरे होने वाले हैं और हमको जो है ना मात्र तीन ही सब्सक्राइबर चाहिए हैं, तो लगभग तीन सौ लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो सभी के सभी गाइस एक साथ मिलके जो है ना यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मात्र तीन सब्सक्राइबर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मतलब तीन सौ लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मात्र तीन सब्सक्राइबर चाहिए। उसके बाद हमारे sixty five thousand two hundred subscriber हो जाएंगे। तो जो कोई भी तीन बंदे सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करेंगे उनको हम देंगे शॉर्ट आउट। कोमल यादव जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। सहवाग क्यों नहीं खेल रहे हैं? कोमल यादव जी सहवाग खेलेंगे, खेलेंगे सहवाग, लेकिन अभी नहीं। और अगर आप देखें तो भारतीय लीजेंड्स टीम की प्लेइंग इलेवन कुछ ये रहेंगी, जहां पे नंबर एक पे खेलते हुए आपको Sachin Tendulkar नजर आएंगे आज के इस मुकाबले के अंदर, जो कि पारी की शुरुआत करेंगे सलामी सलामी बल्लेबाज के तौर पे। वहीं पे अगर आप नंबर दो पे देखें तो नंबर दो पे आपको Naman Ojha नजर आएंगे, तो सलामी बल्लेबाज रहेंगे Sachin Tendulkar और Sachin Tendulkar के साथ यहाँ पे रहेंगे Naman Ojha. वहीं पे अगर आप नंबर तीन पे देखें तो नंबर तीन पे आपको मिस्टर आईपीएल Suresh Raina यहाँ पे नजर आएंगे। Suresh Raina जो कि बड़े बड़े शॉट्स और चौके छक्के लगाने में माहिर है। आईपीएल के अंदर इन्होंने काफी बार चेन्नई को जिताया है और काफी रन्स भी लगाए हैं और कहीं ना कहीं चेन्नई की टीम को इनको खिलाना चाहिए था, खरीदना चाहिए था। वहीं पे अगर आप नंबर चार पे देखें तो नंबर चार पे आपको Suresh Raina के बाद यहाँ पे नजर आने वाली है Yuvraj Singh, और Yuvraj Singh जो है ना यहाँ पे नंबर चार पे खेलेंगे और Yuvraj Singh ने जो है ना छह गेंदों में छह छक्के लगाए थे स्टुअर्ट ब्रॉड को, और वो हम कैसे भूल सकते हैं। और आज के इस मुकाबले के अंदर भी आपको जो है ना Yuvraj Singh नंबर चार पे खेलते नजर आएंगे। अब देखना यहाँ पे दिलचस्प रहेगा Yuvraj Singh आज के इस मुकाबले के अंदर कितने रन यहाँ पे बना पाते हैं। तो नंबर चार पे खेलेंगे आज के इस मुकाबले के अंदर Yuvraj Singh. वहीं पे अगर आप नंबर पांच पे देखें तो नंबर पांच पे खेलते हुए आपको Yusuf Pathan नजर आएंगे और Yusuf Pathan भी जो है बड़े बड़े शॉट्स और चौके छक्के लगाने में माहिर हैं। और आज के इस मुकाबले के अंदर खेलेंगे नंबर पांच पे Yusuf Pathan. नंबर पांच पे यहाँ पे खेलने वाले Yusuf Pathan. और वहीं पे नंबर छह पे देखा जाए तो नंबर छह पे खेलते हुए आपको Irfan Pathan नजर आएंगे। और Irfan Pathan जो है ना बड़े बड़े शॉट्स और चौके छक्के लगाने में माहिर है। और Irfan Pathan जो है ना बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी भी कर सकते हैं, जो कि खेलेंगे नंबर छह पे Irfan Pathan. और वहीं पे नंबर सात पे देखा जाए तो नंबर सात पे खेलते हुए आपको Stuart Binny नजर आएंगे। पिछला मुकाबला जो है भारतीय लीजेंड्स की टीम जीती थी, उसमें जो है ना Stuart Binny का बहुत बड़ा हाथ था। और आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर सात पे फिनिशर के तौर पे Stuart Binny यहाँ पे नजर आएंगे। वहीं पे नंबर आठ पे देखा जाए तो नंबर आठ पे Manpreet Gony नजर आने वाले हैं और Manpreet Gony ने जो है ना आईपीएल के अंदर चेन्नई के लिए खेल चुके हैं। और वहीं पे अगर आप नंबर नौ, नंबर नौ पे देखें तो नंबर नौ पे आपको Munaf Patel नजर आने वाले हैं और Munaf Patel जो है ना बड़े बड़े शॉट्स और चौके छक्के लगाने में यहाँ पे माहिर हैं, जो कि खेलेंगे नंबर नौ पे। और नंबर दस पे खेलेंगे Rahul Sharma. Rahul Sharma जो है ना आईपीएल के अंदर पुणे वॉरियर्स इंडिया के लिए खेलते थे और एक बार जब रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और पुणे वॉरियर्स इंडिया का मैच खेला गया था तब जो है ना यहाँ पे आ, क्रिस गेल ने पांच गेंदों में पांच छक्के यहाँ पे लगाए थे Rahul Sharma को और उसके बाद से जो है ना Rahul Sharma का करियर खत्म हो गया था। और ये जो है लेजेंड्स लीग की टीम का हिस्सा है और नंबर दस पे खेलते हुए आपको नजर आएंगे Rahul Sharma और नंबर ग्यारह पे आपको नजर आएंगे Pragyan Ojha. इसी बीच यूवी जी ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है और फ्रूट सप्लायर जी ने चैनल को सब्सक्राइब किया है। तो गाइज आप सभी लोग भी जो है ना फटाफट से यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद यहाँ पे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जब भी मैं लाइव आऊँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। और मिस्टेरियस लैंड जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया जुड़े रहने के लिए। अगर आप देखें ना तो भारतीय टीम के पास गेंदबाजी में बहुत सारे विकल्प हैं, जहाँ पे Rahul Sharma और Pragyan Ojha स्पिनर है। और बात करें फास्ट गेंदबाजों की तो वहां पे Manpreet Gony, Munaf Patel, Stuart Binny, Irfan Pathan, Irfan Pathan मौजूद है। ये तो छह गेंदबाज ऐसे ही हो गए। उसके बाद Yuvraj Singh भी थोड़ी बहुत गेंदबाजी कर लेते हैं। लगभग सात गेंदबाजों के साथ भारतीय लेजेंड्स की टीम यहाँ पे खेलेगी। और बात करें तो भाई Suresh Raina और Yuvraj Singh ये दोनों ऐसे बल्लेबाज हैं जो कि बड़े बड़े शॉट्स और चौके छक्के लगाने में यहाँ पे माहिर हैं। अब देखना वाल, वाली बात रही कौन सा टीम इस मुकाबले को जीतेगी। क्या लगता है कि भारतीय लेजेंड्स या फिर West Indies legend कौन जीतेगा? आ, कितना टाइम हो गया भाई? इस वक्त जो टाइम है वो है साढ़े आठ। और गाइज आप लोग जो है ना चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा दीजिएगा। और कोमल यादव जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो है ना गाइज आप बेल आइकन को भी यहाँ पे दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं आप अगले अगले मुकाबले में लाइव आऊँ तो आपको जो है ना नोटिफिकेशन आ जाए। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो है ना बेल आइकन को दबाना बहुत जरूरी है। इसलिए गाइस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आप सभी लोग जो है बेल आइकन को यहाँ पे दबा दीजिएगा। और अगर आप लोगों के मन में कुछ भी सवाल है तो आप नीचे पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स के अंदर, मैं जो है आप लोगों के सारे सवालों के जवाब दे दूंगा। भाई लोग परेशान न हो, मैच नहीं, आज मौसम ठीक नहीं है, लेकिन ये लोग और अली अकोर रहमान जी हुए। और अब देखते हैं क्या कुछ होता है। ऑल इंडिया किसान भाई कोई फ्रूट है तो कॉल करो। Okay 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 guys, अगर आप लोगों के में कुछ भी सवाल है इस लाइव मैच से रिलेटेड तो आप लोग जो है नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ लीजिए, मैं जो है आप लोगों के सारे सवालों के यहाँ पे जवाब दूंगा। और गाइस अगर आप लोगों के मन में कुछ भी यहाँ पे सवाल है तो पूछ लीजिए। कब शुरू होगी अलोन गेमिंग भाई? देखो इस मुकाबले के बारे में आपको मैं बताऊं ना तो बहुत ही कम चांसेस यहाँ पे लग रहे कि मुकाबला यहाँ पे शुरू होगा। और बात करें गाइस यहाँ पे कप्तानों की, तो भारतीय टीम के जो कप्तान है वो यहाँ पे है Sachin Tendulkar. और वहीं पे अगर आप वेस्ट इंडीज लीजेंड की टीम के कप्तान के बारे में बात करें तो वो यहाँ पे है ब्रेन लारा। एक समय पे आप देखते हैं क्या कुछ यहाँ पे होता है और कौन से टीम जो है इस मुकाबले को जीतती है। टॉस कब होगा भाई? टॉस भी नहीं होगा, मैच भी नहीं होगा। मैच कब चलेगा भाई? मैच पोस्टपोन्ड हो चुका है। टॉस कब होगा? सोनो एंटरटेनमेंट ही नहीं होगा। और गाइस अभी जो है ना हम लोग यहाँ पे सीपीएल के मैच कवर कर रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा दीजिएगा। मैच होगा या नहीं? बिल्कुल होगा। और गाइस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो है ना बेल आइकन को यहाँ पे आप दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं लाइव आऊँ तो यहाँ पे नोटिफिकेशन आ जाए। आप देखते हैं क्या कुछ होता है, कौन जीतता है। टॉस कब होगा भाई? टॉस भी नहीं होगा, मैच भी नहीं होगा। मैं आपको पहले ही बता दूं, ना ही टॉस होगा ना ही मैच होगा। रद्द हो गया क्या? बिल्कुल हेमराज जी, मैच यहाँ पे रद्द हो चुका है। और गाइस अगर आप लोगों के मन में कुछ भी सवाल है तो आप फटाफट से पूछ लीजिए। और गाइस हमारे sixty five thousand two hundred subscribers होने वाले हैं, तो सभी के सभी जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अच्छा लग रहा है वो करेगा कि बंद कर दो। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा दीजिए। हम और गाइस अगर आप लोग को कुछ भी पूछना है तो आप लोग फटाफट से जो है यहाँ पे पूछ लीजिए। और ये गाइस सीपीएल के मैचेस चल रहे हैं। और गाइस आगे की जो Commentary है ना, हमारे सहायक कमेंटेटर आपके साथ लेके जुड़ेंगे लेजेंड्स लीग की Commentary. और गाइस आप जो है ना यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही में बेल आइकन को यहाँ पे दबा दीजिए ताकि जब भी मैं लाइव आऊँ तो नोटिफिकेशन आ जाए। पंत की जगह संजू को वर्ल्ड कप में खेलना चाहिए था भैया, वो सब तो पता नहीं है। मैच कब शुरू होगा भाई? मैच यहाँ पे शुरू नहीं होगा। और आगे की Commentary जो है हमारे शर्मा जी लेके जुड़ेंगे, तो शर्मा जी यहाँ पे आ जाइए मैदान में और कर लीजिए।
हेलो गाइस, मैं हूँ शर्मा जी और यहाँ पर अगर आपके साथ जुड़ा हुआ हूँ इस मैच की अपडेट लेकर जमाइका तलावाज बनाम एस के एन पी का। और इस समय अगर देखा जाए तो जमा जमाइका तलावाज के जो है छियासी रनों पे चार विकेट्स गिर चुके हैं। और मौजूदा रन रेट की बात करें तो यहाँ पर मौजूदा रन रेट इस समय छः दशमलव छः दो का चल रहा है। काफ़ी धीमा यहाँ पर जो है चल रहा है। फिर शुरुआत काफ़ी बढ़िया करी थी जमाइका तलावाज ने, पर उसके बाद जो यहाँ पर विकेट्स वगैरह गिरते हुई दिखी और उसी के चलते यहाँ पर काफ़ी प्रेशर यहाँ पर जो है अभी इस समय जमाइका तलावाज के ऊपर नजर आ रहा है। देखते कितने रन यहाँ पर जो है जमाइका तलावाज की टीम बनाने में सफल हो पाती। काफ़ी रोचक यहाँ पर ये मुकाबला रहने वाला है और देखते अब किस प्रकार से यहाँ पर खेल चलता है। फिलहाल यहाँ पर दो गेंदें हो चुकी है और दो गेंदों में यहाँ पर कोई भी रन नहीं आया है। काफ़ी यहाँ पर जो है प्रेशर में नजर आ रही है। क्या लगता है गाइस जमाइका तलावाज की टीम जीतेंगी या फिर जो है टोबैगो नाइट राइडर्स? क्या लगता है आपको? एक बार जो है कमेंट करके जरूर से बता देना। उसी के साथ इस ओवर की तीसरी गेंद यहाँ पर हल्के हाथों से खेल दिया है, लेग साइड की ओर खेलते यहाँ पर एक रन की मांग की है। एक रन यहाँ पर जो है आसानी से मिल जाएंगे। उसी के साथ अगर हम भाव की बात करें तो यहाँ पर भाव चल रहा है इस समय पर 52 53, काफ़ी धीमा यहाँ पर एक खेल चल रहा है। देखते हैं कौन सी टीम आज जो है इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में सफल हो पाती है। और उसी के साथ यहाँ पर जो है इस ओवर की तीसरी गेंद थी और हल्के हाथों से खेल दिया लेग साइड की ओर खेलते यहाँ पर एक रन की मांग की है। एक रन यहाँ पर जो है आसानी से मिल जाएगा। अच्छा, और यहाँ पर काजल जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हेलो काजल। और यहाँ पर मेरा दिल तोड़ दिया मैच की हा, हा, इस हार ने, इसलिए आज का खाना मैंने भी छोड़ दिया। ओ भाई, तेरह दशमलव चार ओवर के बाद जो अट्ठासी रन यहाँ पर हुए, चार विकेट यहाँ पर गिरी है। रायमन रैफर यहाँ पर मौजूद है और फैबन आयलन यहाँ पर जो है बल्लेबाजी के लिए आए। पार्टनरशिप की बात करें तो चार गेंदों में जो है मात्र दो रनों की यहाँ पर पार्टनरशिप देखने को मिल रही है। देखते हैं किस प्रकार से खेल चलता है, क्या कुछ इस मुकाबले में होता है। काफी रोचक ये मुकाबला रहेगा। और उसके साथ इस ओवर की पांचवी गेंद यहाँ पर बढ़िया गेंद थी जिन अकेला जनंजया की, पर यहाँ पर जो है राइफल ने लगा दिया है चौका, कट लगाया है, काफी बढ़िया ये दिशा में शॉट और कोई फील्डर वहां पर मौजूद नहीं था, इसी के चलते यहाँ पर जो है चौका मिल जाएगा। और यहाँ पर जो है जिस टीम को जितना हो मैच अगर आ, मेरे भाई यहाँ पर हमारे साथ ए के फ्रूट्स कहते हुए कि जिस टीम को जीतना हो मैच अगर वो छोड़े छोड़ दे कैच तो दिल में पड़ जाता है दरार, खो जाता है दिन भर का चैन और करार। जी भाई बिल्कुल सही कहा आपने। और अभी तो फिलहाल कोई कैचेस यहाँ पर छूटी नहीं है। अब देखते हैं यहाँ पर काफ़ी रोचक ये मुकाबला और कौन सी टीम आपको आपको लगती है जीतेंगी, जमाइका तलावाज या एस के एन पी? एक बार जो है कमेंट करके जरूर से बता दीजिएगा। भाई आ, यह match West Indies Premier League है क्या? जी भाई बिल्कुल। आपको क्या लगता है गाइस कौन सी टीम यहाँ पर इस मुकाबले को जीतेंगे? एक बार जो है कमेंट करके जरूर से बता दीजिएगा। काफ़ी रोचक यहाँ पर मुकाबला है। और साथ ही साथ यहाँ पर अगर देखा जाए तो इस समय आपके सामने जो है स्कोर आपको पता होगा क्या कुछ यहाँ पर जो है स्कोर चल रहा है।
और नहीं पता है तो मैं आपको जो है बता देता हूँ। थोड़ा सा जो है इंतजार करिए, हम जो है अपना मुकाबला जो है यहाँ पर लाइव मैचेस के साथ शुरू कर रहे हैं। आईपीएल क्यों नहीं दिखाया जा, दिखाते हैं आप लोग, सब कुछ दिखाते हैं मेरे भाई। और इस समय जमाइका तलावास की टीम की अगर हम बात करें तो अखिल धनंजय यहाँ पर जो है गेंदबाजी कर रहे हैं और फिलहाल यहाँ पर जो है चार ओवर उन्होंने डाले, बारह रन दिए और चौबीस रन दिए और एक विकेट यहाँ पर जो है मिला है। इस समय चौदह ओवरों का खेल हो चुका है समाप्त। नाइन्टी टू रन पर यहाँ पर चार विकेट के नुकसान पर जमाइका तलावास की टीम यहाँ से जो है वापसी करनी होगी। शुरुआत में जो है बढ़िया शुरुआत यहाँ पर मिली थी, पर उसके बाद जो है खेल काफी साधारण सा रहा है। इस समय राशिद खान को यहाँ पर गेंदबाजी के लिए बुलाया गया, जिन्होंने दो गेंद दो ओवर डाली है और तीन रन मात्र दिए और एक विकेट यहाँ पर लिया। फैब एलन होंगे यहाँ पर सामना करते हुए और देखते हैं अब फैब एलन यहाँ पर जो है क्या विकेट्स ले पाते, आ, बड़े रन बना पाते राशिद खान की गेंदबाजी पर। सचिन का स्कोर, मेरे भाई सचिन अभी यहाँ पर फिलहाल खेल नहीं रहे आज के इस मुकाबले में, और वो जो मुकाबला लेजेंड्स लीग का वहाँ पर वो <coughs> अबॉन्डेड हो चुका है। और इस ओवर की पहली गेंद यहाँ पर बल्ला घुमाया है, यहाँ पर एम्पायर का खुश होंगे जी नहीं, एम्पायर का यहाँ पर इशारा नॉट आउट का आता हुआ। अपील काफी जोरदार हुई थी और इस समय जो है जिस प्रकार से यहाँ पर फील्ड लगाई गई है, काफी प्लेयर्स यहाँ पर जो है बल्लेबाज को घेर के रखे, काफी यहाँ पर जो है दबाव बनाया जा रहा है बल्लेबाज के ऊपर। और राशिद खान यहाँ पर जो है गेंदबाजी कर रहे हैं। इस ओवर की दूसरी गेंद गुगली गेंद यहाँ पर डालते हुए नजर आ रहे हैं और बल्लेबाज यहाँ पर बड़ा शॉट लगाना चाहते थे इस गेंद पर फैब एलन पर यहाँ पर जो है मात्र सिंगल ही मिल पाएगा। उसी के साथ धीमा धीमा खेल आगे की ओर चलता हुआ चौदह दशमलव दो ओवर के बाद जो है यहाँ पर स्कोर हो चुका है 93 रन चार विकेटों के नुकसान पर। भाव की अगर हम बात करें तो इक्यावन इक्यावन चौवन यहाँ पर जो है इस समय भाव चल रहा है। और हमारे मिस्टीरियस लैंड जी कहते हुए कि मैं तो होऊंगा या नहीं, मैच तो मेरे भाई लेजेंड्स वाला तो, तो अबॉन्डेड हो चुका है, वो मैच तो बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। और आईपीएल कब चालू होगा, हम लोग का मैच कब चालू होगा? आईपीएल मेरे भाई बहुत टाइम है अभी आईपीएल को। और उसी के साथ इस ओवर की तीसरी गेंद यहाँ पर जो है स्पिन डाली थी, बढ़िया गोगली गेंद थी ये और इसको खेल दिया लेग साइड की और कोई भी रन यहाँ पर नहीं मिलेगा। एक रन यहाँ पर जो है मिस फील्ड के चलते निकाल लिया गया है। उसी के साथ 93 रन पर यहाँ पर पहुंच चुकी है, 94 रन पर यहाँ पर पहुंच चुकी है, चार विकेटों के नुकसान पर जमाइका तलावास की टीम। देखते हैं यहाँ से किस प्रकार से जो है वापसी करने में यहाँ पर सफल हो पाती है। काफी रोचक यहाँ पर यह मुकाबला। और इस समय अगर देखा जाए तो चौदह दशमलव तीन ओवर के बाद जो है चौरानवे रनों पे चार विकेटों के नुकसान पर जमाइका तलावास की टीम। और यहाँ पर अब देखते हैं क्या कुछ होता है इस मुकाबले में। काफी रोचक यहाँ मुकाबला। यहाँ पर एक भी छक्का अभी तक जो है राशिद खान को पड़ा नहीं है। वेस्ट इंडीज बल्लेबाज यहाँ पर फैब एलन मौजूद है। क्या यहाँ पर एक बड़ा शॉट लगाते हुए नजर आएंगे, देखने वाली बात होगी। काफी रोचक यहाँ पर ये खेल चलता हुआ। देखते हैं कौन सी टीम आज जो है इस मुकाबले को जो है जीतने में यहाँ पर सफल हो पाती है। काफी रोचक यहाँ पर खेल जा, खेला जा रहा है। उसी के साथ यहाँ पर काफी बढ़िया गुगली थी और काफी जोरदार यहाँ पर अपील की है और एम्पायर का इशारा यहाँ पर नॉट आउट का आया है।
वैसे स्कोर बोर्ड अपडेट नहीं हुआ पूछ लेना शुरू।
और यहाँ पर रिव्यू ले लिया गया है, बॉलिंग रिव्यू यहाँ पर लिया गया है। फैब एलन यहाँ पर खतरे में नजर आ रहे हैं। अब देखते हैं फैब एलन यहाँ पर आउट है या फिर नॉट आउट है, लेकिन यहाँ पर जो है रिव्यू ले लिया गया है। और अब देखते हैं एम्पायर का क्या यहाँ पर इशारा होता है, यहाँ पर आउट होंगे या फिर नॉट आउट रहेंगे। फैब एलन की धड़कनें काफी तेज नजर आ रही है। अब देखते हैं एम्पायर क्या यहाँ पर इशारा करते, आउट देते या फिर नॉट आउट देते। काफी रोचक यहाँ पर ये खेल, देखते हैं कौन सी टीम यहाँ पर जो है इस मुकाबले को जीतने जीत पाती है। राशिद खान की बढ़िया गुगली थी और उसी के साथ यहाँ पर जो है अपील की गई है। फैब एलन यहाँ पर खतरे में नजर आ रहे हैं और ये टप्पा जो है थोड़ा लेग साइड यहाँ पर मुझे दिखता हुआ नजर आ रहा है। फिलहाल यहाँ पर पट्टी बिछाई जाएंगी और उसके बाद जो है यहाँ पर बताया जाएगा एम्पायर आउट है या फिर नॉट आउट है। काफी रोचक ये खेल और देखते अब कौन सी टीम यहाँ पर जो है इस मुकाबले को जीतने में सफल हो पाती है। काफी रोचक यहाँ पर ये खेल चलता हुआ और देखते हैं यहाँ पर क्या एम्पायर का निर्णय आता है। फिलहाल यहाँ पर बॉलिंग रिव्यू लिया गया है और इस समय जो है धड़कनें तेज नजर आ रही है। काफी रोचक यहाँ पर ये खेल चलता हुआ और बल्ले का तो कोई भी किनारा यहाँ पर जो है लगा नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर एम्पायर कॉल जाएगा या तो फिर विकेट मिल जाएगा। अब देखते हैं यहाँ पर विकेट मिलता है या फिर जो है क्या कुछ होता है यहाँ पर। और काफ़ी करीबी यहाँ पर ये मामला है और एम्पायर का यहाँ पर क्या डिसीजन होता है। तो काफ़ी रोचक यहाँ पर ये खेल दोनों ही टीमों के बीच में और मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं यहाँ पर फैब एलन को जो है वापस जाना पड़ सकता है। फिलहाल यहाँ पर जो है रिव्यू लिया गया है और रिव्यू अभी तक के जो है यहाँ पर लिया गया है नेवी पैट्रियट्स की ओर से गेंदबाजी रिव्यू यहाँ पर ली गई है। और अभी फैब एलन को जो है यहाँ पर क्या आउट देंगे एम्पायर या फिर नॉट आउट देंगे। एम्पायर डिसीजन नॉट आउट का है, पर अभी जो है यहाँ पर निर्णय चल रहा है, केस यहाँ पर चल रहा है। थर्ड एम्पायर यहाँ पर जो है जांच पड़ताल इस समय करते हुए नजर आ रहे हैं। देखते हैं यहाँ पर क्या इशारा आता है एम्पायर का। और इस समय राशिद खान की अगर हम बात करें तो काफ़ी कॉन्फिडेंस यहाँ पर नजर आ रहे हैं इस विकेट को लेकर। और फैब एलन की धड़कनें जो है काफ़ी तेज यहाँ पर चल रही है और शायद मुझे लगता है कि एम्पायर यहाँ पर नॉट आउट देंगे, पर देखते हैं अब क्या कुछ होता है। यहाँ पर पट्टी बिछा ली गई है और यहाँ पर मुझे लगता है विकेट मिलनी चाहिए। जी नहीं, यहाँ पर विकेट मिसिंग है, मतलब रिव्यू भी खो लिया है। यहाँ पर गेंद थोड़ी जो है स्टंप के ऊपर रह गई थी, उसी के चलते यहाँ पर जो है रिव्यू खो दिया गया है। एम्पायर का डिसीजन बिल्कुल साफ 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 नजर आ रहा है कि नॉट आउट रहेंगे। और राशिद खान ने यहाँ पर अपना एक रिव्यू गंवा दिया गया है और इस समय काफी धड़कनें तेज थी जमाइका तलावास के खिलाड़ियों की। और इस समय अगर यहाँ पर देखा जाए तो कम से कम जो है यहाँ पर 160 रन बनाने होंगे और बना सकती है यहाँ पर वेस्ट इंडियंस टीम। अब देखते हैं यहाँ पर बना पाती है यानी काफी रोचक ये मुकाबला है और देखते हैं कौन सी टीम इस मुकाबले को जो है यहाँ पर जीतने में सफल हो पाती है। क्या लगता है गाइस कौन सी टीम यहाँ पर जीतेंगी? उसी के साथ इस ओवर की पांचवी गेंद और इस बार भी डिफेंड किया है, कोई रन यहाँ पर नहीं मिलेगा। फाइव एलन यहाँ पर जो है समझ नहीं पा रहे किस प्रकार का ये खेल चल रहा है, बिल्कुल भी असमर्थ है यहाँ पर जो है गेंदबाजी पड़ने के लिए राशिद खान की। काफी बढ़िया यहाँ पर जो है गेंदबाजी की जा रही है राशिद खान की ओर से।
और बल्लेबाज इस गेंद को जो है समझने में असफल रह रहे हैं अभी तक। अब देखते हैं यहाँ पर राशिद खान काफ़ी निराश और आखिरी गेंद इस ओवर की काफ़ी ज़्यादा फील्डर जो है यहाँ पर बल्लेबाज को घेर के रखे और उसी के साथ यहाँ पर इस ओवर की आखिरी गेंद खेल दिया है सिंगल के लिए, लेकिन यहाँ पर दो रन मिलने चाहिए और दो रन यहाँ पर मिल जाएंगे। उसी के साथ पंद्रह ओवर का खेल हो चुका समाप्त, छियानवे रनों पे चार विकेटों के नुकसान पर जमाइका तलावास की टीम। यहाँ पर जमाइका तलावास की जो टीम है यहाँ पर बड़े शॉट्स लगाने होंगे अगर जमाइका तलावास को ये मुकाबला जीतना है। आप देखते हैं यहाँ पर जीतने में सफल हो पाती है नहीं। काफ़ी रोचक यहाँ पर ये खेल। विकेट्स की यहाँ पर दरकार है अगर हम बात करें जमाइका तलावास की। अब देखते हैं यहाँ पर क्या विकेट्स मिल पाती है या नहीं। इस समय जो है पंद्रह ओवरों का खेल हो चुका है समाप्त, छियानवे रन से यहाँ पर बने और पार्टनरशिप की बात करें तो बारह गेंदों में जो है दस रनों की यहाँ पर जो है पार्टनरशिप देखने को मिली है। अब देखते हैं यहाँ पर ये पार्टनरशिप कितनी सफल हो पाती है। काफी रोचक यहाँ पर ये खेल चलता हुआ। शुरुआत काफी बढ़िया की थी यहाँ पर जमाइका तलावास की टीम ने, पर उसके बाद यहाँ पर जो है फंसते हुए नजर आई है। जमाइका तलावास बनाम यहाँ पर यह मुकाबला एसके नेवी पायरेट्स के पैट्रियट्स के बीच में। देखते हैं कौन सी टीम इस मुकाबले को जो है यहाँ पर जीतने में सफल हो पाती है। उसी के साथ यहाँ पर पीटरसन आए गेंदबाजी के लिए। पहली गेंद यहाँ पर लेग साइड ये गेंद थी और गेंद चले गई सीमा रेखा की तरफ और चौका मिल जाएगा यहाँ पर। शॉट यहाँ पर खराब नहीं था, गेंद यहाँ पर खराब थी और काफी ज्यादा लेग साइड की और ये गेंद थी। अगर इस बल, इस गेंद को बल्लेबाज छोड़ भी देता तो यहाँ पर एम्पायर का इशारा जो है वाइड का आता। यहाँ पर गेंद चले गई थर्ड मैन के बगल से चौके चौके के लिए चार रन यहाँ पर मिलेंगे और विस्फोटक तरीके से यहाँ से जो है आगे की ओर खेल चलाना पड़ेगा। जमाइका तलावास यहाँ पर जो है इस समय काफी कम स्कोर दिखता हुआ नजर आ रहा है। उसी के साथ इस ओवर की दूसरी गेंद यहाँ पर भी जो है ऑफ साइड की ओर खेला है, लेकिन फील्डर वहां पर मौजूद है, लेकिन फील्डर इस गेंद को जो है पकड़ नहीं पाएंगे और एक रन यहाँ पर जो है आसानी से मिलेगा। रेफ इस समय जो है राइफर की बात करें, रायमोन राइफर, तो इनको जो है गोली की रफ्तार के तरह यहाँ पर जो है बल्लेबाजी करनी होगी अगर अपनी टीम को यहाँ पर 160 के लक्ष्य के ऊपर जो है ले जाना है। दम कम जरूर रखते हैं यहाँ पर ये बल्लेबाज, पर देखते अब क्या कुछ होता है। काफी रोचक ये मुकाबला। यहाँ पर ड्वेन ब्रावो जो है फील्ड में थोड़ा बहुत बदलाव करते हुए नजर आ रहे हैं। उसी के साथ इस ओवर की तीसरी गेंद यहाँ पर प्रेटोरियस आए गेंदबाजी के लिए, फैब एलन होंगे मैदान पर मौजूद स्ट्राइक पर। और ये क्या हुआ, ये काफी ज्यादा लेग साइड ये गेंद थी और एम्पायर का इशारा यहाँ पर वाइड का आ चुका है। काफी ज्यादा यहाँ पर जो है गेंद टप्पा खाने के बाद काफी ज्यादा लेग साइड में चले गई और एम्पायर का इशारा यहाँ पर वाइड का। अच्छी कीपिंग यहाँ पर विकेट कीपर अगर बल्लेबाज यहाँ पर डाइव नहीं लगाते तो इस गेंद को जो है रोक नहीं पाते। काफी रोचक यहाँ पर ये खेल चलता हुआ, देखते क्या कुछ होता है इस मुकाबले में। काफी बढ़िया यहाँ पर यह मुकाबला चलता हुआ। और इस समय देखिए तो पंद्रह दशमलव दो ओवर के बाद जो एक सौ दो रन यहाँ पर बने और चार विकेट्स यहाँ पर जो है गिर चुकी है।
और उसी के साथ इस ओवर की तीसरी गेंद यहाँ पर बल्ला घुमाया है, पर गेंद के पीछे यहाँ पर फील्डर मौजूद है। जी हाँ, एक ही रन यहाँ पर मिलना चाहिए। देखते हैं अब एक रन यहाँ पर मिलते हैं या फिर दो रन यहाँ पर चुरा लिए गए हैं। बढ़िया रनिंग बिटवीन द विकेट, दो रन यहाँ पर जो है चुरा लिए गए हैं। अच्छा मुकाबला यहाँ पर देखने को मिलता हुआ, देखते हैं कौन सी टीम इस मुकाबले को जो है जीतने में यहाँ पर सफल हो पाती है। इस समय देखा जाए तो पंद्रह दशमलव तीन ओवर के बाद जो एक सौ चार रनों पे चार विकेटों के नुकसान पर जमाइका तलावास की टीम, और उसी के साथ इस ओवर की जो है चौथी गेंद डालेंगे। यहाँ पर स्ट्राइक पर होंगे रायमन रायफर, इनको जो है काफी बढ़िया बल्लेबाजी करनी होगी अगर इस मुकाबले को जिताना। और इसी के साथ सामने तीर के समान सीधा शॉट लगाया है, पर एक ही रन मात्र यहाँ पर मिलेगा। बड़ा शॉट यहाँ पर लगाने की कोशिश जरूर की थी, पर मात्र एक ही रन यहाँ पर जो है मिलेगा। पंद्रह दशमलव चार ओवर के बाद जो एक सौ पाँच रन यहाँ पर हुए, चार विकेट्स यहाँ पर गिरी है। और यहाँ पर बड़े बड़े शॉट्स जो है लगाने होंगे, क्योंकि इसके बाद जो है राशिद खान यहाँ पर बल्लेबाजी के लिए आते हुए नजर आ सकते हैं। अब देखते हैं हालांकि यहाँ पर इस मुकाबले में क्या कुछ होता है। उसी के साथ इस ओवर की पांचवी गेंद, और प्रेटरियस यहाँ पर जो है फील्ड में थोड़ा बहुत बदलाव करते हुए मिड विकेट के फील्डर को जो है बाउंड्री पे यहाँ पर भेज दिया गया है। और उसी के साथ यहाँ पर जो है सिंगल मिलेगा। पंद्रह दशमलव पाँच ओवर के बाद जो है यहाँ पर सिंगल मिलेगा। आखिरी गेंद यहाँ पर इस ओवर की फैब एलन को यहाँ पर बड़े शॉट्स लगाने होंगे अगर इस मुकाबले को जो है अच्छे स्कोर तक पहुंचाना है, क्योंकि इसके बाद जो है राशिद खान आएंगे और वो ओवर जो है सिंगल डबल के साथ ही चला जाएगा। तो यहाँ पर बड़े शॉट्स लगाने होंगे इस ओवर की आखिरी गेंद पर। देखते हैं अब यहाँ पर बल्लेबाज बड़े शॉट लगाते हैं या फिर नहीं। आखिरी गेंद फैब एलन यहाँ पर स्ट्राइक पर अगर मौजूदा रन रेट की बात करें, अगर इसी प्रकार से अगर खेल चलता रहा तो एक सौ चौंतीस रन यहाँ पर जो है बनते हुए नजर आएंगे। और यहाँ पर फैब एलन ने बल्ला जरूर घुमाया है, पर पीछे फील्डर मौजूद है, एक ही रन यहाँ पर मिलेगा। और उसी के साथ यहाँ पर सोलह ओवरों का खेल हो चुका समाप्त। एक सौ सात रनों पे जो है चार विकेटों के नुकसान पर जमाइका तलावास की टीम। सोलह ओवरों के बाद जो है एक सौ सात रनों पे चार विकेटों के नुकसान पर जमाइका तलावास की टीम। और अब देखते हैं यहाँ पर क्या कुछ इस मुकाबले में जो है देखने को मिलता है। काफी रोचक यहाँ पर ये खेल चलता हुआ। देखते हैं कौन सी टीम आज जो है इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में सफल हो पाती है, क्योंकि इस समय जो है अगर हम बात करें तो दोनों ही टीमें यहाँ पर जो है जो भी मुकाबला यहाँ पर जीती है उसके एक एक ही मुकाबला यहाँ पर जो है जीतने में सफल हो पाई है दोनों ही टीमें की अगर हम बात करें। और यहाँ पर सोलह ओवरों के बाद जो है एक सौ सात रन यहाँ पर हुए, चार विकेट्स यहाँ पर गिर चुकी है। और इस समय जो है तगड़ी बल्लेबाजी करनी होगी। अब देखते हैं कौन से गेंदबाज को यहाँ पर जो है लेकर आते हैं।
और क्या कुछ यहाँ पर जो है इस मुकाबले में देखने को मिलता है। काफ़ी रोचक यहाँ पर ये खेल चलता हुआ दोनों ही टीमों के बीच में। सोलह ओवरों के बाद जो यहाँ पर स्कोर हो चुका है 107 रन, चार विकेटों के नुकसान पर। और ड्वेन ब्रावो ने मात्र एक ही ओवर डाला है, एक ओवर में उन्होंने दस रन दिए। और रुदरफोर्ड ने भी यहाँ पर दो ओवर डाली है, ग्यारह रन दिए है। काफ़ी ऑप्शंस यहाँ पर जो है नजर आ रहे हैं। इस समय राशिद खान आ चुके हैं गेंदबाजी के लिए। पहली गेंद यहाँ पर हल्के हाथों से खेला है, कोई भी रन यहाँ पर नहीं मिलेगा। और यहाँ पर रन्स बनाने भी अब काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी, क्योंकि ये ओवर में तो मात्र तीन चार रन्स आएंगे ऐसा प्रतीत होता है। पर उसके बाद जो अठारह गेंदें बची रहेंगी उसमें जो है बड़े शॉट्स लगाने होंगे। और उसी के साथ इस ओवर की दूसरी गेंद फैब एलन यहाँ पर मैदान पर मौजूद है और बड़ा शॉट यहाँ पर लगाना चाहते थे, पर बल्ले और गेंद का यहाँ पर कोई भी संपर्क नहीं हुआ और गेंद चले गई सीधा फील्डर के हाथों में, कोई भी रन यहाँ पर नहीं मिलेगा। बड़ा शॉट लगाने की कोशिश जरूर करी थी इस गेंद पर, पर बल्ले में यहाँ पर नहीं आई है। और उसी के साथ इस ओवर की तीसरी गेंद यहाँ पर राशिद खान क्या यहाँ पर जो है गुगली थी और समझ नहीं पाए बल्लेबाज, हालांकि कोई रन यहाँ पर नहीं मिलेगा। बीट होते हुए यहाँ पर फैब एलन समझ नहीं पा रहे हैं वहां पर राशिद खान की गेंदबाजी किस प्रकार से किस प्रकार से जो है चल रही है, वो समझ नहीं पा रहे बल्लेबाज। और उसी के साथ इस ओवर की चौथी गेंद क्या यहाँ पर बड़ा शॉट लगाएंगे और कोशिश यहाँ पर करी थी और गेंद काफी ज्यादा फाइन जाते हुए नजर आ रही है। दो रन या चार रन यहाँ पर मिलने चाहिए। क्या मिला यहाँ पर? सिंगल मात्र मिला है। अच्छी रनिंग बिटवीन द विकेट्स यहाँ पर, लेकिन मात्र सिंगल मिलेगा। मुझे ऐसा लगा कहीं ना कहीं बाउंड्री यहाँ पर मिलेंगी, पर मात्र जो है सिंगल मिलेगा। सोलह दशमलव चार ओवर के बाद जो है स्कोर 108 रनों पे चार विकेटों के नुकसान पर। यहाँ पर अब देखते हैं किस प्रकार से जो है बड़े शॉट्स लगाते हैं और यहाँ पर राइफर होंगे स्ट्राइक पर। लेफ्ट हैंड ये बल्लेबाज है राशिद खान की, यहाँ पर गुगली समझने होंगी और उसी के साथ यहाँ पर जो है काफी जोरदार अपील, बीट हुए यहाँ पर बल्लेबाज और कोई भी रन यहाँ पर जो है नहीं मिलेगा। काफी रोचक ये मुकाबला चलता हुआ, देखते हैं कौन सी टीम इस मुकाबले को जो है यहाँ पर जीतने में सफल हो पाती है। काफी बढ़िया यहाँ पर जो है मुकाबला चल रहा है इस समय पर। और राशिद खान की आखिरी गेंद और इस बार भी जो है कोई रन नहीं मिलेगा। इस ओवर में बात करें तो मात्र एक रन आया है। अब यहाँ पर जो है अठारह गेंदों का खेल बचा हुआ है। अब देखते हैं अठारह गेंदों में जो है कितने रन यहाँ पर बनते हैं। इस समय काफी रोचक ये खेल चलता हुआ, मात्र अठारह रन यहाँ पर बने, 108 रन मात्र यहाँ पर बने और इस ओवर में मात्र जो है एक ही रन यहाँ पर आया है। अब देखते हैं यहाँ पर कितने रन यहाँ पर जो है बनते हैं। और इस समय जो है खेल काफी धीमा धीमा चलता हुआ, एक विकेट की यहाँ पर दरकार है। देखते हैं यहाँ पर क्या एक विकेट मिल पाएंगी या फिर नहीं। काफी रोचक यहाँ पर ये खेल चलता हुआ। और उसी के साथ यहाँ पर जो है अठारह गेंदों का खेल बचा हुआ है। आप देखते हैं अठारह गेंदों में जो है कितने रन यहाँ पर बनते हैं। काफी रोचक ये खेल।
और इस समय देखा जाए तो सत्रह ओवरों का खेल हो चुका है समाप्त। 108 रन पर यहाँ पर जो है चार विकेट्स गिर चुके हैं और ड्वेन ब्रावो यहाँ पर गेंदबाजी के लिए आए हैं। कम से कम यहाँ पर 160 रन बनाने होंगे। और इसी के साथ इस ओवर की पहली गेंद यहाँ पर स्ट्राइक पर है फैब एलन। बल्ला ज़रूर घुमाया था ये, इस गेंद को अगर बल्लेबाज छोड़ भी देते तो वाइड होती, पर इस गेंद को छेड़ा है और एक रन मात्र यहाँ पर मिलेगा। कवर्स के फील्डर्स के तरफ ये शॉट लगाया था, एक ही रन मात्र यहाँ पर मिल पाएगा। सत्रह दशमलव एक ओवर के बाद जो 109 रन यहाँ पर चार विकेटों के नुकसान पर जमाइका तलावास की टीम। और प्रोजेक्टेड स्कोर की बात करें तो यहाँ पर मात्र जो है एक सौ सत्ताईस का प्रोजेक्टेड स्कोर नजर आ रहा है, पर कम से कम यहाँ पर जो है 150 160 रन यहाँ पर बनाने पड़ेंगे। अब देखते हैं यहाँ पर बना पाते या नहीं, कोशिश जरूर करेंगे यहाँ पर बल्लेबाज बड़े शॉट्स लगाने की। और यहाँ पर बिंदी बिंदी गेंदें नजर आ रही है दूसरी गेंद इस ओवर की। और यहाँ पर रेफर होंगे स्ट्राइक पर, बल्ला ज़रूर घुमाया था पर इस बार भी जो है गेंद चलेगी सीधा फील्डर के हाथों में और कोई भी रन यहाँ पर नहीं मिलेगा। सत्रह दशमलव दो ओवर के बाद जो एक सौ नौ रन यहाँ पर हुए और चार विकेट्स यहाँ पर गिरी है, पर जमाइका तलावास के जो बल्लेबाज है यहाँ पर बड़े शॉट्स लगाने में असफल नजर आ रहे हैं। कोई भी बड़ा शॉट अभी तक के जो है देखने को मिला नहीं है। यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा था कि फैब एलन की जगह जो है इमाद वसीम को जो है बल्लेबाजी के लिए बुलाना चाहिए था। 109 रन यहाँ पर हुए, चार विकेट यहाँ पर गिरी है। सत्रह दशमलव दो ओवर का खेल हो चुका है समाप्त। और इस ओवर की तीसरी गेंद यहाँ पर धीमी गति की गेंद थी, मात्र सिंगल ही यहाँ पर जो है मिल पाएगा। और स्ट्राइक पर आ जाएंगे आप फैब एलन। देखते हैं फैब एलन यहाँ पर क्या कुछ करते हैं, क्या यहाँ पर बड़े शॉट्स लगाते हुए नजर आएंगे। जिस प्रकार से यहाँ पर खेल चल रहा है, बड़े शॉट्स लगाना यहाँ पर जो है मुश्किल नजर आ रहा है इस समय पर। काफी रोचक यहाँ पर ये खेल चलता हुआ, पर इस समय जो है स्कोर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर बड़ा स्कोर नजर नहीं आ रहा है। और उसी के साथ इस ओवर की चौथी गेंद और यहाँ पर फैब एलन होंगे स्ट्राइक पर, जो कि एकदम थके थके खिलाड़ी। और यहाँ पर एलबीडब्ल्यू की अपील, एम्पायर की यहाँ पर उंगली खड़ी होती हुई और यहाँ पर जो है पांचवा विकेट गिर चुका है। सत्रह दशमलव चार ओवर के बाद जो यहाँ पर पांचवा विकेट गिर चुका है जमाइका तलावास का। और उसी के साथ जमाइका तलावास की टीम जो इस समय बैकफुट में जाते हुए नजर आ रही है। यहाँ पे बड़े शॉट लगाने की कोशिश की थी, लेकिन यहाँ पर बल्ले और गेंद का उतना अच्छा संपर्क हुआ नहीं और गेंद चले गई सीधा यहाँ पर 110 रनों पे यहाँ पर पांच विकेटों के नुकसान पर। अब देखते हैं यहाँ से कितने रन जो है जमाइका तलावास की टीम बनाने बना पाती है। यहाँ पर छक्के चौके तो लग नहीं रहा है, विकेट्स यहाँ पर जो है बैक टू बैक यहाँ पर गिरते हुए नजर आ रहे हैं। बॉलिंग रिव्यू यहाँ पर लिया, बैटिंग रिव्यू यहाँ पर लिया गया है। अब देखते हैं यहाँ पर बैटिंग रिव्यू कितना सफल हो पाता है। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर ड्वेन ब्रावो ने जो है विकेट ले ली है, हालांकि बैटिंग रिव्यू यहाँ पर ले लिया गया है। अब देखते हैं यहाँ पर क्या निर्णय यहाँ पर होता है, क्या बल्लेबाज के यहाँ पे क्या बल्लेबाज को ये रिव्यू मिल जाएगा या नहीं? यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि जमाइका तलावाज की जो टीम है यहाँ पर रिव्यू अपना खोते हुए नजर आएंगी और ये गेंद शायद हो सकता है कि ज़्यादा लेग साइड की ओर जाए। एम्पायर्स कॉल यहाँ पर हो सकता है। अब देखते हैं यहाँ पर क्या निर्णय आता है एम्पायर का। फिलहाल बल्ले और गेंद का तो जो है कोई भी संपर्क यहाँ पर दिखा नहीं है। अब देखते हैं यहाँ पर बल्ले और गेंद का कोई भी जो है संपर्क यहाँ पर दिखा नहीं है। बैटिंग रिव्यू यहाँ पर लिया गया है। देखते हैं अब कितना सफल यहाँ पर जो है बैटिंग रिव्यू समझ में आता है। सत्रह दशमलव चार ओवर के बाद जो है यहाँ पर एम्पायर का इशारा नॉट आउट का आ चुका है। गेंद जो है यहाँ पर काफी ज्यादा लेग साइड की ओर थी और एम्पायर को अपना डिसीजन यहाँ पर बदलना पड़ा है। नॉट आउट का यहाँ पर इशारा किया है और उसी के साथ यहाँ पर फैब एलन जो है वापस जा रहे थे, पर अब जो है यहाँ पर वापस आते हुए नजर आ रहे हैं और खराब निर्णय यहाँ पर एम्पायर का। 110 रनों पे यहाँ पर पांच विकेटों के नुकसान पर अब देखते हैं फैब एलन को यहाँ पर जीवन दान जरूर मिला है और 14 गेंदों का यहाँ पर खेल बचा हुआ है। 14 गेंदों में यहाँ पर कितने रन बना पाती है जमाइका तलावाज की टीम, यहाँ पर देखने वाली बात होंगी। फैब एलन को यहाँ पर बड़े बड़े शॉट्स लगाने होंगे। इस समय जो है अच्छे से खेल चल नहीं रहा है और यहाँ पर रिव्यू जो है ना यहाँ पर लिया था रायमन रायफर ने, यहाँ पर रिव्यू लिया था। यहाँ पर रिव्यू जो है रायमन रायफर ने लिया था और यहाँ पर रायमन रायफर ने जो है जान बचाई है फैब एलन की। और फिलहाल इस ओवर की बात करें तो मात्र दो रन यहाँ पर आए हैं और अभी तक कोई भी बड़ा शॉट यहाँ पर जो है देखने को मिला नहीं है। सत्रह दशमलव चार ओवर के बाद जो एक सौ दस रन यहाँ पर हुए हैं और चार विकेट्स यहाँ पर जो है गिर चुकी है। और यहाँ पर जो है फैब एलन यहाँ पर वापस जा चुके थे लगभग और उसी के साथ यहाँ पर बाउंसर, शायद एम्पायर का इशारा यहाँ पर जी नहीं। और उसी के साथ यहाँ पर खेल की अगर हम बात करें तो वन बाउंस का इशारा यहाँ पर एम्पायर ने किया है और रन्स यहाँ पर जो है जमाइका तलावाज के बल्लेबाज बना नहीं पा रहे। काफ़ी दिक्कत यहाँ पर हो रही है जमाइका तलावाज के बल्लेबाजों को यहाँ रन्स बनाने के लिए। अब देखते हैं यहाँ पर 110 रन हुए, चार विकेट्स यहाँ पर गिरी है और उसके साथ आखिरी गेंद यहाँ पर भी जो है बड़ा शॉट लगाने की कोशिश जरूर करी थी पर मात्र जो है सिंगल यहाँ पर मिल पाएगा। अगर आखिरी पिछली तीस गेंदों की बात करें तो मात्र चौबीस रन यहाँ पर बने और बड़े शॉट्स यहाँ पर लगाने की कोशिश जरूर की है, लेकिन कोई भी अच्छा शॉट यहाँ पर जो है बल्ले में लगा नहीं है। 111 रन यहाँ पर हुए हैं और 18 ओवरों का यहाँ पर खेल हो चुका है समाप्त। अब देखते हैं 12 गेंदों में यहाँ पर कितने रन बनते हैं। कम से कम यहाँ पर जो है 160 का लक्ष्य होना चाहिए था, पर अब जो है बात करें तो यहाँ पर 160 का लक्ष्य जो है जाते हुए नजर आ नहीं रहा है। काफी साधारण सी यहाँ पर जो है बल्लेबाजी देखने को मिली है। इस जमाइका तलावाज की अगर हम बात करें गेंदबाजी अच्छी जरूर है, पर यहाँ पर जो है फाइटिंग स्कोर्स बनाना चाहिए। कम से कम फाइटिंग स्कोर यहाँ पर जो 160 रनों का देखने को मिलता है।
और इस समय जो है फाइटिंग स्कोर यहाँ पर जो है बनता हुआ नजर आ नहीं रहा है। 160 रन अगर यहाँ पर बनते तो कहीं ना कहीं जो है टीम फंसते हुए यहाँ पर नजर आती। और उसी के साथ यहाँ पर गेंदबाजी के लिए ड्वेन प्रेटोरियस को बुलाया गया है। अब देखते हैं ड्वेन प्रेटोरियस क्या कुछ करते हैं अपने गेंदबाजी पर। पहली गेंद इस ओवर की, फैब एलन होंगे स्ट्राइक पर और काफ़ी ज़्यादा ऑफ साइड ये गेंद थी और बढ़िया फील्डिंग का नज़ारा यहाँ पर। क्या चौका मिलेगा? जी यहाँ पर चौका मिल जाएगा पहली गेंद पर। बढ़िया गेंद थी लेकिन फैब एलन ने यहाँ पर बढ़िया शॉट लगाया कवर के फील्डर की तरफ और चौका मिल गया है। कवर के फील्डर को यहाँ पर भेज दिया है। ऑफ साइड की ओर उधर ऑफ साइड की ओर देखा जाए तो यहाँ पर फील्डर्स काफ़ी कम नजर आ रहे हैं और जितने भी फील्डर है वो सर्कल के अंदर यहाँ पर मौजूद है। 115 रन यहाँ पर हुए, बड़े शॉट्स की यहाँ पर दरकार है। देखते हैं अब कितना बड़ा शॉट यहाँ पर जो है लगाते हैं। और अठारह दशमलव एक ओवर के बाद जो है यहाँ पर 115 रन हुए, चार विकेट्स यहाँ पर गिर चुकी है इस इस ओवर की जो है दूसरी
कोई लाइव चैट नहीं कर रहा वो भी कमेंट्स जोड़ के रखना।
इस ओवर की दूसरी गेंद और यहाँ पर जो है फिर से बड़ा शॉट और चौका यहाँ पर मिल चुका है। काफी बढ़िया यहाँ पर शॉट देखने को मिलते हुए। विन दिस मैच जमाइका तलावाज यहाँ पर विन होंगे ऐसा हमारा कहना है मजनू भाई का। यहाँ पर मजनू भाई हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अब देखते हैं हमारे मजनू भाई कितना सही बोल रहे हैं यहाँ पर। यहाँ पर मजनू भाई का कमेंट आ चुका है और मजनू भाई कह रहे हैं कि यहाँ पर ये मुकाबला जो है जमाइका तलावाज की टीम जीतेंगी। अब देखते हैं मेरे भाई लाइव कैसे देखे। लाइव अगर आपको देखना है तो Deltin 7 पे जाइए और वहाँ पर एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए और वहाँ पर जो है आपको लाइव देखने के लिए मैच मिल जाएगा। उसी के साथ इस ओवर की तीसरी गेंद यहाँ पर काफी ज्यादा ऑफ साइड ये गेंद थी। एम्पायर का इशारा यहाँ पर वाइड की आना चाहिए। जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पर एम्पायर ने वाइड दे दिया है। काफी ज्यादा ये लेग साइड ये गेंद थी और उसी के साथ यहाँ पर एम्पायर ने जो है वाइड का निर्णय दिया है। और इस ओवर में अभी तक कुल मिलाकर जो है नौ रन आ चुके हैं दो गेंदों पर। एक बड़े शॉट की यहाँ पर और दरकार है। अठारह दशमलव दो ओवर का यहाँ पर खेल हो चुका है समाप्त। 120 रन यहाँ पर बने हैं, चार विकेट यहाँ पर गिरी है। यहाँ पर तीसरी गेंद खेलेंगे प्रेटोरियस की और यहाँ पर धीमी गति की गेंद थी। इस बार भी जो है शायद एम्पायर को वाइड देनी चाहिए, पर यहाँ पर बिंदी गेंद दी है। ये गेंद जो है काफी ज्यादा ऑफ साइड में थी, पता नहीं यहाँ पर एम्पायर ने जो है वाइड क्यों नहीं दी। और यहाँ पर ये डॉट गेंद यहाँ पर होती हुई काफी करीबी मामला था। ये गेंद वाइट ही थी, बिल्कुल वाइट थी यहाँ पर ये गेंद, काफी ज्यादा ऑफ साइड ये गेंद थी। और यहाँ पर वाइड यॉर्कर लगाने की कोशिश कर रहे हैं अगर हम बात करें यहाँ पर प्रेटोरियस की। और उसी के साथ इस ओवर की तीन गेंदें बची हुई है। यहाँ पर एक बड़े शॉट की दरकार है। 120 रन यहाँ पर हुए, चार विकेट यहाँ पर गिरी है। और यह इस ओवर की चौथी गेंद जमाइका तलावाज के बल्लेबाज फैब एलन यहाँ पर मौजूद है। रन बॉल से यहाँ पर पारी खेली है अभी तक। और उसी के साथ यहाँ पर जो है इस गेंद पर भी कोई रन नहीं आएगा। यहाँ पर अगर हम फैब एलन की बात करें तो अंधी खेलते हुए नजर आ रहे हैं। 21 गेंदों में जो है मात्र 19 रन बनाया और कोई भी यहाँ पर जो है ना मेरे ख्याल से यहाँ पर आउट दे देना चाहिए था और रिव्यू लेने की यहाँ पर जरूरत नहीं थी, क्योंकि इसके बाद जो है विस्फोटक बल्लेबाज पाकिस्तान की पाकिस्तानी बल्लेबाज आ सकते थे और वो बड़े बड़े शॉट्स लगाते। यहाँ पर फैब एलन की बात करें तो यहाँ पर कोशिश जरूर कर रहे हैं पर बल्ले और गेंद का यहाँ पर संपर्क नहीं हो पा रहा है।
और यहाँ पर राउंड द विकेट से यहाँ पर गेंदबाजी करेंगे। आखिरी की दो गेंदें बची है इस ओवर की, पहले शुरुआत की दो गेंदों में चौके जरूर आए थे दो, पर अब उसके बाद जो है खेल काफ़ी धीमा चल रहा है। अब यहाँ पर देखते हैं क्या कुछ होता है। फैब एलन यहाँ पर जो है इस समय बातचीत करते हुए नजर आ रहे हैं रेफर से, और रेफर भी काफ़ी धीमी बल्लेबाजी कर रहे हैं। 120 रन मात्र यहाँ पर बने, एक बड़े शॉट की यहाँ पर दरकार है। और इस ओवर की पांचवी गेंद यहाँ पर भी जो है काफ़ी ज़्यादा जो है ऑफ साइड ये गेंद थी और एम्पायर ने इस बार भी जो है वाइड नहीं दिया है। यहाँ पर फैब एलन काफ़ी अंधी खेलते हुए नजर आ रहे हैं, बल्ले और गेंद का यहाँ पर जो है संपर्क नहीं हो पा रहा है। और उसी के साथ यहाँ पर जो है आखिरी गेंद इस ओवर की, अब देखते हैं आखिरी गेंद पर क्या एक आधी बाउंड्री वगैरह लगा पाएंगे या नहीं। शुरुआत की दो गेंदों में दो चौके जरूर आए थे, पर उसके बाद जो है सारी बिंदे गेंदें यहाँ पर देखने को मिली है। आखिरी गेंद इस ओवर की, प्रेटोरियस यहाँ पर आखिरी गेंद डालेंगे। इस बार फुल टॉस गेंद थी, बल्ला घुमाया है, पीछे फील्डर मौजूद है लेकिन मात्र दर्शक बने के रह गए। और यहाँ पर एम्पायर जरूर चेक करेंगे चौका या छक्का है, मुझे ऐसा लग रहा है कहीं ना कहीं छक्का है। अब देखते हैं यहाँ पर एम्पायर का क्या इशारा आता है। ये ओवर की अगर हम बात करें, अगर यहाँ पर एम्पायर ने अगर छक्का दिया जाएगा तो पंद्रह रन यहाँ पर होंगे। और देखते हैं अब यहाँ पर क्या कुछ होता है। फुल टॉस ये गेंद थी लेग साइड की और यहाँ पर मात्र दिशा दिखाई थी इस गेंद पर, और शायद यहाँ पर जो है छः रन होने चाहिए। जी नहीं, यहाँ पर चौका मिलेगा या छक्का मिलेगा देखना वाली, देखने वाली बात है। काफ़ी ज़्यादा जो है बाउंड्री से चिपक कर ये गेंद गई थी। एम्पायर अब क्या यहाँ पर इशारा करेंगे, चौके का इशारा यहाँ पर एम्पायर ने किया है, किया है। उसी के साथ यहाँ पर इस ओवर में आए तीन चौके एक वाइड, और उसी के चलते यहाँ पर 124 रन हो चुके हैं आखिरी ओवर यहाँ पर। और जमाइका तलावाज देखते हैं अब आखिरी ओवर में जो है कितने रन यहाँ पर जो है बना पाते हैं। जमाइका तलावाज यहाँ पर जो है काफ़ी धीमा स्कोर यहाँ पर जो है बनता हुआ नजर आ रहा है। अब यहाँ पर कम से कम अगर 16 रन बनते हैं तो 140 का टारगेट यहाँ पर देखने को मिलेगा, और 140 का टारगेट यहाँ पर आसानी से चेस हो जाएगा ऐसा नजर आता है। और उसी के साथ इस ओवर की पहली गेंद ड्वेन ब्रावो की, यहाँ पर बल्ला घुमाया पर बल्ले का उतना अच्छे से आई नहीं है, एक रन यहाँ पर मात्र मिलेगा। ड्वेन ब्रावो यहाँ पर गेंदबाजी के लिए आए हैं, पहली गेंद में मात्र सिंगल मिला है और यहाँ पर फिर से वापस से स्ट्राइक पर आ जाएंगे अंधी बल्लेबाज फैब एलन। देखते हैं अब यहाँ पर क्या कुछ होता है। फैब एलन यहाँ पर क्या एक आधी बड़ा शॉट लगा पाएंगे या फिर नहीं, कोशिश जरूर कर रहे हैं यहाँ पर, लेकिन उनके बल्ले से जो है संपर्क नहीं हो पा रहा गेंद का उतना अच्छा। तेईस गेंदों में मात्र तेईस रन बनाए हैं। और उस ओवर की दूसरी गेंद यहाँ पर ड्वेन ब्रावो की अगर हम बात करें तो पहले ओवर में दस रन आए थे, दूसरे ओवर में तीन रन आए थे, और ये तीसरा ओवर यहाँ पर अपना जो है आखिरी ओवर यहाँ पर डालते हुए नजर आ रहे हैं। अब देखते हैं यहाँ पर कितना बड़ा शॉट जो है लगाते हैं। 125 रन पर यहाँ पर चार विकेट्स गिर चुकी है और यहाँ पर मुझे ऐसा लग नहीं रहा है कि बल्लेबाज जो है बड़े रन यहाँ पर बना पा रहे हैं। और उसी के साथ इस ओवर की दूसरी गेंद, इस बार फैब एलन ने बल्ला घुमाया है, क्या गेंद यहाँ पर बाउंड्री तक की जाएंगी या फिर कैच हो जाएंगे, कैच आउट यहाँ पर होंगे। और दूसरा यहाँ पर जो है यहाँ पे पहला विकेट वैन ब्राव को मिल चुका है। धीमी गति की गेंद थी, यहाँ पर बल्ला जरूर घुमाया था पर गेंद चले गई सीधा फील्डर के हाथों में। मिड विकेट का फील्डर के यहाँ पर जो है आसान सा कैच, 24 गेंदों में 23 रन बनाकर यहाँ पर जो है फैब एलन वापस जाते हुए। और गेंद काफी ऊंची गई थी पर दूर नहीं, एक आसान सा कैच यहाँ पर मिड विकेट के फील्डर के लिए और एक आसान सा कैच यहाँ पर पकड़ लिया है। देखा जाए तो 125 रन यहाँ पर हो चुके हैं, 5 विकेट्स यहाँ पर गिर चुकी है, 4 गेंदों का यहाँ पर खेल बचा हुआ है। आप देखते हैं 4 गेंदों में यहाँ पर कितने रन बनते हैं। अभी तक के जो है बढ़िया ओवर यहाँ पर जा रहा है जमाइका तलावाज की। अगर हम बात करें इस समय जो है रन्स काफी कम बनाते हुए यहाँ पर नजर आ रही है जमाइका तलावाज की टीम। इसी के साथ 125 रनों पे जो है 5 विकेट यहाँ पर गिरे बनाने वाले बल्लेबाज की अगर हम बात करें तो यहाँ पर बल्लेबाज आ चुके हैं इमाद वसीम, जिसकी हम बात कर रहे थे। ये बल्लेबाज जो है बड़े रन बना सकते हैं। फैब एलन के पहले यहाँ पर जो है भेजा जाना चाहिए था इमाद वसीम को, जो कि काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर और पाकिस्तान के लिए जो है बड़े बड़े शॉट्स यहाँ पर लगाते हैं। और रेफर होंगे यहाँ पर स्ट्राइक पर, राइफर होंगे यहाँ पर, राइफर्स की क्या यहाँ पर ए के फोर्टी सेवन चलानी होंगी, धर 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 4 छक्के यहाँ पर लगा दे, ऐसा कुछ करना होगा क्योंकि स्कोर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है छोटा नज़र आ रहा है। 125 रन मात्र बने। उसी के साथ इस ओवर की तीसरी गेंद यहाँ पर लोअर फुल टॉस और ये गेंद जो है चले जाएंगी सीमा रेखा के बाहर, 6 रन यहाँ पर मिलेंगे। धीमी गति की गेंद थी पर यहाँ पर रेफर ने लगा दिया है छक्का। और रेफर ही ऐसे बल्लेबाज है, राइफर जो ऐसे बल्लेबाज है जो बड़े शॉट्स यहाँ पर लगा सकते हैं। फैब एलन की जगह अगर यहाँ पर राइफर अगर ज़्यादा बल्ले गेंदे खेलते तो बड़े रन यहाँ पर आखिरी के ओवर में जो है बनाते हुए नजर आते। यहाँ पर छक्का लगा दिया है, 131 रन यहाँ पर हो चुके हैं। 3 गेंदें अब बची है इस ओवर की। अब देखते हैं 3 गेंदों में यहाँ पर कितने रन बनते हैं। ड्वेन ब्रावो यहाँ पर सोच, सोचते हुए कि काफी वाइड डाली थी फिर भी भाई ने मार दिया। और उसी के साथ ये विकेटों पे गेंद थी, लेग साइड ये गेंद जाते हुए, लेकिन मात्र एक ही रन यहाँ पर मिलना चाहिए और एक ही रन यहाँ पर मिल पाएगा। इमाद वसीम यहाँ पर होंगे स्ट्राइक पर, 132 रन यहाँ पर बने और 19.4 ओवर का यहाँ पर खेल हो चुका है समाप्त। अब देखते हैं 2 गेंदों में यहाँ पर कितने रन जो है बनते हैं। यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है बिंदी गेंद आ सकती है या फिर विकेट आ सकता है। अब देखते हैं यहाँ पर विकेट आता है या फिर बिंदी गेंद आती है या फिर चौका छक्का आता है। आखिरी की 2 गेंदें यहाँ पर बची है। इमाद वसीम यहाँ पर जो है अभी तक अपनी पहली गेंद खेलेंगे। ड्वेन ब्रावो यहाँ पर गेंदबाजी कर रहे हैं। क्या यहाँ पर बड़ा शॉट लगाएंगे इमाद वसीम? जी नहीं, यहाँ पर मात्र जो है सिंगल ही मिल पाएगा। उसी के साथ स्कोर की बात करें तो 133 रन यहाँ पर हो चुके हैं और एक गेंद का यहाँ पर खेल बचा हुआ है। अब देखते हैं एक गेंद पे यहाँ पर कितने रन जो है बनते हैं।
बड़ा शॉट यहाँ पर ज़रूर लगाना चाहेंगे बल्लेबाज पर। अब देखते हैं यहाँ पर सिंगल मिलता है, दो रन मिलते हैं, यहाँ फिर विकेट मिलता है। ड्वेन ब्रावो यहाँ पर आखिरी गेंद डालेंगे और देखते हैं यहाँ पर क्या कुछ होता है। काफ़ी रोचक यहाँ पर ये खेल चलता हुआ। और आखिरी गेंद इस ओवर की, क्या यहाँ पर बड़ा शॉट लगाएंगे? ऑफ साइड जा चुके काफी ज्यादा और यहाँ पर सामने की ओर तीर के समान सीधा शॉट लगाया और गेंद चले गई है शायद सीमा रेखा के बाहर। छह रन यहाँ पर मिलेंगे। तीर के समान यहाँ पर सीधा शॉट लगाया था और उसी के चलते यहाँ पर एक रन बन चुके हैं और पांच विकेट के नुकसान पर यहाँ पर एक रन बने। चार गेंदों में चौदह रनों की पार्टनरशिप हुई है। क्या बने सुनने?
जाके देख तो कैस तो गाइस अगर देखा जाए तो यहाँ पे सीपीएल का मैच भी हमने कवर कर लिया है। और साथ ही मैं आपको मैं अपडेट दे देता हूँ कि इंडिया लेजेंड्स और जो वेस्ट इंडीज लेजेंड का मैच है वो यहाँ पे होगा या फिर नहीं होगा। अगर देखा जाए तो गाइस इंडिया लेजेंड्स के जो कप्तान है वो यहाँ पे है Sachin Tendulkar, वहीं पे वेस्ट इंडीज लेजेंड के जो कैप्टन है वो यहाँ पे है ब्रेन लारा। और हालांकि ये मुकाबला जो है ना अभी तक के शुरू हो जाना चाहिए था, लेकिन कानपुर के मैदान में ये मैच है जहाँ पे बारिश हो रही है लगातार। और वहीं पे देखा जाए अपडेट्स के बारे में तो भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल सकती थी, जहाँ पे नंबर एक पे खेलते हैं Sachin Tendulkar और नंबर दो पे देखा जाए तो नंबर दो पे खेलते हुए आपको Naman Ojha आज के इस मुकाबले के अंदर नजर आते हैं। नंबर तीन पे अगर आप देखें तो नंबर तीन पे यहाँ पे Suresh Raina भी मौजूद है, जो कि आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर तीन पे खेलते हुए नजर आते हैं Suresh Raina. वहीं पे नंबर चार पे देखें तो नंबर चार पे आपको Yuvraj Singh नजर आते हैं और Yuvraj Singh भी जो है ना बड़े बड़े शॉट्स और चौके छक्के लगाने माहिर है, जो कि नंबर चार पे खेलते Yuvraj Singh ने जो है ना छह गेंदों भी छह गेंदों में छह छक्के भी लगाए थे स्टुअर्ट ब्रॉड को, आप सभी को याद ही होगा। नंबर पांच पे खेलते हुए आपको Yusuf Pathan नजर आते हैं, जो कि आईपीएल में केकेआर के लिए खेलते हैं। वहीं पे नंबर छह पे देखा जाए तो नंबर छह पे आपको Irfan Pathan खेलते हुए नजर आते हैं, सात पे Stuart Binny, आठ पे Manpreet Gony, नौ पे Munaf Patel, दस पे Rahul Sharma और नंबर ग्यारह पे जो है Pragyan Ojha. तो ये जो है ना भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन यहाँ पे रहते, लेकिन बारिश जो है ना लगातार आ रही है और कप्तान जो है हमारे Sachin Tendulkar, साथ ही ब्रेन लारा, ये दोनों निकल ही गए थे। Sachin Tendulkar के हाथ में वो लिस्ट भी थी जहाँ पे प्लेइंग इलेवन के सारे चिट्ठी थी, लेकिन वहां पे बारिश जो है ना एकदम से इतनी ज्यादा बढ़ गई कि मुकाबले को जो है ना पोस्टपोन करना पड़ गया, अब बॉन्डेड करना पड़ गया। और मैं आपको बता दूंगा इस 300 लोग हमारी स्ट्रीम पे जुड़ चुके हैं। सभी के सभी गाइस एक साथ मिलके जो है यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए और साथ ही में जो है ना चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हमारे 65,200 सब्सक्राइबर्स होने वाले, मात्र तीन सब्सक्राइबर चाहिए। 300 लोग देख रहे हैं, 300 में से गए जो कोई भी टीम, जो कोई भी तीन बंदे सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करेंगे उनको हम शॉर्ट आउट देंगे।
और आपका बहुत बहुत शुक्रिया सरीनाथ यादव जी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। विराट मंजू जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। तो गाइस सभी के सभी जो एक साथ मिलकर यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को यहाँ पे दबा दीजिए ताकि जब भी मैं लाइव आऊँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। क्या लगता है गाइस भा और क्या लगता है गाइस, और आप लोग जो है ना गाइस यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को यहाँ पे दबा दीजिएगा। सभी से रिक्वेस्ट है ताकि जब भी मैं लाइव आऊँ तो आपको जो है ना नोटिफिकेशन आ जाए। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ही जरूरी है। आ, मैं भी सब्सक्राइब कर दिया, thank you so much Kishan Yadav ji, बहुत बहुत शुक्रिया। आ, किशन जी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जब भी चैनल को सब्सक्राइब करते हो ना तो बेल आइकन को चेक कर लो किशन जी आपने दबाया या फिर नहीं दबाया। बेल आइकन दबाना बहुत जरूरी है ताकि जब भी मैं कल के मुकाबले में लाइव आऊँ तो आपको जो है ना नोटिफिकेशन आ जाए। हालांकि ये मैच जो है ना पोस्टपोन्ड हो चुका है, बॉन्डेड हो चुका है। अब ये मुकाबला कब खेला जाएगा या फिर नहीं खेला जाएगा ये एक बड़ा सवाल है। और गाइस अभी जो है ना मैं ये लाइव स्ट्रीम को बंद कर रहा हूं, तो बंद करने के पहले गाइस मैं आपको बता दूं, अगर आपको ये मुकाबला लाइव देखना है बिल्कुल एचडी में, चाहे फिर वो सीपीएल मैच हो चाहे कोई भी लीग का मैच हो, अगर आपको फ्री में दिखना है ना तो मैं आपके लिए सबसे बड़ी एप्लीकेशन लेके आया हूं जिसका नाम है Deltin 7। ये एक ऐसी एप्लीकेशन है जहां पे आप जो है ना सारे मुकाबले लाइव देख सकते हो बिल्कुल एचडी में और साथ ही में पैसे भी कमा सकते हो। तो चैट के अंदर लिंक डाल दिया मैंने Deltin 7 ऐप का, फटाफट से जो है डाउनलोड कीजिए, साइन अप कीजिए। जैसे ही आप साइन अप क्रिएट करके अपनी आईडी बनाओगे तो आप सारे मुकाबले फ्री में देख सकते हो। मैं भी जो है ना किसी चीज की सब्सक्रिप्शन नहीं लेता, ना ही हॉटस्टार ना ही सोनी, खाली Deltin 7 ऐप पे मैंने आईडी बनाया हूँ और मुकाबले को देखता हूँ। तो अगर आपको भी देखना है तो Deltin 7 ऐप को डाउनलोड कीजिए, लिंक है डिस्क्रिप्शन के अंदर और चैट बॉक्स के अंदर। सर आज मुकाबला नहीं होगा क्या? बिल्कुल भाई मुकाबला नहीं होगा, मुकाबला पोस्टपोन्ड हो चुका है, रद्द हो चुका है, अबॉन्डेड हो चुका है। भाई मैच कब स्टार्ट होगा? आ, गौरव चौहान जी मैच यहाँ पे मैं आपको बता दूं पोस्टपोन्ड हो चुका है, मैच यहाँ पे रद्द हो चुका है और आपको ये मुकाबला अब होता हुआ नजर नहीं आएगा। ये मैच रद्द हो चुका है क्योंकि कानपुर में जो है ना बारिश इतनी ज्यादा है कि मुकाबला दूर दूर तक होने के चांसेस यहाँ पे नहीं है। और जितने भी लोग इस हमारे स्ट्रीम पे जुड़ चुके हैं ना, सभी के सभी एक साथ मिलके यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा दीजिएगा। लव यू सर, अरे Umesh ji love you to, बहुत बहुत शुक्रिया आपका चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, दबाने के लिए। वॉच लाइव नहीं दिखा सकते हैं कि यूट्यूब पर? जी नहीं, बिल्कुल नहीं दिखा सकते किशन यादव जी।
और गाइज आप सभी तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा दीजिएगा। हैशटैग शॉर्ट जी का भी कमेंट है कि मैच कब होगा। मैच यहाँ पे जो है ना पोस्टपोन्ड हो चुका है, रद्द यहाँ पे हो चुका है और अब ये मुकाबला आपको शुरू होता हुआ बिल्कुल भी नजर नहीं आएगा। ये मुकाबला जो है ना यहाँ पे रद्द हो चुका है, रद्द मतलब अबॉन्डेड, खत्म, अब ये मुकाबला नहीं होगा। सर मेरा नाम लीजिए ना, अरे रवि किशन जी आपका नाम ले तो लिया यार, आप कितने बार लूं। और इसी के साथ गाइज अभी कुछ भी पूछना हो तो फटाफट से पूछ लीजिए, क्योंकि अभी जो है ना ये लाइव स्ट्रीम में एंड कर रहा हूँ, तो एंड होने से पहले अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप यहाँ पे फटाफट से जो है पूछ लीजिए। मैं जो अभी आप लोगों के सारे सवालों के जवाब देने के लिए तैयार बैठा हूँ। और अब गाइज चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा दीजिएगा। उमेश पासवान जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, बेल आइकन को दबा देने के लिए। सर मैच नहीं होगा भाई, मैच यहाँ पे जो है ना पोस्टपोन्ड हो चुका है, अबॉन्डेड हो चुका है और अब ये मैच आपको देखने को बिल्कुल नहीं मिलेगा। ये मैच हो चुका है रद्द, पोस्टपोन्ड। सर मैच नहीं आ रहा है क्या? जी नहीं राजकुमार जी, ये मैच यहाँ पे रद्द हो चुका है, पोस्टपोन्ड हो चुका है और अब जो है ना आपको ये मैच होता हुआ नजर नहीं आएगा, रद्द हो चुका है ये मैच, खत्म, टाटा बाय बाय, गया। और बहुत बहुत शुक्रिया गाइस आप सभी तमाम लोगों का, सभी के सभी गाइस एक साथ मिलके स्ट्रीम को यहाँ पे लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन यहाँ पे दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं अगले मुकाबले में लाइव आऊं तो आप सभी लोगों को नोटिफिकेशन आ जाए। गाइस आप फटाफट से जो है सवाल पूछ लीजिए, लगभग नौ बज के पंद्रह मिनट तक के मैं हूं, तो अगर आपको कुछ भी पूछना है इन तीन मिनट के अंदर अंदर तो फटाफट से पूछ लीजिए। और ऐप डाउनलोड किए, उस पर ईमेल आईडी मांग रहा है भी भरने के लिए। आ, मलिक सोहेल जी आप उस पर नंबर से भी कर सकते हो। आ, मलिक सोहेल जी देखो वो एक ऐसी ऐप है ना जहाँ पे आप मुकाबले को देख सकते हो और आप जो है ना पैसे बचा सकते हो। मैं भी खुद मैच सारे वहीं पे देखता हूँ भाई, कौन पैसे बर्बाद करेगा हॉटस्टार और सोनी के पीछे। बिल्कुल ट्रस्टेड ऐप है वो, बिल्कुल टेंशन ना लीजिए। सर कितनी टीम इस लीजेंड मैच में? लीजेंड लीजेंड लीग के अंदर शायद आठ टीम है, मैं आपको एक बार चेक करके बता देता हूँ। कल यहाँ पे बांग्लादेश लीजेंड का मैच है और आ, साथ ही में अगर देखें तो बांग्लादेश लीजेंड के साथ साथ न्यूजीलैंड लीजेंड का मैच है। और अगर हम देखें तो यहाँ पे जो है ना टोटल आठ टीम से एक दो तीन चार, जी हाँ आठ टीम्स है, आठ है आठ से ज्यादा है, आठ ही टीम है। Sri Lanka, India, West Indies, South Africa, England, Bangladesh, Australia और न्यूजीलैंड, आठ टीम है लीजेंड लीग के अंदर। सर जी धोनी खेलेंगे क्या, प्लीज बताएं। भाई देखो धोनी की बात ऐसी है कि भाई <laughs> अगर आपके महेंद्र सिंह धोनी भैया जो है ना यहाँ पे रिटायरमेंट ले लेते हैं, अगर यहाँ पे महेंद्र सिंह धोनी भैया यहाँ पे रिटायरमेंट ले लेते हैं आईपीएल से, तो फिर भाई आपको जरूर खेलते हुए नजर आएंगे लेजेंड लीग के अंदर।
बस आप दुआ करो कि रिटायरमेंट ले लें। और क्या बोलते सर, बिग फ़ैन। और क्या बोलते संजय भैया, मोमोज वोमोज खिलाओ यार, क्या करो तुम, कहाँ नशे फाड़ रहे हो? मैच कब स्टार्ट होगा भाई? यहाँ पे मैच हो चुका है रद्द, tata bye bye good night खत्म। और गाइस मैं अभी ग्यारह मतलब नौ बज के पंद्रह मिनट तक उसके बाद मैं जा रहा हूँ। क्या ऋषभ पंत को टीम इंडिया में खेलना सही है, उनके स्थान पे डीके सही नहीं? भाई तुम संजू सैमसन को लेके आओ, ऋषभ पंत को बस भाई अगर देखो, अगर अगर देखा जाए ना तो भाई अगर ऋषभ पंत को जल्दी आउट करना ना, बस यहाँ पे उर्वशी रौतेला को तुम मैदान में लाओ। अगर उर्विशा उर्वशी रौतेला मैदान में आ गई तो वहां पे भाई उसके मन में लड्डू फूट जाते हैं भाई, आड़े टेढ़े शॉट खेलता है, बिल्कुल लप्पे लप्पे मार के आउट होता है। मेरे को तो भाई कसम से क्या बोला, बोल नहीं सकता मैं। और मैंने बेल आइकन ठोक दिया, अरे sir big fan big fan, bell icon ठोकने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप कल लाइव आते हैं, कल देखते क्या मैटर होता है। आज का मैच तो रद्द हो गया सर। इंडिया श्रीलंका का मैच भाई, इंडिया श्रीलंका का मैच यहाँ पे रद्द हो चुका है, टाटा बाय बाय हो चुका है। मोमोज क्या देते, चिकन भी है कल अगर बोलो तो, अगर तुम खिलाओगे तो फिर करते इंतजाम, और मैं आऊंगा वहां पे और तुम मेरे नशे मत फाड़ देना कि वाइस भी आए, बाईस भी बिल भरेंगे। अगर बिल भरने वाली बात है तो फिर मैं नहीं आ रहा भाई। <laughs> बिल भरने वाली बात नहीं, अगर खिला रहे हो तो फिर मैं आने के लिए तैयार हूँ। और चलिए गाइस मैच हो चुका है बॉन्डेड क्रिकेट स्पोर्ट भैया बिग फ़ैन, शॉर्ट आउट वॉट दो थोड़ा जरा, हमारा भी प्ले वे बटन सा कुछ है। और चले गाइस अभी वाली स्ट्रीम से हम लेते हैं अलविदा, और अब मिलते हैं कल। कल है लीजेंड्स मैच बांग्लादेश बनाम न्यूजीलैंड का, देखते हैं। आ, सुकेश कुमार भैया बहुत बहुत शुक्रिया। सर सहवाग क्यों नहीं खेल रहे? भाई सहवाग खेलेंगे दूसरी लीग के अंदर, हमको उसका नाम याद नहीं, शायद उसका भी नाम लीजेंड लीग ही है, ये रोड सेफ्टी सीरीज है। चलो गाइस चलते हैं, bye bye tata good night, शब्बा खैर, सायोनारा, मिलते हैं कल के मैच में, गुड नाइट।